A very very good afternoon all my dear students. क्या आपको ऑडियो वीडियो क्लियर है तो एक बार मुझे येस या थम्स अप भेज दीजिए। Hello Krish, unknown OP, Priyanshi, Panthera, Sankalp, Arshi, Saif, Bablu, Pawan, everybody, Khushi, Kundan, Vikas, good afternoon, good afternoon everyone. Audio video clear है? एक बार फटाफट से येस या थम्स अप भेज दो। जाइम, विकास, ऑल राइट, एक भी येस नहीं आ रहा, thumbs up. Audio video clear? I am good, thank you, great. चलिए तो आज का अमेजिंग सेशन शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। हम पढ़ रहे हैं वन शॉट botany और अभी तक हमने लिविंग वर्ल्ड, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और प्लांट किंगडम कंप्लीट कर लिया है। जो स्टूडेंट्स मेरे साथ नए जुड़े हैं, ये तीनों लेक्चर्स ऑलरेडी इसी चैनल पर अवेलेबल हैं। मेरा नाम डॉक्टर आकांक्षा अग्रवाल है, आपकी गुरुमा। मैं अभी आपके कमेंट्स देख रही थी लाइव शुरू होने के पहले और कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि बस मैम इस चैप्टर को आज ऐसे पढ़ा दीजिए कि हम इसे भूले नहीं। मेरा आपसे वादा है students, cohesion, adhesion, placentation, diadelphous, venation, placentation, family के फॉर्मूला, फैमिली के डायग्राम्स में आपको फैमिली के एग्जाम्पल्स और इन सब के एग्जाम्पल्स में आपकी टिप्स पे करा दूंगी। बस मुझे आपका फुल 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 कंसंट्रेशन चाहिए। एकदम क्रिस्प वे में थ्योरी करेंगे, टू द पॉइंट करेंगे, एक भी क्वेश्चन neet का नहीं आपका खाली जाएगा, ये मेरा आपसे वादा है। Hello hello Shashank, yes I remember my students. Hello Panchal, Balraj, thank you, thank you. आपको लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, I am very very happy. आप लोगों का इतना ढेर सारा प्यार मिल रहा है और मैं आपको हेल्प कर पा रही हूँ इस समय पर, ये मुझे बहुत खुशी देता है। स्टूडेंट्स, किसी को भी हिम्मत नहीं हारनी है। लास्ट फोर्टी फिफ्टी डेज डिसाइडिंग होते हैं, पूरे साल की मेहनत एक तरफ और ये समय एक तरफ। सबने रायता फैलाया हुआ है, अब रायता समेटने का समय आ गया है। अब बहुत जरूरी है कि to the point crisp theory हमें पढ़नी है। क्या आप लोग मेरे साथ तैयार हो? अगर तैयार हो, हम पढ़ेंगे one shot, one shot morphology of flowering plants. मजे आ जाएंगे, मेरा आपसे वादा है। बस आप मेरे साथ बने रहिए, अपनी अपनी पानी की बॉटल जरूर साथ रख लीजिएगा, डिहाइड्रेशन का टाइम आ गया है, गर्मियां शुरू हो गई हैं। चलिए आइए तो कहानी को शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। आशीर्वाद लेके अपनी बायोलॉजी मैया का, बोलिए बायोलॉजी मैया की जय हो। Thank you, thank you, thank you Abhishek, thank you Nitish. मुझे बहुत खुशी है कि आप सबको इतने मजे आ रहे हैं इन क्लासेस में। Thank you so much, all my love and all my blessings to you, thank you. चलो आओ शुरू करें, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना भाई, टाइम है ही कहां अपने पास वेस्ट करने के लिए। अब नोट्स, इसका लिंक पीडीएफ में शेयर हो जाता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, अदरवाइज आप लोग मेरे साथ साथ लिखिए, आपको बहुत मजे आएंगे, ठीक है। इंस्टाग्राम में नहीं देख पाई थी, मैं देख लूंगी स्टूडेंट्स, और मैं आपके डाउट्स आज शाम तक पक्का क्लियर कर दूंगी। सैटरडे संडे मेरी एक आईवीएफ पेशेंट की डिलीवरी थी, तो मैं उसमें थोड़ा सा बिजी हो गई थी। चलिए आइए नाउ देखो हम इसमें पढ़ने क्या वाले हैं पहले वो समझो। morphology ये चैप्टर है और फिर एनाटॉमी की क्लास हम कल करेंगे दो बजे, वो तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होगी। सेकेंडरी ग्रोथ वगैरह यूं मक्खन करके क्लियर कर लेंगे। flowering plant मतलब जिनमें फूल बनता है, और फूल किसमें बनता है हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था प्लांट किंगडम में, एंजियोस्पर्म्स में। सो हम एंजियोस्पर्म्स की morphology, morphology मतलब जो बाहर से दिखाई देता है यानी एक्सटर्नल अपीयरेंस को पढ़ने वाले हैं। अब बाहर से हमें क्या दिखाई देता है? एक पेड़ के अंदर हमें उसकी स्टेम दिखाई देती है, लीव्स दिखाई देती हैं, लीव्स, स्टेम, इसके अलावा स्टेम पे फूल, फल, फ्लावर दिखाई देता है, फ्लावर ही आगे जाके फल यानी फ्रूट बनाएगा वो दिखाई देगा, और फ्रूट के अंदर बीज है, वैसे तो नहीं दिख रहा पर आप फ्रूट खोलोगे तो बीज दिख जाएगा। और रूट, रूट हमें ऐसे तो नहीं दिख रही है क्योंकि अंडरग्राउंड है, पर अगर उखाड़ोगे पेड़ तो रूट भी दिख जाएगी। यानी मुझे बाहर आंखों से देखने पर क्या क्या दिखाई देगा? मुझे रूट दिखाई देगी, मुझे स्टेम दिखाई देगी, मुझे लीव्स दिखाई देंगी, फ्लावर्स दिखाई देंगे, फ्लावर ही फ्रूट में कन्वर्ट होगा तब मुझे फ्रूट दिखाई देगा, और फ्रूट के अंदर मुझे सीड दिखाई देगी। तो बस यही तो पढ़ना है, ये पढ़ूंगी और ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। डन, ठीक है। सुशांत, अखिल, मरियम, यस बिल्कुल ओवरी फ्रूट बनाती है, एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए सुष्मिता, केमिकल काइनेटिक्स की क्लास कब होगी? Please comment box, community post देख लीजिएगा। कम्युनिटी पोस्ट में शेड्यूल वीकली ऑलरेडी डल चुका है, दो बजे की स्लॉट और छह बजे की स्लॉट सब वहां चेक कर सकते हो, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, हम रूट, स्टेम और लीफ के पहले नॉर्मल फंक्शंस देखेंगे, स्ट्रक्चर देखेंगे, टाइप्स देखेंगे और फिर उनमें बदलाव रूपांतरण देखेंगे। हम ये सब कुछ पढ़ेंगे और कुछ हम प्लांट की फैमिलीज पढ़ेंगे। भाई परिवार के बारे में जानना बड़ा जरूरी है, आपको मजे आ जाएंगे आज की क्लास में, मेरा वादा है आपसे, प्लांट किंगडम से भी ज्यादा मजे आ जाएंगे, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं कहानी रूट से। आइए लिखिए रूट। रूट क्या है भाई? हम सबको पता है कि एम्ब्रियो जो होता है उसमें नीचे रेडिकल होता है, ऊपर प्लिम्यूल होता है। तो जो नीचे जाएगी वो रूट है, धूप से दूर, और जो ऊपर जाएगी वो स्टेम होगी। यानी लिखो मेरे साथ, descending portion of embryonal axis. Embryonal axis का नीचे जाने वाला पार्ट है, धूप से दूर जाएगा, धूप से इसे चिढ़ है, धूप से इसे नफरत है, it hate sunlight, so it is negatively phototropic. Photo मतलब लाइट, ट्रॉपिक मतलब लाइट की तरफ मूवमेंट नहीं होता है। हाँ, पृथ्वी से प्यार है, वाटर टेबल से प्यार है, पॉजिटिवली जियो पृथ्वी की तरफ, ग्रेविटी की तरफ नीचे जाएगी, पॉजिटिव। रूट हरी नहीं होती है, कुछ पेड़ों में होती है, जैसे सिंघाड़ा, पानी में सिंघाड़ा मिलता है, अपने अपने कोर्स में नहीं है, अपन तो इसको नॉन ग्रीन मानेंगे। और स्टूडेंट्स एक बात ध्यान रखो, नॉर्मल बड्स जो होती है ना, बड्स कली, वो स्टेम पर होती है, टिप पर टर्मिनल बड सिखाया है और लीफ वाले एंगल पे एक्सिलरी बड। अगर इनके अलावा कहीं भी बड मिलती है एडिशनल जगह पे तो उसे एडवेंटिशियस बड बोलते हैं। ब्रायोफिलम के पत्ते पे, लीफ पे मिली बड तो फोलियर ब्लड बड, वो भी एक तरह की एडवेंटिशियस बड है, एक्स्ट्रा बड है। इसी तरह यहाँ पे रेडिकल बड मिल सकता है, पर ट्रू बड्स नहीं होती है, नोड्स नहीं मिलते, इंटरनोड्स नहीं मिलते। स्टूडेंट ये सब स्टेम के कैरेक्टर्स हैं, ये सब स्टेम के कैरेक्टर्स हैं। बट हाँ, रेडिकल बड कुछ पेड़ों में मिल सकती है। आया समझ में अच्छे से? रेडिकल बड मतलब नॉर्मल बड क्या होती है? ट्रू कली दो तरह की होती है, टिप पर हो तो अपाइकल या टर्मिनल, और एक्सिलरी पोजीशन पे हो तो एक्सिलरी। इनके अलावा अगर बड है तो रेडिकल बड एक तरह की एडवेंटिशियस बड है, वो मिल सकती है जैसे स्वीट पोटैटो में। और जहां भी कली होती है वहां से नया पेड़ बन सकता है, यानी स्वीट पोटैटो में जड़ से नया पेड़ बना सकते हैं, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। डन, ठीक है। अखिल, स्वरूप, सुशांत, हाँ हाँ सब पढ़ा दूंगी, सब पढ़ा दूंगी ये सारा, डोंट वरी। खुशी, अभी तो वॉइस ठीक है, चलो ठीक है। अब रूट के नॉर्मल फंक्शंस क्या होते हैं? नॉर्मल फंक्शंस, ठीक है, फंक्शंस हम एक ट्रिक से याद रखेंगे। हमारी ट्रिक है, रूट्स गाना गाते हुए नीचे जा रही है पृथ्वी की गर्त में, गाना गाते हुए राग, और इंग्लिश में हर चीज में ए लगा देते हैं तो रागा, कृष्ण का कृष्णा, राम का रामा, राग का रागा। क्या है ये रागा, ये देखते हैं। रागा का मतलब है स्टूडेंट सबसे पहले रिजर्व फूड, खाना भरा हो सकता है किसी किसी में, जैसे जो हम गाजर खाते हैं, मूली खाते हैं, वो क्या है? वो सब जड़ है जो हम खा रहे हैं। स्वीट पोटैटो, शकरकंदी, ये सब क्या है? जड़ है जो हम खा रहे हैं। नाउ ए से है absorption of water and minerals, ये तो हम जानते ही हैं, मिट्टी से वाटर और मिनरल्स को खींचना। पता है पेड़ हमेशा सदियों से बिस्लरी का पानी पी रहे हैं, पेड़ पानी के साथ मिनरल जरूर लेते हैं, हम तो मिनरल वाटर आज पी रहे हैं, ठीक है।
कंप्लीट हो जाएगा दो तीन घंटे के अंदर अंदर, फिक्र ही मत करो, आप तो मजे लेके चैप्टर को पढ़ो। जी से है ग्रोथ रेगुलेटर्स, यानी प्लांट ग्रोथ हार्मोन्स भी रूट बनाती है, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन्स, पीजीआरस जो होते हैं। और जड़ के कारण ही मिट्टी बंधी रहती है, तो जब तेज हवा तेज पानी आता है तो मिट्टी बहती नहीं है, यानी anchorage to soil, it anchors, anchorage, यानी ये मिट्टी के बहने को रोकेगा, प्रिवेंट सॉइल इरोजन। मजे लेके पढ़ो, नंबर की बरसात अपने आप होगी। थ्री इडियट्स में बोलता है ना कि आप एक्सेलेंस के पीछे भागिए, सक्सेस अपने आप आएगी। ऐसे आप कंसेप्ट समझने के पीछे भागिए, नंबर अपने आप आएँगे, क्योंकि क्वेश्चंस अपने आप सॉल्व होंगे। डन। पल्स कह रहा है, पल्स विज्ञान दूर, अच्छा हंड्रेड टाइम्स एंजाइटी दूर हो रही है आपकी वजह से। Thank you, thank you so much, God bless you. बस यही मैं कर सकूँ कि मैं आप लोगों के साथ आपके इस डर के जर्नी में आपके साथ रह सकूँ और आपको आपके कॉलेज तक, मेडिकल कॉलेज तक पहुँचा सकूँ। हो गया सबको, NCERT की लाइंस है, ये हो गया इसके नॉर्मल फंक्शन। अब आओ इसके मॉडिफिकेशंस पढ़ते हैं अपन, बड़े मजेदार है। देखो मॉडिफिकेशन का क्या मतलब होता है, इस बात को समझो। नॉर्मल फंक्शन के अलावा जो फंक्शन करेगी, जैसे रूट नॉर्मली खाना स्टोर नहीं करती, पर यहाँ खाना स्टोर करेगी। चलो आओ बनाते हैं अपन फूड स्टोरेज, फूड स्टोरेज। दूसरा, नॉर्मली रूट सपोर्ट देने का काम नहीं करती, वो काम तने का होता है, पर यहाँ सपोर्ट देगी। और number three, normally root respiration O2 CO2 exchange नहीं करती, पर यहाँ करेगी। नितिश कह रहा है आपके लिविंग वर्ल्ड के नोट्स पढ़ के 102 एमसीक्यू सॉल्व कर लिए मैंने। बहुत बढ़िया Nitish, very good very good. So respiration, अब रेस्पिरेशन कैसे, आइए समझते हैं। अच्छा, इसको समझाने के पहले ना करीब छह सात सात आठ लाइंस छोड़ दो, मैं कुछ और समझाती हूँ। रूट में हमने नॉर्मल फंक्शन देख लिए, अब हम टाइप्स ऑफ रूट सिस्टम देखते हैं एक बार। बहुत इंपॉर्टेंट है और बड़ा इजी है स्टूडेंट, ये चैप्टर तो मजे आ जाते हैं मुझे पढ़ाने में, इतने एग्जाम्पल्स, इतनी स्टोरीज, इतनी ट्रिक्स, आनंद आ जाता है। देखो नॉर्मली रूट्स आपने कैसी देखी होंगी, ऐसी है ना, हमेशा ऐसी बनाते हैं ना जड़ें अपन, ऐसे बनाते हैं, ठीक है। इसमें ये एक मेन रूट है, इसे प्राइमरी रूट कहते हैं, और फिर ये सेकेंडरी रूट, टर्शरी रूट्स है ना, टोटल मिलाकर इनको अपन लेटरल रूट्स कह देते हैं, लेटरल रूट्स। इस तरह का अगर रूट सिस्टम है जिसमें एक प्राइमरी रूट है, प्राइमरी रूट जो सीधी नीचे जाती है, वर्टिकल डाउनवर्ड्स जाती है, और बाकी इससे साइड में निकल रही हैं सेकेंडरी, टर्शरी, इसे कहते हैं टैप रूट सिस्टम। डाइकॉट्स में ऐसा ही होता है। डाइकॉट्स में कभी भी आप आम है, बरगद है, अमरूद है, पीपल है, इनके पेड़ देखना, ऐसी ही जड़ होती है उसमें, जो अपन बचपन से फोटो बनाते आए हैं। ठीक है, thank you, thank you Shakir. चलो अभी सब Tricks बताऊंगी, सब Tricks बताऊंगी, अभी पढ़ाई करो पहले सब। चलो ठीक है। अब टैप रूट सिस्टम में रूट रेडिकल से निकल रही है, जैसे ये एम्ब्रियो है, इसमें यहाँ रेडिकल है, अंदर रेडिकल से रूट निकलती है और प्लिम्यूल से शूट निकलती है, यानी develops from radical, radical of root, radical of embryo, radical, ये टैप रूट होती है। अब अगर रूट रेडिकल के अलावा कहीं से भी निकले, रेडिकल के अलावा कहीं से भी एडिशनल जगह से, तो उसे कहते हैं adventitious root. Adventitious root anywhere other than radicle, develop from other than radicle, other than radicle, ठीक है, तो उसे कहते हैं एडवेंटिशियस रूट। जैसे स्वीट पोटैटो में हम देख रहे हैं, वहां पे, अ, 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 रेडिकल से जड़ नहीं निकल रही है। चलो अब एक होती है फाइब्रस रूट। अब इसका क्या मतलब है, fibrous root system of course. देखो जो मोनोकॉट्स होते हैं, monocots, most of the monocots, जैसे, um, लेट्स से जो है अपना, उम, घास वाली फैमिली ले लो, गेहूं, चावल, ये सब आ जाएंगे। इनमें पता है क्या होता है, ध्यान से समझना, इनकी जो प्राइमरी रूट बनती है, बनती है रेडिकल से, लेकिन शॉर्ट लिव्ड होती है, शॉर्ट लिव्ड, जल्दी से मर जाती है। फिर इनका जो स्टेम है, तना, स्टेम की बेस से यहां से ऐसे जड़ निकलती है, धागे धागे जैसी, इसीलिए इन्हें फाइब्रस कहते हैं। मैंने क्या कहा, मैंने आपसे कहा कि प्राइमरी रूट बनती तो है रेडिकल से, बट वो शॉर्ट लिव्ड है। फिर बाद में जो रूट्स हैं वो किससे अराइज होती हैं, बेस ऑफ स्टेम से, स्टेम की बेस से। ये सब PYQs हैं स्टूडेंट, हर शब्द आया हुआ क्वेश्चन है। सो, मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे बोला कि प्राइमरी रूट बनती तो है इसकी तरह, पर शॉर्ट लिव्ड है, थोड़े दिन में मर जाती है। फिर स्टेम की बेस, स्टेम की बेस से मतलब रेडिकल के अलावा से, तो एक तरह से फाइब्रस रूट भी एडवेंटिशियस रूट ही है। इतना क्लियर हो गया। चलो अब अपन इसके एग्जाम्पल्स याद करते हैं। एग्जाम्पल्स के लिए मैं आपको इसकी ट्रिक बता देती हूँ, ट्रिक से आपको आ जाएंगे मजे। आइए देखते हैं इसकी ट्रिक। ये रही इसकी ट्रिक। एक लेडी है, उसने अपने हस्बैंड को बोला, ए जी, ए जी, ओ जी, लो जी, सुनो जी, ए जी, मेरे बेटे ने फिर वहां टॉप मारा। टॉप मारा मतलब टैप रूट मिलती है डाइकॉट जैसे मस्टर्ड में, फाइब्रस रूट मिलती है वीट, गेहूं, चावल में, और एडवेंटिशियस रूट मिलती है ग्रास में, मॉन्स्टेरा में और बैनियन ट्री में। अभी आपको दिखाती हूं, सब दिखाती हूं मैं, चलो आ जाओ।
फटाफट से हम यहाँ लिख लेते हैं। तो यहाँ पर है मस्टर्ड, टॉप मारा, टॉप मारा मस्टर्ड, डाइकॉट टॉप मारा, ठीक है। यहाँ पर है वीट, फिर वहाँ टॉप मारा, फिर वहाँ। और एजी मेरे बेटे ने, ए, ए मतलब एडवेंटिशियस, जी मतलब घास, मेरे मतलब मॉन्स्टेरा, ये भी एक तरह का घास है, मेरे बेटे ने मतलब बैनियन ट्री, बरगद का पेड़। पता है बरगद के पेड़ में क्या होता है? बरगद का पेड़ वैसे तो डायकॉट है, तो उसमें नॉर्मली ये तो मिलता ही है टैप रूट सिस्टम, पर बरगद में आपको पता है ये ब्रांचेस हैं, ब्रांचेस से भी रूट्स निकलती हैं, तो ये वाली रूट्स क्या है, रेडिकल के अलावा निकल रही हैं, ये एडवेंटिशियस में आती है। Is it clear everybody? Varshit कह रहे हैं मैम आपसे एनिमल किंगडम पढ़ने, प्लांट किंगडम पढ़ने के बाद 300 क्वेश्चंस इजीली हो गए, क्या बात है, बहुत बढ़िया, thank you, thank you, thank you Shakir, thank you Sushant, Akhil, thank you. Clear हो गया सारे एग्जाम्पल्स, लिख लो। ए जी मेरे बेटे ने फिर वहाँ टॉप मारा, ए जी मेरे बेटे ने फिर वहाँ टॉप मारा, हो गया डन। चलो आओ आपको दिखाती हूँ मैं। तो ये हो गया रागा, then tap root system ऐसा दिखेगा, फाइब्रस है, ये टैप रूट है, ठीक है। NCERT का डायग्राम अभी दिखाऊँगी। ये देखो, ये गेहूँ का पेड़ उखाड़ के देखोगे तो ऐसी गेहूँ, मेज, गन्ना सबकी फाइब्रस रूट्स हैं। ये देखिए, ये बरगद की जो प्रॉप रूट्स हैं, ये जो ब्रांचेस से निकल रही हैं, ये एडवेंटिशियस है। इवन ब्रायोफिलम के पत्ते में जो रूट्स निकल रही हैं वो लीफ पे निकल रही हैं, वो भी एडवेंटिशियस हो जाएँगी, ठीक है। डीमोटिवेटेड फील नहीं करना है, डीमोटिवेटेड फील नहीं करना स्टूडेंट्स, अपने को पढ़ना है। डीमोटिवेट होने का समय ही कहाँ है। आप प्लानर बनाओ, पढ़ाई करो, अपने आप मोटिवेशन आ जाएगा। जब चैप्टर समझ आएगा, क्वेश्चंस बनेंगे तो अपने आप मोटिवेशन हो जाएगा, है ना। चल ये देखो NCERT का डायग्राम, अब ये पहचान लोगे, ये मेन रूट है, ये लेटरल रूट्स हैं, यानी ये किसकी बात कर रहे हैं, टैप रूट सिस्टम की। ये देखो कैसी धागे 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 जैसी है, ये क्या है, फाइब्रस रूट्स, और ये है adventitious root. Grass, monstera, banyan, गेहूँ और सरसों, हो गया। ब्रायोफिलम एक पेड़ है, पत्ता है, ठीक है। चलो आ जाओ और आ जाते हैं आगे, ठीक है। सो ये सब लोग एक बार ले लो स्क्रीनशॉट अगर लेना है, फिर मैं आपको मजेदार चीज और पढ़ाती हूँ। प्लांट किंगडम पूरा समझ आ गया आदर्श, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ भाई पढ़ाई पे ध्यान दो, स्पैमिंग मत करो, चैटिंग मत करो, ठीक है। चलो अब आइए आगे बढ़ते हैं। अब मैं वापस इस पर आ जाती हूँ जो हम रूट के मॉडिफिकेशंस पढ़ रहे थे, ठीक है ना। तो रूट को बिल्कुल धूप से प्यार नहीं है, रूप बोल, रूप मेरा, मैं काली हो जाऊँगी तो धूप की तरफ जाती ही नहीं है। चलो मॉडिफिकेशंस पे आ जाओ। अब रेस्पिरेटरी रूट का एग्जाम्पल समझो। देखो समझो, जहाँ दलदल वाली जमीन है, दलदल मतलब मिट्टी में, वैसे मिट्टी के कणों के बीच में हवा रहती है, वहाँ से O2 CO2 root exchange करती है। यहाँ वहाँ जहाँ हवा होनी चाहिए वहाँ भी पानी है, यानी कीचड़ हो गया है, दलदल हो गया है, यानी मार्शी, स्वैम्पी एरिया है, दलदल वाली जमीन है। अब वहां प्रॉब्लम क्या आती है समझो भाई, वहां की जड़ को तो हवा मिल ही नहीं रही, तो वहां की जड़ तो मर जाएगी, उसे ऑक्सीजन चाहिए, CO2 बाहर फेंकना है, वो लीव से मदद मांगती है, स्टेम से मदद मांगती है, प्लीज कोई मेरी हेल्प कर दो, क्या कोई मेरा O2 CO2 exchange कर देगा? सब मना कर देते, बोले नहीं हमको नहीं पता, तुम्हारा काम तुम जानो यार, तुम्हारी सांस तुम लो, हम क्यों ले तुम्हारी जगह सांस। तो मरता क्या नहीं करता। देखो वहां पे क्या होता है, जैसे ये पेड़ है, ठीक है, ये नॉर्मल रूट्स तो है ही, टैप रूट सिस्टम, कुछ रूट्स अपनी कुर्बानी देती हैं और कहती है कोई बात नहीं, हम धूप की तरफ जाएंगे, क्या हो गया काले हो गए तो सनस्क्रीन लगा लेंगे, फेयर एंड लवली लगा लेंगे। तो ये कुछ रूट्स ऊपर आ गई, ये कुछ रूट्स ऊपर आ गई, ये कुछ रूट्स ऊपर आ गई, इनमें छेद होंगे, छेद, होल्स, होल्स हैं, इन होल्स के थ्रू ये O2 CO2 exchange करेंगी। नॉर्मली रूट ये काम नहीं कर रही है, ये रूट का मॉडिफिकेशन है। ऐसा मिलता है राइजोफोरा पेड़ के अंदर। राइजोफोरा एक दलदल के इलाके में मिलने वाला पेड़ है, इसे मैनग्रोव वेजिटेशन बोलते हैं, ऐसे दलदल वाले एरिया को मैनग्रोव पेड़ है। इसमें इन रूट्स को नाम देते हैं न्यूमैटोफोर्स। न्यूमैटोफोर्स, न्यूमो का मतलब ही होता है हवा, निमोनिया जैसे, न्यूमो मतलब हवा। So pneumatophores is equal to, is equal to respiratory roots, जो हवा का एक्सचेंज करती हैं, गैस का एक्सचेंज करती हैं। इनमें उल्टा हो गया है, ये पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक हो गई है और नेगेटिवली जियोट्रॉपिक हो गई है। ये धूप की तरफ जा रही है पॉजिटिव फोटोट्रॉपिक, और पृथ्वी से दूर जा रही है नेगेटिवली जियोट्रॉपिक। आ गया सबको अच्छे से समझ में आ गया? ठीक है, चलो नाउ सपोर्ट। सपोर्ट में हमें दो बातें पढ़नी है, बड़ी आसान है। नंबर वन, बरगद का पेड़ मैंने अभी अभी बताया। बरगद के पेड़ में क्या होता है, एक तो टैप रूट है ही, पर जो ब्रांचेस हैं, ब्रांचेस, उनसे भी रूट्स निकल रही हैं ऐसे नीचे। एडवेंटिशियस रूट्स में भी एग्जाम्पल है। ये रूट्स जो हैं ये इसे सपोर्ट दे रही हैं, सपोर्ट का काम कर रही हैं। इस पर बच्चे झूला भी डाल सकते हैं और झूल भी सकते हैं। जैसे वो, अ, डांस इंडिया डांस और लिटिल मास्टर में वो नहीं करते हैं, वो कुछ एक प्रॉप राउंड होता है जिसमें कुछ भी झाड़ू या डंडा वो लेकर आपको उस पर डांस करना होता है। तो ऐसे ही ये प्रॉप्स हैं, यानी ये है प्रॉप रूट्स। प्रॉप रूट्स का एग्जाम्पल क्या हो गया, कितना आसान है, बरगद का पेड़, बैनियन ट्री, वर्टिकली डाउनवर्ड है, सीधी सीधी निकलती है। बरगद का पेड़ सबने देखा होगा, वर्टिकल डाउनवर्ड।
काम क्या है? सपोर्ट दे रही है। कहां से निकल रही हैं? स्टेम की ब्रांचेस से, फ्रॉम ब्रांचेस ऑफ स्टेम। चलो एक और एग्जाम्पल करते हैं। कभी गन्ने में देखना, गन्ने में आज सिर्फ इंपॉर्टेंट ही बताऊंगी खुशी, सब इंपॉर्टेंट है, एक शब्द इंपॉर्टेंट है बेटा, NCERT छप कर आती है ऐसी की ऐसी पेपर में। चलो ठीक है, गन्ने मक्के में क्या होता है देखो ध्यान से, ये तो फाइब्रस रूट है उनकी, अभी पढ़ा ना फाइब्रस रूट, वो तो है ही, ये नोड्स हैं, ये नोड्स हैं, ठीक है। अब नोड से ऐसे नीचे ऐसे ऐसे तिरछी रूट्स निकल रही है, ये भी सपोर्ट दे रही है क्योंकि इनमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती, स्टेम मोटी नहीं होती है, तो इन इनको तेज हवा वगैरह चलेगी तो इनकी झुक सकती है ऐसे स्टेम, तो इसीलिए टूट सकती है, इसीलिए ये रूट्स हैं। ये टिल्ट हो रही है, एंगल पर है, ये तो सीधी नीचे जा रही है, ये एंगल पर है, टिल्ट, टिल्ट मतलब स्टिल्ट रूट, टिल्ट से याद रखेंगे स्टिल्ट। स्टिल्ट की स्पेलिंग तो मैं बड़ी गंदी लिख रही हूं भाई, टिल्ट, तो टिल्ट से याद रख लेना स्टिल्ट रूट। और स्टिल्ट रूट्स के एग्जाम्पल हैं गन्ना, शुगरकेन, मक्का एक्सेट्रा, मेज। ये हमारी NCERT में दी हुई है। ये कैसी है? तिरछी रूट है, ऑब्लिक रूट्स हैं। और कहां से निकल रही हैं बताइए? नोड से। और कौन से नोड से? लोअर नोड से, कोई बहुत ऊपर थोड़ी निकलेंगी, फ्रॉम लोअर नोड। ये सब क्वेश्चंस आते हैं स्टूडेंट, एक एक शब्द जो पढ़ा रही हूं। स्टेम मतलब तना, ठीक है। चलो पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब खाना जब रूट स्टोर करेगी तो मोटी ताजी हो जाएगी, खाना खा के पेटू हो जाएगी। अब खाना स्टोर करने में भी दो कैटेगरीज है, अगर टैप रूट खाना स्टोर कर रही है या एडवेंटिशियस रूट खाना स्टोर कर रही है। एडवेंटिशियस रूट में दो एग्जाम्पल्स हैं, एक स्वीट पोटैटो शकरकंदी जो हम खाते हैं, और एक एस्पैरेगस। इसका डायग्राम बना है NCERT में, थ्योरी में एस्पैरेगस कहीं नहीं लिखा, खाना स्टोर करने वाला डायग्राम में दिया है, और स्वीट पोटैटो डायग्राम में नहीं है पर थ्योरी में दिया हुआ है। डन। अब टैप रूट में हमें तीन याद रखना है, ए बी सी, गाजर, मूली और शलजम। गाजर यानी कैरेट, कैरेट कैसी होती है? इसे कोनिकल बोलते हैं, कोनिकल। कोनिकल मतलब जैसे ये जड़ है ना, ऐसी, ऐसा कोन की तरह, आइसक्रीम का कोन होता है ना, सॉफ्टी कोन, भागो मत किचन में। नाउ रेडिश यानी मूली, मूली की रूट को बोलते हैं फ्यूजीफॉर्म। फ्यूजीफॉर्म का क्या मतलब सिखाया है आपको? बेलन जैसा। मूली देखना, इधर से पतली, फिर मोटी, फिर पतली, ऐसा, ऐसी होती है, ठीक है। नाउ तीसरा, तीसरा है हमारा प्यारा टर्निप, टर्निप शलजम। इवन चुकंदर भी ऐसे ही होता है। कैसे होता है ये? ये मोटा फिर ऐसा, ऐसे रहते, ठीक है।
Done, is it clear? चलो, सो कोनिकल, फ्यूजीफॉर्म, इसे नैपी फॉर्म बोलते हैं। ये वर्ड नहीं भी याद रहेगा तो चलेंगे, पर एग्जाम्पल्स आने चाहिए। तो ये टैप रूट से खाना स्टोर कर रही है, ये एडवेंटिशियस रूट से खाना स्टोर कर रही है। इतना सबको क्लियर हो गया है, ठीक है? हाँ, 300 प्लस हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। चलिए, हाँ, बीट रूट, चुकंदर भी ऐसे ही होता है। So this is about modification of root. लिख लिया, आगे बढ़ जाती हूं मैं। सो, हमने रूट, रूट के नॉर्मल फंक्शन देखे, हमने रूट के मॉडिफाइड फंक्शंस देखे, हमने root system, tap root system, fibrous root system, adventitious root system देखा। अब लिखते हैं रीजन्स ऑफ रूट क्या होता है। चलिए, रीजन्स ऑफ रूट, ये सब मैं आपको पढ़ा चुकी हूं। अब हम लिखेंगे regions of root. Regions of root मैं आपको एक छोटी सी कहानी से सुनाऊंगी और आपको सब कुछ रट जाएगा। ये प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में भी आता है, फिर वहां नहीं पढ़ाऊंगी दोबारा। एनाटॉमी में भी आता है, फिर वहां नहीं पढ़ाऊंगी दोबारा। एक छोटा सा बच्चा कुशाग्र, क्या नाम है? कुशाग्र। कुशाग्र एक साल का था, एक डेढ़ साल का था। उसके पापा का फोन आया, मेरे फादर के फ्रेंड हैं वो अंकल, और उन्होंने कहा कि आपको आना है अग्रवाल साहब, बच्चों को भी लाना है, कुशाग्र जो है उसका हम सेकंड बर्थडे मना रहे हैं, दो साल का हो गया। हम सब गए, बड़ा प्यारा सा ऐसा गोलू मोलू सा बच्चा आया, गोलू मोलू सा बच्चा, खूब शैतान, इधर उधर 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 कूदे, बैठे ही नहीं, कैप भी लगाए हुए था। हम गए, हमने केक वेक कटा, कुशाग्र को प्यार व्यार किया, उसको गिफ्ट दी और हम आ गए। फिर अंकल का फोन आया कुछ साल बाद, बोले आइए अग्रवाल साहब फिर से। बोले अब क्या हो गया? बोले कुशाग्र ने टेंथ में टॉप किया। अरे वाह, कुशाग्र इतना बड़ा हो गया। बोले हाँ बिल्कुल। हम फिर गए, हम ढूंढ रहे थे कोई गोलू मोलू सा क्यूट सा कैसा उछल कूदता हुआ कैप लगा के लड़का होगा, तो बिल्कुल सीधा साधा सा लड़का है, एकदम दुबला पतला सा। नमस्कार अंकल, नमस्कार दीदी। अरे कुशाग्र इतने बड़े हो गए, इतने लंबे हो गए हो, इतने शांत हो गए हो। हमने उसको फिर से गिफ्ट दिया, केक वेक काटा, खाना वाना खाया, हम फिर आ गए। फिर अंकल का फिर फोन आया करीब नौ आठ नौ साल बाद, फोन फिर से आया। फिर अंकल ने बोला अग्रवाल साहब आपको फिर आना है। अब क्या हुआ, कुशाग्र की शादी हो रही है। हम फिर गए, हम क्या ढूंढ रहे थे, दुबला पतला शांत सा लड़का, लेकिन अब देखा तो स्टेज पे हट्टा कट्टा मैच्योर लड़का खड़ा था जिसकी मूछें भी थी। बस ये हो गया रीजन्स ऑफ द रूट। आइए आपको सब यहां सिखा देती हूँ। देखो सबसे पहले उछलता कूदता यानी zone of meristem, meristematic zone सबसे पहले आएगा। मेरिस्टेमेटिक जोन का मतलब ये डिवाइडिंग सेल्स हैं, यहाँ पे उछलते कूदते छोटे छोटे से सेल्स हैं, डिवाइडिंग सेल्स। और इन्होंने टोपी पहन रखी है, यानी इसके आ-, आगे रूट कैप रहती है। इसके बाद आएगा दुबला पतला लंबा, यानी अब सेल्स लंबे लंबे हो जाएंगे, उनमें वैक्यूल बन गया, इससे लंबे लंबे हो गए हैं और शांत हो गए हैं, अब डिवाइड नहीं कर रहे, उछल कूद नहीं कर रहे, इसे कहते हैं इलोंगेशन जोन।
इलोंगेशन जोन। अब डिवीजन नहीं हो रहा है, लंबे लंबे सेल्स हो गए हैं, वैक्यूल बन गया है। और फिर हो गया है तो कुशाग्र मोटा ताजा हट्टा कट्टा मैच्योर, यानी मैच्योरेशन जोन। और मैच्योर जब वो हो गया, वहीं उसकी मूछें आई हैं, यानी एक एक एपिडर्मिस के सेल ने मिलियंस रूट हेयर बनाए हैं। मैच्योरेशन जोन में रूट हेयर मिलते हैं क्योंकि कुशाग्र मैच्योर होने पर ही मूछें रखता था। Is it clear? चलिए, सो ये दोनों के सेल्स डिवाइड नहीं कर रहे हैं, ये सेल्स डिवाइड कर रहे हैं। छोटे गोलू मोलू हैं, इन्होंने टोपी पहन रखी है। ये लंबे दुबले पतले शांत हैं और ये हट्टे कट्टे मूछ वाले हैं, मैच्योर सेल्स। ऑल डन, ठीक है। आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं, इसके प्रॉक्सिमल ये जोन है, इसके प्रॉक्सिमल ये जोन है। रूट कैप क्यों है? क्योंकि जड़ को अंदर जाना है, अंदर जाना है तो मिट्टी में कंकड़ पत्थर आएंगे। अगर डायरेक्ट मेरिस्टेमेटिक जोन जाता तो वहां पर, अ, पत्थर वत्थर से इसके सेल्स डैमेज हो सकते थे, फिर डिवाइड कौन करता? तो रूट कैप के सेल्स डैमेज होते रहते हैं और time to time meristematic cells नए नए सेल्स बनाते रहते हैं। हो गया क्लियर सबको? ठीक है, आग लगा दी, डन। चलो आगे बढ़ जाएं। Thank you, thank you. चलिए, so this is about regions of the root. ये देखो, root cap, meristematic, elongation, maturation, और मैच्योरेशन में मिलेंगे। देखो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि botany इतनी इंटरेस्टिंग लगेगी। और, अ, मैम बट ये क्वेश्चन वगैरह चैप्टर कैन डिटर, अरे क्वेश्चन करके तो देखो, थ्योरी पढ़ो और फिर क्वेश्चन करो। देखो चैट में कितने स्टूडेंट्स लिख रहे हैं, पिछले चैप्टर्स पढ़ के उनके सारे क्वेश्चंस लग रहे हैं। थ्योरी आएगी तो चैप्टर क्यों नहीं लगेगा बताइए। चलिए, स्ट्रेंजर कह रहा है आपकी वजह से टेस्ट में मार्क्स इंक्रीज हो रहे हैं। बहुत बढ़िया, बस यही, यही हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। इसमें क्रेडिट आप लोगों का है, मैं तो सबको पढ़ा रही हूँ, पर जो पढ़ रहा है उसके नंबर बढ़ रहे हैं, जो पढ़ रहा है उसका नंबर बढ़ रहा है। शायरी हो गई, वाह। चलो ठीक है, फटाफट ये देखो, ये दुबला पतला कुशाग्र, ये इसकी शादी करा दी। इसकी मूछें नहीं है यार, आओ इसकी मूछें तो बनाए अपन, लो ये मूछें लगा दी, ठीक है, डन। आगे बढ़े, चलो मजे आने चाहिए सब्जेक्ट में, मजे आएंगे तो फिर सब जीवन आसान हो जाएगा। ये देखो NCERT का डायग्राम मॉडिफिकेशन में, ये पता है क्या निकल रही हैं? ये न्यूमेटोफोर्स हैं, वो रेस्पिरेटरी रूट्स। ये टर्निप, ये गाजर और मूली, ये तीनों टैप रूट है, खाना स्टोर कर रही हैं। और स्वीट पोटैटो एडवेंटिशियस रूट है और एस्पैरेगस एडवेंटिशियस है। एस्पैरेगस का डायग्राम में दिया हुआ है, थ्योरी में नहीं दिया हुआ। चलो डन, ये सब हो गया। ये देखो, ये आपके इमेजिनेशन के लिए लगाया है सुंदरबन, ये सब कांटे कांटे नहीं है, रेस्पिरेटरी रूट्स हैं। वॉचिंग फ्रॉम टीवी मैम, नम्बिलाय कह रही है मुझे ऐसा लग रहा है मैं टीवी देख रही हूँ, इतना एंजॉय कर रही हूँ। अरे मैं बड़ा सोचती थी कि यार ये टीवी के गाने पिक्चरें एक बार में याद हो जाती है, पढ़ाई क्यों नहीं याद होती? तो मुझे समझ में आया पढ़ाई बोरिंग लगती है इसीलिए याद नहीं होती। गाना तो कैसे याद हो जाता है, अरिजीत सिंह का गाना एक बार आए, हम्म, तेरे प्यार में। एक बार में हो जाता है ना। हम्म, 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 हम्म। चलिए आइए आगे बढ़ जाते हैं अपन। अभी गाने का टाइम नहीं है भाई। ये देखो बरगद का पेड़, ठीक है, ये स्टिल्ट रूट्स, तिरछी तिरछी, आपकी इमेजिनेशन के लिए, राइट। चलिए, so this is all done. जिसको हेल्प करे वो ये ट्रिक नोट कर लेना। मेरी एक बड़ी प्यारी बिल्ली है, बड़ी इज्जतदार, मैं उसकी बड़ी इज्जत करती हूँ, रिस्पेक्टेड, रिजवी नाम है उसका, स्वीट कैट है मेरी। उसके लिए मैंने चोरियाँ स्टील, मैंने स्वीट स्टील की। वैसे उसको मीठा खाना मना है, उसको डायबिटीज हुई है, पर मैंने उसके लिए स्टील की मेरे भाई ने। कैसे? एक प्रॉपर बनियान पहन के जिसमें पॉकेट्स थी, उसमें बर्फियाँ भर भर के लाता था। तो प्रॉपर मतलब प्रॉप रूट्स, बनियान मतलब बैनियन ट्री, मैंने मतलब मेज, स्टील मतलब स्टिल्ट रूट्स, और स्वीट मतलब शुगर केन, फॉर मतलब food storage, sweet potato, carrot, asparagus, tap turnip, और रिस्पेक्टेड रिजवी मतलब राइजोफोरा में रेस्पिरेटरी रूट्स। फटाफट से एक बार आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। मानसी बोर्ड के बाद आई हूँ, मेरा सिलेक्शन बिल्कुल हो सकता है, बस कुछ मत करो, वो जो तीन चैप्टर पेंडिंग है ना, जो बैकलॉग हो गया, उसको धीरे धीरे रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहो, ठीक है ना, राइट। आ, पढ़ के सब लग, लग रहा है कि याद सब, सब आ जाएगा, याद आ जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाए। So this is about roots. आइए हेडिंग लिखिए स्टेम, लिखो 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 फटाफट से, स्टेम में आग लगानी है। स्टेम, स्टेम में फर्स्ट पॉइंट लिखो जल्दी से, असेंडिंग पार्ट है ये, जैसे रूट डिसेंडिंग पार्ट था। स्टेम पे मिलेगी ब्रांचेस, स्टेम पे लगेंगी पत्तियाँ, स्टेम पे लगेंगे फूल और उस पर लगेंगे फल। So branches, leaf, flower and fruit. चाहो तो NCERT में ये पॉइंट मार्क कर लो, ठीक है। स्टेम डेवलप होगी प्लिम्यूल से, जैसे रूट डेवलप हुई है रेडिकल से। रूट में कभी नोड इंटरनोड नहीं मिलते, स्टेम में मिलते हैं नोड एंड इंटरनोड। क्या होता है नोड? जहाँ से पत्ती लगती है उसे नोड कहते हैं। यहाँ लीफ लगी तो ये नोड है, यहाँ लीफ लगी तो ये नोड है, और दो नोड के बीच में इंटरनोड है। सो रीजन ऑफ स्टेम, जहाँ पे लीव्स लगती हैं उसे नोड कहते हैं, और दो नोड के बीच के रीजन को इंटरनोड कहते हैं, ठीक है। क्लास के बाद में क्लास को दोबारा सुनना है, जो नोट्स हैं उसको लर्न करना है, उसके बाद NCERT पढ़नी है, फिर दोबारा वो क्वेश्चंस लगाने हैं, ठीक है। हाँ बिल्कुल, very good Bablu, very good. हाँ आज की क्लास समझ आएगी हर्षल, पिछले चैप्टर से इसका कोई लेना देना नहीं है, डोंट वरी। चल अब आइए अगला पढ़ते हैं अपन। अब मैंने अभी आपको बताया था, बनाओ मेरे साथ, कि ये जो एंगल है इसे एक्सिल कहते हैं। लीफ और स्टेम, जैसे ये स्टेम है, ये पत्ती लगी है, इस एंगल को एक्सिल कहते हैं। अगर यहाँ पर कोई कली है, कली मतलब मेरिस्टेमेटिक सेल्स हैं जो एक ब्रांच बना सकते हैं या फूल बना सकते हैं, तो इसे एक्सिलरी बड कहते हैं, एक्सिलरी बड। ये कभी रूट पे, लीफ पे नहीं मिलेगी, स्टेम पर ही मिलती है। और अगर टिप पर बड है, इसी से तो स्टेम की लंबाई बढ़ेगी, तो इसे टर्मिनल या अपाइकल बड कहते हैं। ये ट्रू बड्स कहलाती हैं, ये कभी भी रूट लीफ कहीं नहीं मिलती हैं। अगर रूट पर बड मिलेगी तो रेडिकल, पत्ती पे ब्लड मिलेगी तो फॉलियर। ये दोनों एडिशनल है तो दोनों को एडवेंटिशियस कहते हैं, ये बात ध्यान रखना। तो एडवेंटिशियस बड्स जो हैं वो रूट पे मिल सकती हैं, वो लीफ पे मिल सकती हैं, पर ये ट्रू बड्स केवल स्टेम पे मिलती है। NCERT ओपन कर लेना, एक आध एक आध चीज उसमें मार्क कराऊँगी। नाउ स्टेम हम जानते हैं हरे रंग की होती है जब यंग है, पर बाद में लकड़ी बन जाती है तब डार्क ब्राउन हो जाती है। डन, ठीक है। आपका NEET रैपिड सीरीज भी देख सकते हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हो। Thank you, thank you Varshit, thank you. Good evening Harsh, good evening. Done हो गया, चलो अब NCERT में मार्क कर लो इसके फंक्शन क्या है। भाई इसके फंक्शन ये है कि ये इस पर ब्रांचेस, लीव्स, फ्लावर, फ्रूट लगता है। स्टेम में जाइलम फ्लोएम है, तो रूट जो पानी खींच रही है वो स्टेम के थ्रू सब जगह पहुँचा रही है। लीव्स जो खाना बना रही है वो स्टेम के थ्रू सब जगह पहुँचा रही है, यानी conducts water, mineral and photosynthates, मतलब फोटोसिंथेसिस से जो बन रहा है खाना। इसके अलावा ये क्या काम करती है, कुछ स्टेम में खाना स्टोर होगा, हम अभी पढ़ेंगे आलू, अदरक, हल्दी, ये सब स्टेम है। सपोर्ट तो देती है, रक्षा करती है, और स्टेम से एग्जैक्ट कार्बन कॉपी नया पेड़ बन सकता है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। अभी सब समझाऊँगी, अभी सब समझाऊँगी। मार्क कर रही हो मेरे साथ NCERT में? ठीक है, कर रहे हो तो एक बार यस लिख दो मुझे। चलो मैम, मैंने 320 MCQ सॉल्व कर लिया आपके लेक्चर देके, बहुत बढ़िया अखिल भाटिया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो आओ अब स्टेम की बात करते हैं। स्टेम धूप से बहुत प्रेम है, पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक और नेगेटिवली जियोट्रॉपिक, ये तो अपन ऑलरेडी जानते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। चलो आगे बढ़ जाए, अभी बहुत इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ानी है मुझे आपको। चलो आओ बनाओ मेरे साथ। अब स्टेम लिखो ऐसे, तीन तरह की स्टेम हम पढ़ेंगे। एक तो नॉर्मल स्टेम जो हवा में रहती है, यानी एरियल स्टेम।
एक स्टेम जो मिट्टी के अंदर चली जाती है, मिट्टी के अंदर क्यों जाएगी अभी सब बताऊंगी, एक एक क्वेश्चन बताऊंगी स्टूडेंट्स। यहाँ पे मैं बहुत कुछ पढ़ा रही हूँ जो रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म में भी काम आ जाएगा, अंडरग्राउंड स्टेम। और एक स्टेम है जो ना तो मिट्टी के अंदर गई है ना हवा में है, जमीन के सहारे रेंग रही है, यानी सब एरियल स्टेम। अब अंडरग्राउंड स्टेम चार तरह की होती है, चार तरह की। अदरक आपने देखी होगी, अदरक में क्या होता है, ऐसी हॉरिजॉन्टल है और ब्रांच्ड है। अंडरग्राउंड क्यों गई है स्टेम? हम अंडरग्राउंड कब जाते हैं? कोई भी इंसान अंडरग्राउंड कब होता है? जब कुछ घपला कर दे, कुछ गड़बड़ कर दे तो अंडरग्राउंड हो जाता है। यहाँ स्टेम ने क्या घपला किया, कौन सी चोरी करी है, कौन सी डाका डाला है? कुछ नहीं किया ऐसा। स्टेम ने क्या किया है समझो ना, पेपर लीक कराया है neet का। स्टेम में जैसे मान लो बाहर अनफेवरेबल कंडीशन है, पतझड़ का मौसम आने वाला है, पत्तियां झड़ जाएंगी, अब स्टेम को खाना वाना कुछ नहीं मिलने वाला, बहुत गर्मी आ गई, बहुत सर्दी आ गई, पेड़ मर सकता है, तो स्टेम क्या करती है, खूब सारा खाना ठूस लेती है, लीफ से ले लेके मोटी हो जाती है और अंडरग्राउंड चली जाती है ताकि अनफेवरेबल एनवायरमेंट का असर ना पड़े। तो इस तरह वो झेलेगी अनफेवरेबल कंडीशन को, इसे कहते हैं organ of perennation. Unfavourable condition को झेलने का तरीका है to tide over unfavourable condition underground stem. और अगर अंडरग्राउंड होगी, भाई हम भी अंडरग्राउंड होंगे तो खाना पीना लेके जाएंगे ना, वरना पता पड़ा पुलिस ने तो नहीं मारा पर भूख से मर गए। यानी इनमें होता है फूड स्टोरेज, फूड स्टोरेज, तभी तो इन्हें खाते हैं हम। अब ये स्टेम है, स्टेम है तो नोड्स होंगे, ये देखो नोड्स है, बीच बीच में इंटरनोड है, ये नोड है, बीच बीच में इंटरनोड है, और नोड पे हमेशा कली रहती है, तो ये बड है। जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आएगी, ये लो जी नया पेड़ बन गया। तो अदरक, हल्दी और केले में मिलती है राइजोम। इस तरह की हॉरिजॉन्टल ब्रांच्ड स्टेम को बोलते हैं, अंडरग्राउंड स्टेम को rhizome. Thank you, thank you Harsh, thank you. So इसके एग्जाम्पल्स लिख लीजिएगा, ginger, turmeric and banana. Ginger, turmeric, banana. कैसे याद रखोगे? केले का दूध दिया मम्मी ने, चोट लगी थी, सॉरी केले का दूध नहीं, केला दिया और हल्दी और अदरक डाल के दूध दिया, चोट बिल्कुल बढ़िया हो जाए, खाना मिल गया, पोषण मिल गया। हल्दी और अदरक डाल के दूध दिया और साथ में केले दिए, ठीक है। चलो अब दूसरा, आलू में क्या होता है, देखो आलू में ऐसे रहता है, अनब्रांच्ड है, अंडरग्राउंड स्टेम है, अनब्रांच्ड है, ये नोड्स हैं, बीच बीच में इंटरनोड है, नोड पर ये कली है, बड है। टाइम आने पर ये अपन घर में आलू लाके रखते हैं तो ऐसे पेड़ नहीं उगाते हैं, क्यों? क्योंकि आलू अंडरग्राउंड स्टेम है जो हम खा रहे हैं, इसे बोलते हैं ट्यूबर। इसका एग्जाम्पल है आलू, आलू।
ये आंख जैसा लग रहा है ना, ये देखो ये आंख जैसा, इसे आई ऑफ पोटैटो बोलते हैं। आई क्या है? नोड जिस पर बड है, यानी दिस इज जर्मिनेटिंग बड। इसी से नया पेड़ बनेगा, जर्मिनेटिंग बड, बड ट्यूबर बोलते हैं। नाउ ये अनब्रांच्ड है, ये ब्रांच्ड है, दोनों हॉरिजॉन्टल हैं। अब कभी अरबी खाइए, अरबी घर पे अरबी ऐसी होती है, अरबी ये नोड्स हैं, बीच बीच में इंटरनोड है, यहाँ पे बड होगी, ये नया पेड़ बनेगा। ये ये वर्टिकल है, ये हॉरिजॉन्टल है, ये वर्टिकल है, अनब्रांच्ड है ये भी, इसे बोलते हैं हम कॉर्म। कॉर्म इसके दो एग्जाम्पल हैं स्टूडेंट्स, अरबी कोलोकेसिया एंड जमीन कंद। जमीन के अंदर उग रहा है जमीन कंद। ये सब खाना स्टोर कर रहे हैं, ये सब हम खाते हैं, ये सब इसीलिए अंडरग्राउंड हुई है क्योंकि अनफेवरेबल कंडीशंस को इन्हें झेलना है। इन सब में स्टेम से नया पेड़ बन रहा है, फूल से पेड़ नहीं बन रहा। नॉर्मली फूल, फूल से फल बनता है, फल के अंदर बीज होता है, बीज डालने पे नया पेड़ आता है, वो मियोसिस से होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी यहाँ पे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन भी हो रहा है my dear student. Now last but not the least, आइए देख लेते हैं प्याज और लहसुन की क्या कहानी है। प्याज लहसुन में क्या होता है, स्टेम बिल्कुल छोटी सी हो जाती है, डिस्क लाइक स्टेम, और ये पत्तियां हैं जो हम खाते हैं, ये जो प्याज लहसुन में हम खाते हैं ये पत्तियां हैं, फ्लैशी लीव्स हैं, इनमें खाना स्टोर्ड है। और ये जो छिलका है ये स्केली लीफ है, इसे हम नहीं खाते हैं, जो छिलका हम फेंक देते हैं, लीव्स खाते हैं हम अनियन और गार्लिक में। ऐसी अंडरग्राउंड स्टेम जो है छोटी सी डिस्क जैसी, प्याज में देखा होगा ना छोटा सा रहता है, कई बार वो काट के फेंक देते, कई लोग नहीं भी का, नहीं भी काटते हैं। इसे बोलते हैं स्टूडेंट्स, इस तरह की स्टेम को बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं, बल्ब जैसा दिख रहा है, बल्ब, अनियन और गार्लिक। एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। प्याज लहसुन में हम क्या खाते हैं, पत्तियां खाते हैं। नॉर्मली पत्ती खाते नहीं है, यहाँ पत्ती खा रहे हैं, ये लीफ का भी मॉडिफिकेशन है, ठीक है। इज इट क्लियर? ठीक है, हाँ, थोड़ी भी तैयारी नहीं हुई है, इसको कर लो आप, क्रैक कर लोगे neet पर, इसको दिल से कर लेना, इसको पूरा कर लेना, ठीक है। Can I score 300 plus in bio with this series from 0? 100% आप चाहो तो दूसरे स्टूडेंट्स को पूछ लो, ठीक है। चलिए अब सब एरियल में आइए सीखते हैं क्या होता है। सब एरियल में भी हमें चार कंडीशंस पढ़नी है। कंडीशन नंबर 1, स्टूडेंट्स, धावक कौन होता है? रनर, दौड़ता जाता है, बड़े बड़े कदम लेके दौड़ता जाता है, रुकता ही नहीं है, रुकेगा तो रेस हार जाएगा। कभी घास उखाड़िए गार्डन में बैठ के, घास का एक पेड़ उखाड़ते हैं तो बहुत सारे पेड़ उखड़ाते हैं, फिर अपन आसपास देख, किसने देखा तो नहीं। आज से आप घास उखाड़ना बंद कर दोगे ये पढ़ने के बाद में। देखो इसमें क्या होता है, ये सब एरियल है, अंडरग्राउंड नहीं है। ये सपोज एक घास का पेड़ है, ठीक है, ये इसकी एक ब्रांच है, जमीन के सहारे सहारे चल रही है। स्टेम है तो इस पे नोड्स होंगे, नोड्स है तो उस पे बड्स होंगी, और बड्स है तो हर जगह नए पेड़ बनेंगे। ये नए पेड़ बन रहे हैं। अब आप इमेजिन करो एक घास का पेड़ है, मान लो उसमें से दस ऐसी ब्रांचेस लेटी हुई हैं और दसों पे दस नोड्स हैं, तो टोटल सौ नोड हो गए, यानी सौ बड हो गई, यानी सौ पेड़ हो गए, और एक ही बीच का मेन पेड़ है, आप कोई भी एक उखाड़ोगे एक सौ एक पेड़ उखड़ जाएंगे। तो आज के बाद से घास नहीं उखाड़नी गार्डन में बैठ के। ऐसी सब एरियल स्टेम को बोलते हैं रनर। इसमें घास आती है, दूबा घास, जिसे साइनोडॉन बोलते हैं, दूब घास। Multiple nodes, multiple internodes, horizontal है ये, हॉरिजॉन्टल। ये भी वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हो रहा है। देखो एक से कितने सारे पेड़ बन गए, एक स्टेम से कितने सारे पेड़ बन गए। अब दूसरी कंडीशन समझना, एक चोर चोरी करके भागा, एक तरीका तो ये वो सीधा सीधा भागे रनर की तरह, पर पीछे ठुल्ला पड़ा है हवलदार, वो क्या करेगा, वो भागा, दीवार चढ़ा, कूदा, भागा, दीवार चढ़ा, कूदा। ऐसे में वो ठुल्ला जल्दी से थक जाएगा, उसे छोड़ देगा। चोरी करने को बोलते हैं स्टील। ये चोर की कहानी है। स्टील का पास्ट टेंस स्टोल और past perfect tense stolen, steal stole stolen. चोरी करके भागे हैं। कुछ ऐसी कहानी बनेगी, देखो ये ऐसे, ये गई, फिर ये गई, ऑब्लिक डाउनवर्ड। फंडा पता रहेगा ना, वर्ड देखते ही पहचान लोगे। ये नोड है, यहाँ बड होगी, जहां पे भी बड है वन है, यहाँ पेड़ बनेगा। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन पर ऑब्लिकली आर्च कर रही है। इसके एग्जाम्पल्स हैं बहुत आसान स्टूडेंट्स। स्ट्रॉबेरी इसमें आती है, स्ट्रॉबेरी, जैस्मीन, जैस्मीन। मिंट बड़ा कंट्रोवर्शियल है, क्यों अभी बताती हूं आपको। मिंट इसमें भी लिखा हुआ है NCERT में एक जगह पे, अब पढ़ना NCERT के एक शब्द समझ में आएगा। यस, चोर निकल के भागा। चलो अब तीसरा, तीसरे में क्या होता है ध्यान से समझना। तीसरे में हम कोल्ड ड्रिंक सक करते हैं ना ऐसे, बस ऐसा कुछ करने वाले हैं, यानी सकर। सकर देखो सकर में क्या होता है। जैसे मान लो ये पेड़ है, ठीक है, ये इसकी स्टेम है, अंडरग्राउंड हुई, ये ऐसे हॉरिजॉन्टल आई एक स्टेम, हल्की सी बिलो द ग्राउंड, फिर ऐसे टेढ़ी होके ऊपर निकली, जहां निकली वहां नोड है, वहां पे बड है, तो वहां नया पेड़ बन गया। ये ऐसा नहीं लग रहा कोल्ड ड्रिंक यूं सकर, इसे बोलते हैं सकर, इसे बोलते हैं सकर। सकर कहां देखने को मिलता है? बड़ा आसान है, Physics, Chemistry, bio, यानी बनाना। बनाना में राइजोम भी है और बनाना में सकर भी है। क्राइसैंथीमम और पाइनएप्पल, पाइनएप्पल।
Physics Chemistry maths भी आता है इसमें, Physics Chemistry bio and maths यानी मिंट। स्टूडेंट्स मिंट में फर्स्ट चॉइस ये आएगी, सेकंड चॉइस ये आएगी। डन, क्लियर हो गया सबको? नाजनीन, स्ट्रेंजर, शुभम, एंड तक बने रहो, इस चैप्टर को टिप्स पे करा दूंगी। अभी तो कोहेजन, एडेजन, क्या क्या आना है, प्लेसेंटेशन, वेनेजन, अरे आपको आनंद आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब last but not the least fourth, ये सब सब एरियल है, सब एरियल है, सब में नए नए पेड़ बन रहे हैं माइटोसिस से, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से। नाउ नेक्स्ट में क्या होता है, देखो जैसे ये एक पेड़ है, इसमें ये रूट्स हैं, ये लीव्स हैं, स्टेम तो दिख ही नहीं रही, क्यों? क्योंकि स्टेम बिल्कुल ऐसी है, ये सब एरियल, यहां नोड होगा, यहां बड होगी, इससे दूसरा पेड़ बन गया। ऐसा मिलता है पानी वाले पेड़ों में, पानी वाले पेड़ों में, जैसे कि इकॉर्निया। इकॉर्निया याद है ना, टेरर ऑफ बंगाल, कई चैप्टर्स में आएगा ये, terror of Bengal. Pistia, water lettuce जिसे बोलते हैं, इसे वाटर हाइसिंथ बोलते हैं, लिख लेना, वाटर हाइसिंथ, वाटर लेट्यूज। इकॉर्निया को उसकी खूबसूरत पत्ती और फूलों के लिए बाहर कंट्री से लेकर आए इंडिया में, फ्रेश वाटर में लगाया, तालाब में, इतना तेजी से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से ग्रो करा, पूरी झील के सरफेस पे कवर कर लिया, सारी ऑक्सीजन अपनी ब्रीदिंग के लिए यूज कर ली, और उस लेक के सारे जानवर मर गए, सब मछलियां मर गई। इसे आतंक कहते हैं, बंगाल का आतंक। ये सुन के बोलो आपका मूड ऑफ हुआ कि नहीं हुआ? मेरा तो हुआ यार ऑफ, पर कब तक ऑफ रखे, जीवन है, मूड तो सेट हो ही जाता है। ऑफ सेट, ऑफ सेट। आ गए मुझे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के तरीके, ठीक है। सैफ एक दिन में तीन चैप्टर रिवाइज कर लिया आपने तीनों, बहुत बढ़िया, आपको मजे आ गए, चलो थैंक यू, थैंक यू। चलिए डन, आगे बढ़ जाऊं। चलो अब एरियल स्टेम की बात करते हैं। एरियल स्टेम के मॉडिफिकेशंस, मैं स्लाइड चेंज कर रही हूं, ठीक है। एरियल स्टेम के मॉडिफिकेशंस, खिचड़ी पक जाती है इसीलिए मैं यहां पे कर रही हूं। अब हवा में तो स्टेम होती है, इसमें कौन सी बड़ी बात है भाई। देखो अब इसके मॉडिफिकेशंस कैसे होंगे, बहुत मजेदार है। मॉडिफिकेशन नंबर वन, ध्यान से देखो, बनाओ मेरे साथ। सपोज ये एक स्टेम है, ये नोड है, ठीक है, ये एक लीफ लगी हुई है, यानी ये एक्सिल है, यहां पर एक कली है, एक्सिलरी बड। इसे बनाना चाहिए थी ब्रांच, लेकिन यानी स्टेम का ही हिस्सा, लेकिन इसने ऐसा स्ट्रक्चर बना लिया।
ये तो टेंड्रिल है, ये तो क्लाइंबिंग के काम आएगा, बेलों में जैसा देखा जाता है। तो एरियल स्टेम में क्या हो गया, बन गया टेंड्रिल, वायरी, कॉइल्ड स्ट्रक्चर है ये, कॉइल्ड स्ट्रक्चर। ये क्या काम करेगा, ये सपोर्ट देगा या बेल को चढ़ने में ऊपर काम करेगा, यानी क्लाइंबिंग करेगा। ये कहां से ओरिजिनेट हुआ है, एक्सिलरी बड से। एक एक लाइन पढ़ा रही हूं NCERT की आपको, वो तो हंसते खेलते पढ़ रहे हो तो आपको पता नहीं चल रहा है। एक्सिलरी बड से। अभी एग्जाम्पल से tricks याद कराऊंगी मैं, आज तक उनको वैसे ही करती हूँ, एग्जाम्पल से ट्रिक नहीं, ट्रिक से एग्जाम्पल याद कराऊंगी। चल अब सेकेंड, इसे फिर से वही पेड़ है, नोड है, पत्ती लगी हुई है, यहां पे बड है। इसे बनानी थी ब्रांच या फूल, पर एक कांटा बना दिया, हार्ड पॉइंटेड स्ट्रक्चर बना दिया, कांटा यानी थॉर्न बना दिया। थॉर्न क्या करेगा, इसकी रक्षा करेगा। जैसे फूल के साथ कांटे होते हैं, जब कोई जानवर वानवर आएगा चरने के लिए तो ये उसको चुभेगा तो वो आएगा नहीं, यानी इसने रक्षा कर ली, प्रोटेक्शन या डिफेंस, डिफेंस कर दिया, डिफेंस अगेंस्ट ग्रेजिंग जानवर। इसने बेल को चढ़ने में मदद की, सपोर्ट किया, इसने प्रोटेक्ट किया, डिफेंस किया, और ये भी डेवलप हुआ है from axillary part, axillary part. चल ठीक है, एग्जाम्पल्स बताऊं आपको, मजे आ जाएंगे। थॉर पिक्चर लगी है बिग सिनेमा में, थॉर पिक्चर लगी है बिग सिनेमा में। बिग सिनेमा मतलब बोगनविलिया, ये सारी tricks हैं इस पीडीएफ में। बोगनविलिया और सिनेमा मतलब सिट्रस, आप लोग यही लिख लेना। नींबू वीबू में देखना, नींबू संतरे, इनके हमेशा कांटे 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 रहते हैं, बोगनविलिया। तुम ट्रिक लिख लो फटाफट से, थॉर मूवी लगी है बिग सिनेमा में। नाउ इसकी ट्रिक है टाइगर, टाइगर, टाई मतलब टेंड्रिल और गर, गर टाइगर श्रॉफ है ये हमारे। टाइगर ऐसी तो गुलाटियां खाता है, देखो tendril tiger, tendril tiger, tendril tiger, ठीक है, फ्लिप्स मारता है ना। चलो अब जी से है ग्रेप वाइन, अंगूर की बेल होती है ग्रेप वाइन। और जितनी भी गार्ड फैमिली है, गार्ड फैमिली मतलब, गार्ड फैमिली मतलब कद्दू, खीरा, तरबूज, खरबूज, उन सब में तो टाइगर मारता है फ्लिप। थॉर और स्पाइन एक ही चीज है, ठीक है, ठीक है, डन, ऑलराइट। अब तीसरा देखो, नॉर्मली स्टेम के ये काम नहीं है, पर यहां ये काम कर रहे हैं, ये मॉडिफिकेशंस हैं, एरियल स्टेम है। अब तीसरा, नॉर्मली स्टेम जो है वो खाना नहीं बनाती है, पर कैक्टस वगैरह में क्या होता है, वैसी पानी की कमी है, पानी की कमी है, अगर लीव्स वहां नॉर्मल बनी तो उनमें स्टोमेटा होंगे, उनसे पानी भाप बन के उड़ेगा, भाप बन के उड़ेगा तो पानी की कमी हो जाएगी, पेड़ प्यासा मर जाएगा। पत्तियां हटा देते हैं, पत्तियां कांटों में कन्वर्ट हो जाती हैं, leaf is modified into spine या थॉर्न।
ये लीफ का मॉडिफिकेशन है, पर अब खाना कौन बनाए? तो स्टेम कहती है मैं अपनी कुर्बानी दूंगी, मैं बनूंगी ग्रीन फोटोसिंथेटिक, मैं खाना बनाऊंगी। ये देखो, ये, ये स्टेम, ये कांटे कांटे हैं, ये लीव्स हैं, लीव्स, ये बन गई है स्पाइन या थॉर्न, और स्टेम हो गई है green photosynthetic, photosynthetic green stem. ऐसी स्टेम को कहते हैं my dear student phylloclade, phylloclad, phylloclad. इसके दो एग्जाम्पल्स NCERT में दिए हुए हैं। एक ये जो ऐसी चपटी हो गई है, फ्लैटेंड, इसका एग्जाम्पल है ओपंशिया, और दूसरा यूफोरबिया। यूफोरबिया में कैसी होती है? ऐसी सिलेंडर जैसी, ऐसी ऐसी, ये कांटे कांटे, सो फ्लेशी एंड सिलेंड्रिकल। ये तक क्वेश्चन आएगा, अगर सिलेंड्रिकल पूछेंगे तो यही आंसर आएगा, फ्लैट पूछेंगे तो यही आंसर आएगा। इसकी ट्रिक से याद कराऊं, ट्रिक बड़ा अच्छा है, ट्रिक बहुत आसान है। ट्रिक है खाओ और पियो। तो खाओ मतलब ये हो गया, खाओ, फोटोसिंथेसिस कर रही है, और पियो मतलब फाइलोक्लैड, ओपंशिया, यूफोरबिया। पियो, खाओ और पियो, मस्त रहो, जीवन का आनंद लो, ठीक है, done. So these are the modifications of the stem. एक और चीज आगे जाके पढ़ाऊंगी जहां पे पीटियोल, पत्ती की डंडी खाना बनाएगी, उसे फाइलोड कहते हैं। वो अलग है, ये अलग है। Is it clear everybody? Arshi, ठीक है, चलो। सो, ये हो गए पूरे स्टेम के मॉडिफिकेशन। ये देखो NCERT का डायग्राम बना हुआ है, ऑल राइट, ये रहा कंप्लीट डायग्राम, जिसमें पुरानी NCERT हो, पहले लेबलिंग नहीं दी गई थी, अब लेबलिंग भी दी है। जिंजर, राइजोम, जमीन कंद, कॉर्म, पोटैटो, ट्यूबर। ये देखो टेंड्रिल बना रहे हैं। टेंड्रिल किसमें? गुलाटी खाता है टाइगर, यानी ग्रेप वाइन और गार्ड्स। बोगनविलिया में कांटे, स्पाइन और थॉर्न एक ही बात है, तो बिग सिनेमा में थॉर मूवी लगी है। और ये देखो ऑक्सैलिस में दिया हुआ है roots arising from the nodes, ये सब वेजिटेटिव प्रोपगेशन है, ठीक है। यस, मैं सब कुछ कवर करूंगी स्टूडेंट, इतना पढ़ लोगे this is more than enough. ये सब मैंने पढ़ा दिया, खाओ पियो पढ़ा दिया, सब हो गया। चलो अब आ जाओ पत्ती पे, लिखो लीफ, लिखो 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 लीफ। आ रहे हैं मजे, आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं बताइए। बनाना सकर भी है, बनाना राइजोम भी है, बनाना दोनों है, एक ही ऑप्शन आएगा आप में से आपको, ठीक है। मैं आपके साथ साथ नोट बना लेता हूं, याद भी हो जाता है। बहुत बढ़िया नितिश, बहुत बढ़िया। अहमदी क्लियर हो गया, ठीक है। हाँ आलू है ना, पोटैटो आलू ही तो होता है, हिंदी में आलू बोलते हैं।
कोई बात नहीं मानसी, अब पढ़ लो, पर अब उसको पूरा पढ़ो, है ना, दिल से पढ़ो, अभी बहुत टाइम है अपने पास में, ठीक है। चलिए अब एक बार NCERT ओपन करो, फटाफट से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मार्क कर लेते हैं। पत्तियां साइड में लगी हुई हैं, यानी लेटरल वर्क मार्क करो, लेटरल, लेटरल। पत्ती चपटी होती है, फ्लैटेंड है, और पत्तियां स्टेम पर होती हैं। पत्ती अभी अभी हमने पढ़ा नोड पे डेवलप होती है, और पत्ती का जो एंगल बनता है एक्सिल, उस पर बड होती है, कली होती है, ठीक है। ये कली आगे जाके भविष्य में मैंने आपसे कहा था ब्रांच बना सकती है। अब पत्ती जो है, ये लाइन मैं आपको अगले चैप्टर में कल दो बजे क्लास है एनाटॉमी की बताऊंगी कि पत्ती शूट अपाइकल मेरिस्टेम से डेवलप होती है, ये मैं अभी नहीं सिखा सकती हूं। अब पत्ती में बड़ी वाली पुरानी पत्तियां नीचे होती हैं, नई नई पत्ती ऊपर आती जाती है। देखो याद रखने का तरीका बताती हूँ, ऐसे बनती है पत्ती, ये बड़ी फिर छोटी फिर छोटी फिर छोटी, ऐसे होता है ना। देखो ये ए बन गया ना, ए एक्रोपीटल सक्सेशन बोलते हैं। एक्रोपीटल का मतलब ये है बड़ी बड़ी पत्तियां बेस पे और छोटी छोटी यंग वाली ऊपर। डन, ठीक है। हाँ बिल्कुल अपूर्वा सही बोल रहे हो आप। Thank you Anjum, thank you, thank you Akhil, thank you, thank you seven illusions, आप लोग डर, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, बहुत सारे प्यार के लिए थैंक यू। चलो फटाफट से क्लियर हो गया, आगे बढ़ू। चलो अब आओ, पत्ती का मेन फंक्शन तो अपन सबको ही पता है, फोटोसिंथेसिस। और पत्ती में स्टोमेटा है, वहां से भाप बन के पानी उड़ेगा जिससे लीफ कूल डाउन होती है, यानी ट्रांसपिरेशन। चलिए आइए लीफ का स्ट्रक्चर बनाते हैं। लिखो लीफ स्ट्रक्चर, बनाओ मेरे साथ। ये नोड है, ये लीफ बना दी, ठीक है, ये लीफ बना दी। सबसे पहले लीफ का है बेस, हर चीज का बेस होता है, लीफ का बेस, बेस से ही ये स्टेम से जुड़ी हुई है। लीफ की डंडी, लीफ की डंडी को बोलते हैं पीटीओल। ये स्टॉक ऑफ द लीफ है, स्टॉक, डंडी। पता है पीटीओल क्यों होता है? देखो एक लीफ ऐसे लगी है पीटीओल के बिना, और एक लीफ ऐसे लगी है पीटीओल के साथ, तो पीटीओल वाली हिल डुल सकती है ना, डंडी है उसके साथ तो हिल डुल सकती है, तो उसको ऊपर ले जा सकते हैं जहां धूप अच्छे से आए, और हिलेगी डुलेगी तो उस पर कूल सरफेस रहेगा, हवा आती जाती रहेगी, सर्कुलेशन ऑफ एयर रहेगा, इसीलिए पीटीओल होते हैं। सब NCERT की लाइन से आज पढ़ लेना, अभी समझो पहले, ठीक है। अब इसे बोलते हैं लीफ का लैमिना, लैमिना जो मेन हरा हिस्सा है जहां एक्चुअली फोटोसिंथेसिस होने वाला है। अब लीफ के बेस में हमें दो बातें पढ़नी है। जो दाल वाली फैमिली होती है ना, उसमें ये लीफ बेस स्वॉलन हो जाता है, ऐसे फूल जाता है, उसे बोलते हैं पल्वीनस।
दाल जैसा हो जाता है, दाल छोले जैसा फूला हुआ। पल्वीनस मतलब स्वॉलन लीफ बेस, और ये देखने को मिलता है दाल वाली फैमिली में, यानी पैपिलियोनेसी फैमिली, पी मटर वाली फैमिली। तो मटर के जैसा फूल जाता है, याद रखना, पी से पल्विनस, पी से दाल वाली फैमिली, दाल जैसा फूल जाता है, मटर जैसा फूल जाता है। पर मोनोकॉट्स में ये लीफ बेस ऐसा कवर कर देता है, इसे शीथिंग बोलते हैं, शीथिंग लीफ बेस मोनोकॉट्स के अंदर, मोनोकॉट्स में। ठीक है, डन। अब लीफ लैमिना आप जानते हो, इसकी मार्जिन अलग-अलग शेप की होती है पत्तियों में, इसकी टिप अलग-अलग शेप की होती है, इसके कलर कोई डार्क ग्रीन लाइट ग्रीन अलग-अलग हो सकते हैं, ये सब हम जानते हैं। अब ये क्या है लीफ में भाई? ये तो एक्सिलरी पोजीशन है, यहाँ एक्सिलरी बड होगी, ठीक है। अब लीफ में ना ऐसे दो स्ट्रक्चर्स दिखते हैं कुछ पत्तियों में, कुछ में नहीं भी दिखते हैं, गुलाब में भी दिखते हैं, जैसे गुलाब में ना ऐसे दिखते हैं, ऐसे ऐसे देखे आपने पत्ती के आसपास, इन्हें बोलते हैं स्टिप्यूल। अब ये क्या बला है, ये समझ के रख लो। स्टिप्यूल का मतलब है लीफ की बेस पे दो छोटे छोटे लीफ जैसे ही स्ट्रक्चर, रिड्यूस्ड छोटे छोटे। इनका काम है इस एक्सिलरी बड की रक्षा करना, क्योंकि भविष्य में ब्रांच या फूल बनाने वाली है। सो ये रिड्यूस्ड लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स हैं एट बेस ऑफ लीफ। दो होते हैं, दो, टू, दो। स्टिप्यूल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। होगा तो स्टिप्यूलेट लीफ कहते हैं, नहीं होता है तो एक्स स्टिप्यूलेट। सेम ऐसी ही चीज ना स्टूडेंट यही समझ लो। जैसे मान लो ये फूल है, फूल के बेस पर अगर है तो इसे ब्रैक्ट कहते हैं, ब्रैक्ट। सेम दो रिड्यूस छोटे छोटे पत्ती जैसे structures at the base of flower, flower की डंडी के बेस पर है, ये पत्ती की डंडी के बेस पर है। डन, ठीक है, थैंक यू खुशी, डन। चल आ जाओ, NCERT एक बार ओपन करो, ये सब पढ़ा चुकी हूं मैं, ये सब पढ़ा चुकी हूं मैं, ये सब पढ़ा चुकी हूं। चलो NCERT में ये लिखा है कि लीफ की मार्जिन्स, शेप, अपेक्स, सरफेक्स, कितने कट्स हैं भाई। कोई पत्ती ऐसी होगी, कोई पत्ती ऐसी होगी, कोई पत्ती ऐसी होगी, ऐसे कट्स भी लगे हो सकते हैं। ये सब लैमिना के अंदर अलग-अलग रहता है, अलग-अलग स्पीशीज में, ठीक है। अब लीफ में आपने एक चीज देखी होगी, देखो यहां बनाती हूं, ऐसे पत्ती में ये बने रहते हैं, देखा है कभी, नोट करा है ना? पत्ती तो सबने देखी होगी। ये या तो ऐसा रहता है या जाल बना रहता है, इन्हें बोलते हैं वेन, और छोटे वालों को वेनलेट्स। इनका क्या काम है, इन्हीं में जाइलम फ्लोएम जाता है। तो एक तो यहाँ से जाइलम फ्लोएम है, यानी ये लीफ को खाना पीना दे रहे हैं, और दूसरा जब पत्ती को काटोगे तोड़ोगे तो यहाँ से तो फट जाती है, यहाँ से नहीं फटती, रिजिडिटी देता है, रिजिडिटी। चलिए, सो ये हैं veins and veinlets, veins and veinlets.
ये जाइलम फ्लोएम है, यानी provide water, minerals and food, और दूसरा provide rigidity to leaf lamina. Clear हो गया सबको? सुहाना ये मैं बताऊंगी फैबेसी और पैपिलोनासी में क्या डिफरेंस है। पैपिलोनासी बड़ी फैमिली, उस लेग्यूमिनोसी फैमिली, उसकी फैबेसी फैमिली, अपने लेवल पर तो सेम है, ठीक है। चलो फटाफट से आगे बढ़ जाएं अपन। तो हमने लीफ का स्ट्रक्चर देख लिया, स्टिप्यूलेट एक्सस्टिप्यूलेट देख लिया। अब हेडिंग लिखो वेनेशन, मजे आ जाएंगे, लिखो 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 वेनेशन। वेनेशन का सिंपल सा मतलब है स्टूडेंट्स, लीफ के अंदर वेन और वेनलेट्स का अरेंजमेंट, ठीक है। या तो NCERT में मार्क कर लो या लिख लो, arrangement of vein and veinlets in leaf lamina. दो तरह का अरेंजमेंट हो सकता है, एक तो हमने अभी बनाया जाल जैसा, ये जाल जैसा, और bio के अंदर जाल को क्या बोलते हैं, रेटिकुलम, इसे कहेंगे रेटिकुलेट वेनेशन। डाइकॉट्स में ऐसा ही देखने को मिलता है। हमारे Syllabus में केवल एक लिली वाली मोनोकॉट फैमिली है, बाकी सब डाइकॉट है, सब में रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलेगा। सो डाइकॉट एक एक अपवाद है, अपन डिटेल में नहीं जाएंगे। लेकिन अगर आपने गेहूं चावल का इवन बनाना का पत्ता देखा हो, उसमें ऐसा रहता है, बस या तो ऐसा रहता है या ऐसा रहता है, ऐसा पैरेलली अरेंज्ड है, जाल नहीं बन रहा, पैरेलल वेनेशन ये मोनोकॉट्स में देखने को मिलता है। डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। लिली वाली फैमिली में पैरेलल लिखेंगे, बाकी आलू वाली, दाल वाली, ब्रासिकेसी, गोभी वाली, सब में ये लिखेंगे, सरसों वाली, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाएं फटाफट से। वेनेशन हो गया सबका, दिखाऊं NCERT? ये देखो, ये पूरा जाल बन रहा है, पूरा जाल, और इसमें केवल पैरेलल है, पहचानना आना चाहिए, केवल पैरेलल। हो गया, आगे बढ़े, चलिए दिस इज ऑल डन। अब लिखो टाइप्स ऑफ लीव्स, बहुत मजे आएंगे, समझने की चीज आ गई है। लिखिए टाइप्स ऑफ लीव्स, बहुत मजेदार है। टाइप्स ऑफ लीव्स में दो तरह की पत्तियां हैं, समझने का टॉपिक आ गया स्टूडेंट्स, फुल कंसंट्रेशन चाहिए, ठीक है। बहुत बहुत अच्छा पढ़ाते हो ma'am, thank you thank you thank you, love from Siddharth Nagar, thank you Aditi, ठीक है। छह बजे देखो अच्छे से, क्या छह बजे? दो पोस्ट डले हुए हैं, एक दो बजे का टाइम टेबल, एक छह बजे का टाइम टेबल, ठीक है। नाउ देखो समझो, अगर मान लो ऐसी पत्ती है जिसमें कट्स लगे ही नहीं है, या कट्स तो लगे हैं पर वो बीच वाली वेन तक नहीं आ रहे हैं, कुछ भी टच नहीं कर रहे हैं, टच, बीच वाली वेन को ना मिडरिब कहते हैं, जो मेन वेन है इसे मिडरिब कहते हैं, मेन, मेन वेन जो है। तो या तो लैमिना एंटायर है, कट लगा ही नहीं है, या कट लगा है पर मिडरिब तक नहीं पहुँच रहा, तो इसे कहते हैं सिंपल लीफ, सिंपल पत्ती। मतलब या तो लैमिना पूरा का पूरा है एंटायर, या कट्स हैं, इंसिजन्स हैं, बट नॉट रीच मिडरिब, ठीक है। तो सिंपल लीफ। अब एक सिंपल है तो दूसरी हो जाएगी कंपाउंड लीफ। कंपाउंड लीफ में क्या होगा? कंपाउंड लीफ में ये कट्स यहाँ तक पहुँच जाएँगे। जब ये कट्स यहाँ तक पहुँच गए तो ऐसा बन गया, देखो ये बन गई, यानी अब लीफ जो है वो लीफलेट्स में डिवाइड हो गई, इंसिजन्स रीच मिडरिब। अब ये फिर दो तरह का हो सकता है, फिर दो तरह की हो सकती है। बड़ी मजेदार और बड़ी आसान है। देखो मान लो कोई ऐसी पत्ती होती, ये पीटीओल है, ठीक है, ये वेन्स हैं मान लो, और पूरी एक पत्ता था, इसमें कट्स लगे ऐसे ऐसे कट्स लगे ऐसे, तो ये कंपाउंड लीफ बन गई। ऐसा लग रहा है पीटीओल की ये कॉमन टिप है और यहाँ से ऐसे पाँच निकल रही हैं, पाम की तरह, हथेली की तरह, इसे पामेटली कंपाउंड लीफ बोलते हैं, पामेट कंपाउंड लीफ। याद रखने का तरीका बताऊँ, एग्जाम्पल आपको मजे आ जाएँगे। अपन दुकानदार के पास जाते हैं कपड़े खरीदने, तो अपन कपड़ा हाथ में ही तो लेके देखते हैं, पाम में, भैया दिखाओ सिल्क है कॉटन है, सिल्क है कि कॉटन है, सिल्क कॉटन इसका एग्जाम्पल हो गया। टिप्स लिखते जाना, सिल्क कॉटन, पाम में लेके देखते हैं तो हो गया सिल्क कॉटन, ठीक है। चलो अब दूसरा, दूसरे में क्या था, नॉर्मल लीफ थी ऐसी ऐसी नॉर्मल, ठीक है, ये कट्स लग गए, ये कट जैसे कि गुलाब में होता है, नीम में होता है, ऐसा लग रहा है ना जैसे चिड़िया का पर हो, पर, pinnately compound leaf, pinnate compound leaf, pinnate, न न न न न न न न नीम, न न न न न न नीम, याद हो गया। पाम में लेके सिल्क और कॉटन देख रही हूँ और न न न न नीम, ऑल डन, ठीक है। नितिन Botany में मार्क्स कैसे इंप्रूव करो, समझो कंसेप्ट को, समझो, एग्जाम्पल लर्न करो, हो जाएगा, डन, क्लियर है। जितने स्टूडेंट्स अटेंड कर रहे हो एक बार फटाफट से मुझे येस या थम्स अप भेज दो, फिर मैं आगे आ जाती हूँ। So very very important types of leaves खत्म। चलिए ये सब सिखा दिया मैंने आपको। देखो ये कॉमन पॉइंट से अराइज हो रही है सारी, अलग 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 अलग। ये पामेट है, जैसे हथेली पे एक कॉमन पॉइंट से अराइज होती है, और ये एक मेन है और उस पर लगी हुई है। इस केस में जो मेन एक्सेस होती है ना स्टूडेंट्स, इसे रैशेस बोलते हैं, वही मिडरिब ही है ये, इसे रैशेस बोलने लग जाते हैं। This is the midrib.
ठीक है, इस समय पर कोई हिम्मत नहीं हारेगा, कोई डल नहीं होगा, कोई डाउन नहीं होगा। स्ट्रैटेजिकली पढ़ेंगे, 26 अप्रैल तक पूरा कोर्स खत्म करेंगे, 3 फुल टेस्ट देंगे, मोर देन इनफ है। हम लोग ढेर सारे क्वेश्चन सॉल्व करवाते हैं, PYQs करवाते हैं, बस इसको अच्छे से करो, अब करना आपके हाथ में। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेल डन। चलिए, तो लीफ हो गया, लीफ का स्ट्रक्चर हो गया, लीफ में वेनेशन हो गया। अब आइए लीफ अरेंज कैसे है स्टेम पर। So arrangement of leaves on stem और ब्रांच, पढ़ाऊं फाइलोटैक्सी। चलो देखो, लीफ ऐसे अरेंज होगी कि उस पर मैक्सिमम सनलाइट पड़े ताकि बढ़िया फोटोसिंथेसिस हो। एक तो शब्द आना चाहिए और एक उसका एग्जाम्पल आना चाहिए। सो फाइलोटैक्सी रटने की जरूरत ही नहीं है स्टूडेंट्स। फाइलो का मतलब होता है leaf, taxo, taxo, taxonomy, arrangement. So arrangement of leaf on stem और ब्रांच। वेनेशन मतलब वेन्स का अरेंजमेंट जो होगा रेटिकुलेट पैरेलल। फाइलोटैक्सी मतलब स्टेम पर लीव्स कैसे अरेंज, कितना इजी तो है। ठीक है, चलो अब पहला तरीका देखो, नॉर्मली क्या होगा, बनाओ मेरे साथ। ये नोड्स हैं, एक नोड पे एक पत्ती, दूसरे नोड पे दूसरी, ऑल्टरनेट ऑल्टरनेट, एक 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 एक, एक नोड पे एक पत्ती निकल रही है, उल्टा ऑपोजिट, इसे ऑपोजिट नहीं ऑल्टरनेट बोलते हैं, ऑल्टरनेट। पर अगर एक नोड से दो निकली, एक नोड से दो, इधर भी इधर भी, इधर भी इधर भी, एक नोड से दो लीव्स आपस में एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, तो ऑपोजिट फाइलोटैक्सी। और अगर एक नोड से बहुत सारी पत्तियां निकलें, मोर देन टू लीव्स, जैसे ये नोड है, इधर भी पत्ती, इधर भी पत्ती, इधर भी पत्ती, इधर भी पत्ती, पीछे भी पत्ती, पूरा घेरा बन जाए। घेरे के लिए bio में वर्ल वर्ड यूज करते हैं, तो वर्ल्ड। चलो ट्रिक से इनके एग्जाम्पल्स याद कराती हूं आपको, मजे आ जाएंगे। पेड़ पे दो कागा कौए बैठे हैं आमने सामने, कौन बैठे हैं? ऑपोजिट कौन बैठा है? कागा, कागा, कागा। कागा मतलब कैलोट्रोपिस एंड गुआवा। ये तो NCERT में दिया है, वैसे तुलसी भी इसमें ही आ जाती है, तो ऐसा याद रख लो, तुलसी के पेड़ पे आमने सामने ऑपोजिट कागा बैठे हैं। हो गया याद? कागा तो जिंदगी में नहीं भूलोगे। चलो अब वर्ल बताती हूँ। वर मतलब घुमाना, एक पत्थर लिया और यूं घुमा के मारा, पत्थर लिया घुमा के मारा, पत्थर मतलब स्टोन, एल्स्टोनिया, एल्स्टोनिया, तो स्टोन मारा घुमा के एल्स्टोनिया, हो गया याद। चलो अब ऑल्टरनेट का एग्जाम्पल आओ, चलो आपको दिखा देती हूँ। ऑल्टरनेट देखो, एल्स्टोनिया हो गया, कैलोट्रोपिस कागा हो गया, और इसका एग्जाम्पल हो गया बिल्कुल सही एमएससी, यानी mustard, China rose and sunflower. Mustard, China rose and sunflower, MSC, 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 MSC करते हैं ना। तो तुलसी के पेड़ पे दो कागा आमने सामने बैठे हैं, पत्थर घुमा के मारा स्टोन, एल्स्टोनिया वर्ल्ड और एमएससी ऑल्टरनेट। डन, हो गया क्लियर? ठीक है, चलिए now so this is about phyllotaxy, खत्म। ये देखो, ये ऑल्टरनेट है, एक पे एक, देखो एक से एक, एक से एक, एक से एक, यहाँ एक पे दो निकल रही हैं पत्तियां, एक से दो निकल रही हैं, एक से दो निकल रही हैं, और यहाँ एक पे ढेर सारी निकल रही है, right. So whorled, opposite and alternate. Alright, done, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ जाएं। सो फाइलोटैक्सी की ट्रिक मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूं। अब लिखो लीफ के मॉडिफिकेशन। हमने रूट पढ़ा, रूट के फंक्शंस पढ़े, रूट के रीजन्स पढ़े, रूट के रूट सिस्टम के टाइप्स पढ़े और रूट के मॉडिफिकेशंस पढ़े। स्टेम पढ़ा, अंडरग्राउंड स्टेम पढ़ी, सब एरियल स्टेम पढ़ी, एरियल स्टेम मॉडिफिकेशंस पढ़े। लीफ पढ़ी, लीफ का स्ट्रक्चर पढ़ा, लीफ के टाइप्स पढ़े, simple, compound, palmate, pinnate, leaf में वेनेशन पढ़ा, लीफ का अरेंजमेंट यानी फाइलोटैक्सी पढ़ी। अब पढ़ते हैं लीफ के मॉडिफिकेशंस। लीफ का मेन काम होता है फोटोसिंथेसिस, पर यहाँ पत्ती कुछ और काम करेगी, जैसे पत्ती से टेंड्रल बन जाए, टेंड्रल, टेंड्रल स्टेम में भी बना था डियर स्टूडेंट्स, यहीं लिख देती हूँ, स्टेम में भी टेंड्रल बना था, याद है टाइगर वाली ट्रिक पड़ी थी, गार्ड फैमिली वाली, यहां वो नहीं है, लीफ टेंड्रल, पत्ती टेंड्रल बन गई मटर के अंदर। नाउ लीफ कांटा बन गई, लीफ स्पाइन या थॉर्न, स्टेम में भी कांटे बने थे, यहीं लिख देती हूं, स्टेम में भी थॉर्न बना था, बोगनविलिया और सिट्रस में, एक साथ लिख लो फिर भूलोगे नहीं। पत्ती कांटे कांटे कहां बनी थी? कैक्टस में और पंशिया वगैरह में, याद है ना, ऐसे, ताकि सरफेस एरिया कम हो जाए, पानी का लॉस कम हो। So to reduce water loss, to reduce water loss, यहां तो वही क्लाइंबिंग या सपोर्ट के लिए। ओपंशिया, यूफोर्बिया, जहां पे स्टेम बन गई थी फाइलोक्लैड, याद आ रहा है, स्टेम ग्रीन फोटोसिंथेटिक हो गई थी और पत्ती बन गई थी स्पाइन। डन, ठीक है।
नाउ और लीफ फूड भी स्टोर कर रही थी, याद है प्याज लहसुन में जो हम खा रहे हैं, अनियन गार्लिक, उसमें फ्लैशी लीव्स ही हैं जो हम खाते हैं, fleshy leaves edible onion garlic में। तो लीफ खाना नहीं बना रही है, लीफ को खाया जा रहा है, लीफ कांटा बना रही है, रक्षा कर रही है, सरफेस एरिया कम कर रही है, वाटर लॉस कम कर रही है, लीफ क्लाइंबिंग में हेल्प कर रही है। अब लीफ पकड़ने में काम आएगी इंसेक्ट्स को, इंसेक्टिवोरस प्लांट। ये plants फोटोसिंथेसिस तो करेंगे, इनमें नॉर्मल पत्तियां तो होती हैं स्टूडेंट्स, पर इंसेक्ट पकड़ने के लिए पत्ती होती है। पता है कैसे होती है? हम्म, रुको मैं देखती हूँ, एक पेपर निकाल के बताती हूँ आपको। जैसे मान लो ये एक पेपर है, ये एक पत्ती है, ठीक है, ये एक पत्ती है, इसमें पत्ती ऐसे मुड़ जाती है, ठीक है, और ये पत्ती की टिप ढक्कन बना लेती है, ढक्कन, ये घड़ा बन गया, लीफ घड़ा बन गई, घड़ा। इंसेक्ट आएगा, अंदर बंद हो गया, इंसेक्ट को मार दिया जाएगा, नाइट्रोजन की कमी पूरी कर लेते हैं। पिचर प्लांट नेपेंथिस खासियाना, लीफ ने पिचर बना लिया और इसका जो पीटीओल है ना वो ऐसे टेंड्रिल बन जाता है ताकि लीफ ऊपर रह सके, ताकि इस गड़े के अंदर इंसेक्ट ट्रैप हो सके। सो इंसेक्टिवोरस plants में pitcher plant, Nepenthes khasiana, pitcher plant ऐसे बन जाता है, लीफ का घड़ा बन गया और पीटीओल ऐसा हो जाता है, टेंड्रिलर ऐसा ऐसे बन जाता है। इसके अलावा दूसरा Venus fly trap, Venus fly trap, इसमें क्या होता है, पत्ती जो है ना ऐसे फ्लैप्स रहते हैं पत्ती के, बड़े सुंदर सुंदर कलर के ऐसे कोम्ब करते हैं ना कंगा, वैसे इंसेक्ट आया टक करके बंद कर लिया, अंदर निपटा दिया। और एक आता है ब्लैडर वर्ट, ब्लैडर वर्ट, इसमें क्या रहता है, कुछ तो नॉर्मल पत्तियां इन सब में जो फोटोसिंथेसिस कर रही है, ये इंसेक्ट को पकड़ने वाली पत्तियां हैं। इनमें क्या रहता है, ऐसी पत्ती रहती है, इसमें ऐसा ना जैसे जैसे फुटबॉल वगैरह में वाल्व होता है ना, वो खोलते हैं, हवा भर देते हैं, तो जैसे इंसेक्ट आता है ये वाल्व खुलता है, जैसे इंसेक्ट अंदर आ गया वाल्व बंद हो गया, निपट गया, मर गया इंसेक्ट, ठीक है, इंसेक्टिवोरस डन। एक और बचा है जो अभी आपको बताती हूँ, पर पहले इसमें ये दिखा देती हूँ। ये देखो, ये टेंड्रिल हो गया लीफ का, ये स्पाइन हो गए कांटे, और ये खाने वाली लीव्स हो गई। ये आपकी नॉलेज के लिए दिखा रही हूं। ये देखो, ये पिचर प्लांट हो गया, घड़ा बना दिया लीफ की लैमिना ने। ये वीनस फ्लाई ट्रैप, ये देखो ये फ्लाई बैठी, ये खुलेगा, अंदर गई, इसको क्या पता इसके जीवन का आखिरी दिन है, ये निपटा दिया, ठीक है। ये ब्लैडर वर्ट्स है, नॉर्मल ग्रीन पत्तियां भी हैं, पर ऐसी ब्लैडर फुटबॉल जैसी पत्तियां हैं, इंसेक्ट अंदर गया, वाल्व बंद, खत्म कहानी, ठीक है, डन। चलो अब एक और हमें पढ़ना है स्टूडेंट्स, इसे अट्रीकुलेरिया भी बोलते हैं ब्लैडर वर्ट को, है ना, अट्रीकुलेरिया।
एक और पढ़ाती हूं, फाइलोड। अब ये फाइलोड क्या बला है? फाइलोक्लैड जो है यहां पे स्टेम खाना बनाती है फोटोसिंथेटिक। फाइलोड में क्या होता है समझो, कुछ पेड़ों में पत्तियां छोटी छोटी और शॉर्ट लिव्ड होती हैं। तो जैसे मान लो ये पत्ती तो मर गई बेचारी, अब खाना कौन बनाएगा? तो पीटियोल जो डंडी है वो ऐसे फूल जाती है और वो खाना बनाती है, यानी पीटियोल फोटोसिंथेटिक हो गया। और पीटियोल क्योंकि लीफ का पार्ट है इसीलिए इसे लीफ मॉडिफिकेशन में मान रहे हैं। पीटियोल ग्रीन फोटोसिंथेटिक हो जाता है क्योंकि लीव्स शॉर्ट लिव्ड है जो लैमिना है। एग्जाम्पल याद कराऊं आपको, मजे आ जाएंगे। इसका एग्जाम्पल लिख लेना, Tricks भाई ये Tricks लिख लिया करो। ऑस्ट्रेलिया में एक लड़की है जिसे खूब पीटा उसके मम्मी पापा ने, तो बेचारी अकेली बैठी हुई है, तो पीटा मतलब पीटियोल, ऑस्ट्रेलिया में मतलब ऑस्ट्रेलियन, अकेली बैठी है यानी ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलियन अकेसिया, बबूल का पेड़ है ये, अकेली अकेसिया, अकेली अकेसिया, ऑस्ट्रेलियन अकेसिया, ऑस्ट्रेलिया में एक लड़की अकेली बैठी है, पीटा, क्यों पीटा? उसने खाना बना दिया सब उल्टा सीधा, वेजिटेरियन बनाना था नॉन वेजिटेरियन बनानी है, फोटोसिंथेसिस। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, यस, प्लांट किंगडम में भी पढ़ा इंसेक्टिवोरस। चलो done. So this is all about leaf. तो हमने पढ़ लिया stem, root, leaf, phyllotaxy, venation. ये वर्ड अलग से लिख लो कहीं पे, वेनेशन और फाइलोटैक्सी दो टर्म आए। वेनेशन मतलब वेन्स का अरेंजमेंट लीफ में, और फाइलोटैक्सी मतलब लीफ का अरेंजमेंट स्टेम या ब्रांच पे। ठीक है, बहुत बढ़िया अल्ताफ, अब स्पैमिंग मत करो, आग लगा दी। ठीक है, चलिए आइए अब लिखते हैं फ्लावर। पहले लिखो इनफ्लोरेसेंस, लिखो इनफ्लोरेसेंस, लिखो लिखो। मैं पानी पी लेती हूँ, आप लोग भी पानी पी लीजिए चाहे तो। पंचाल अभी तो पढ़ाया, लीफ की डंडी को पीटीओल बोलते हैं। सबको क्लियर है? मजे आ रहे हैं? ठीक है, हाँ भाग के नहीं जाना, अभी तो बहुत मजे आएंगे। प्लासेंटेशन, एस्टिवेशन, कोहेजन, आहा आनंद आ जाएगा। चलो अब इनफ्लोरेसेंस का सिंपल सा मतलब होता है फूलों का गुलदस्ता। एक ब्रांच पे जब सारे फूल लगे हैं खूब सारे, तो उसे इनफ्लोरेसेंस कहेंगे। मार्क कर सकते हो आप इनफ्लोरेसेंस का मतलब arrangement of flower on floral axil, arrangement of flower on floral axil यानी फूलों का गुलदस्ता। भी कैसे बनता है, चलो आओ एक ट्रिक से भी याद कराऊंगी। देखो होना क्या था, ऐसा होना था, नोड थे, बीच बीच में इंटरनोड थे और यहां पत्तियां लग रही थी, यही हो रहा था। मान लो मैं इसे पिचका दूं, ये पिचका दिया, नोड पास पास आ गए, इंटरनोड छोटे छोटे हो गए और पत्तियाँ मॉडिफाइड बन रही हैं। कोई पत्ती ऐसी बन गई तो सेपल बन गई, ऐसी बन गई तो पेटल बन गई, ऐसा बन गया तो स्टेमन बन गया, ऐसी बन गई तो कार्पल बन गई, बस ये फूल बन गया। तो फूल कब बनता है? जब इंटरनोड लंबे ना हो, एक्सिस पिचक जाए, शॉर्ट हो जाए। और ये सब कब होगा? जब शूट अपाइकल मेरिस्टेम थी ये, इसे बनाना तो शूट था, आगे लंबा होना था, पर ये फ्लोरल मेरिस्टेम में चेंज हो गई, फूल बनाने वाली मेरिस्टेम बन गई। ये सब हार्मोनल होता है। इज इट क्लियर? ठीक है, ठीक है, इज इट क्लियर? हम्म, आग पे पानी डालो। <laughs> अब बस, अब तुम ना आग डालोगे ना पानी डालोगे, चुपचाप पढ़ोगे अल्ताफ, ठीक है। हाँ ये मेरा स्टूडेंट है, बिल्कुल इसने मुझसे पढ़ा हुआ है, ठीक है। चलिए अब शूट अपाइकल मेरिस्टेम, आप इस ट्रिक से याद रख सकते हो। सैम ने एफएम ऑल इंडिया सुना, सैम ने यानी शूट अपाइकल मेरिस्टेम कन्वर्ट होती है एफएम फ्लोरल मेरिस्टेम में, एक्सिस छोटी हो जाएगी, इंटरनोड लंबे नहीं होंगे, तब जाकर स्टेम में एक फूल बनता है। अब फूल दो तरह का हो सकता है, लिखिए फ्लावर, या तो फ्लावर अकेला हो, अकेला सॉलिटरी, या फ्लावर गुलदस्ता बनाए यानी इनफ्लोरेसेंस। इनफ्लोरेसेंस दो तरह का होगा, बहुत आसान तरह से पढ़ा रही हूँ आप समझो। मान लो कि ये एक कोई भी स्टेम है, ठीक है, यहाँ पर पहला फूल इधर लगा, दूसरा फूल इधर लगा, तीसरा फूल इधर लगा, टिप पे फूल नहीं लग रहा कभी, टिप पे तो शूट अपाइकल मेरिस्टेम है जो इसे लंबा करती जाएगी, रेस की तरह दौड़ता जाएगा, कभी टिप पर फूल नहीं लगेगा, रेस की तरह दौड़ता जाएगा। तो रेसमोस इनफ्लोरेसेंस, रेसमोस, रेसमोस में सबसे पुराने फूल जो हैं ओल्डेस्ट, वो बेस पर मिलेंगे, और सबसे नए फूल जो हैं वो टिप पर मिलेंगे, youngest at apex, towards apex. Tip पे कभी फूल नहीं लगेगा, फ्लोरल मेरिस्टेम में कभी कन्वर्ट नहीं होगी टिप वाली मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। ये भी देखो ए शेप का लग रहा है ना, इसे एक्रोपीटल, पत्तियाँ भी तो ऐसी सिखाई थी, पुरानी वाली नीचे और नई वाली ऊपर, सेम वैसी ही तो कहानी चल रही है। यानी इसमें भी एक्रोपीटल अरेंजमेंट है, एक्रोपीटल अरेंजमेंट, और टिप पे कभी फूल नहीं लगता, इसीलिए टिप दौड़ती जाती है रेस की तरह। Tip never terminates into a flower, apex never terminates into a flower. दूसरा इसका उल्टा हो जाएगा, टिप पे फूल लग गया, ये लो पहला फूल तो यहीं बन गया, अगला फूल यहाँ बना, अगला फूल फिर यहाँ बना, उल्टा हो रहा है। यहाँ पे ये ओल्डेस्ट है, बेसीपीटल, एक याद कर लोगे ना दूसरा रट जाएगा। और tip terminates in flower. Example बड़ा, नाम बड़ा आसान है, शांत, टिप पे फूल लग गया शांत, साइम यानी साइमोज। तो दो तरह के इन्फ्लोरेसेंस हो गया, रेस की तरह दौड़ते जा रहे हैं, नए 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 फूल ऊपर आते जा रहे हैं तो रेसमोस, और ऊपर शांति हो गई है तो cymose. Is it clear everybody? ठीक है आदिति, एंजाइटी कम होने का एक तरीका है four by four technique, meditation करो, और दूसरा प्लानर बना के पढ़ाई करो। जब पढ़ाई करोगे तो अपने आप एंजाइटी कम होगी। चलिए, नेगेटिव थॉट्स आना नॉर्मल है स्टूडेंट्स, पर उस समय पढ़ने पे ज्यादा फोकस करना है और please four by four technique करना शुरू करिए, मेडिटेशन करना शुरू करिए। चलो, सो ये देखो NCERT में डायग्राम बना हुआ है, ये रेसमोस का है और ये साइमोस का, कहाँ गया, ये साइमोस का। देखो टिप पे फूल लग गया, अब अगला फूल यहाँ लग रहा है, फिर इसकी भी टिप पे फूल लग गया, अगले फूल यहाँ लग रहे हैं, टिप पे हमेशा फूल लगता जाता है। चलो अब आइए लिखिए फ्लावर, लिखो फ्लावर। अब ये मैं डिटेल में पढ़ाऊंगी sexual reproduction in flowering plants में स्टूडेंट्स। फ्लावर आप सबको पता है रिप्रोडक्शन यूनिट है, इसी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। एक फ्लावर के अंदर चार घेरे होते हैं, आप सबको मालूम है, चार तरह के घेरे हैं, calyx, sepals, corolla, petals, androecium male part है स्टेमन, और गाइनोइशियम फीमेल पार्ट है कार्पल। इतना सबको क्लियर होगा, मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ाऊंगी। नाउ फ्लावर की डंडी को बोलते हैं स्टॉक, पेंसिल जैसी है तो पेडिसल। फिर इसका फूला हुआ पार्ट जो है, फूला हुआ थाली जैसा थैलेमस, इसी पे सारे रिसीव होंगे तो रिसेप्टेकल। डंडी को बोलते हैं स्टॉक, पेडिसल, पेंसिल जैसा। फूला हुआ स्वोलन पार्ट जो है वो थैलेमस है। और ये स्टेम है जो फूल बना रही है पिचक के, स्टेम है तो इस पे नोड्स होंगे और नोड से इसके ये अलग-अलग तरह की पत्तियां निकलेंगी, ये निकलेंगी, ये इन्हें बोलेंगे सेपल्स, और सेपल के घेरे को बोलेंगे कैलिक्स। यहाँ एक एक को बोलेंगे पेटल, पंखुड़ी अलग-अलग कलर्स की होंगी, पूरे घेरे को बोलेंगे कोरोला। इतना तो सबको आता होगा ना, ये सब क्लियर होगा। ये है stamen, men men men, stamen, सबको मिलाकर बोलेंगे एंड्रोइशियम। और ये है, लड़कियां कार चलाती हैं तो बड़ी खतरनाक है, लड़की कार चलाए या पिस्तौल चलाए एक ही बात है, तो कार्पल या पिस्टल, सबको मिला के बोलेंगे फीमेल यानी गाइनोइशियम।
सेपल का कलर कैसा होता है स्टूडेंट, जल्दी से बताओ। डार्क ग्रीन। क्या काम होता है इनका? जब ये फूल कली था तो उसकी रक्षा करना, protect flower in bud stage. जब ये कली होता है, गुलाब में देखा है वो हरा हरा, जब कली रहता है वो पत्तियां नहीं है, वो सेपल है। जब गुलाब खिलता है तो वो हट, फिर वो साइड में आ जाती है। पेटल होती हैं ब्राइटली कलर्ड, अलग अलग कलर्स की, लाल गुलाब, पीला गुलाब, इन पेटल्स के कारण ही है। और इसका काम होता है अट्रैक्ट करना इंसेक्ट्स पॉलिनेशन के लिए। ठीक है, इतना सबको क्लियर है? डन। चलो, हाँ, बहुत रिस्की है गर्ल्स की ड्राइविंग, सब जरूरी नहीं, मेजर बात कर रहे हैं। चलो, स्टेमन के दो हिस्से होते हैं। ये स्टेमन है जैसे, तो स्टेमन में ये है फिलामेंट, ठीक है, ये स्टेराइल पार्ट है, ये थैलेमस से जुड़ा रहता है, यानी इसमें कोई मेल गैमीट नहीं बनेगा। गैमीट बनाने का काम इसका होगा एंथर का। एंथर सबको आइडिया होगा, एंथर में दो लोब्स हैं, बाइलोब्ड, क्लियर है सबको? और हर एंथर में चार थैले होते हैं, पोलन सैक या माइक्रोस्पोरेंजिया। मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में डिटेल में पढ़ाऊंगी। यानी ये हो गया टेट्रास्पोरेंजिएट, चार स्पोरेंजिया है जिनमें spore, pollen grain, male gamete सब सिखाऊंगी, वो सब कुछ बनेगा। ठीक है, डन। नाउ कार्पल के तीन हिस्से होते हैं, ovary, style and stigma. Ovary base part है फूला हुआ, स्टाइल जो कनेक्ट करेगा ओवरी को स्टिग्मा से, इसी स्टिग्मा पे पोलन आके लैंड करता है, सबको आइडिया होगा, यानी ये पोलन का लैंडिंग प्लेटफॉर्म है, पोलन, पोलन लैंडिंग। और ओवरी के अंदर मिलता है ओव्यूल। ओवरी भविष्य में फूल फल बनाएगी और ओव्यूल सीड बनाएगा। इतना सबको क्लियर है? ठीक है, दो पार्ट मानते हैं स्टेमन के, फिलामेंट और एंथर। कनेक्टिव तो बीच में कनेक्ट करता है। इज इट क्लियर एवरीबॉडी? ठीक है, आगे बढ़ जाऊं मैं? चलो अब आइए मजेदार आते हैं, कैलिक्स कोरोला। अब ध्यान से समझो, कुछ पेड़ों में सेपल और पेटल अलग-अलग नहीं होती, जैसे लिली फैमिली में सेपल और पेटल की जगह एक ही यूनिट होती है जिसे टेपल बोलते हैं। तो अब यहाँ पे कैलिक्स और कोरोला अलग-अलग नहीं है, उसकी जगह एक ही घेरा है जिसे पेरियांथ कहते हैं। कैलिक्स कोरोला डिस्टिंक्ट नहीं है, अलग-अलग नहीं है। लिखिए प्लीज, लिली फैमिली लिखो, lily. Calyx and corolla not distinct, लिखिए प्लीज, नॉट डिस्टिंक्ट प्लीज।
हर्षाली, बाकी तो मैं सब कुछ बड़ा बड़ा लिख रही थी, खाली फूल में छोटा छोटा लिखा क्योंकि आपको ये सब आता है और मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ाऊंगी, ठीक है, ठीक है ना। चलो, इस घेरे को बोलते हैं पेरियांथ और इसकी यूनिट होती है टेपल। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे Syllabus में है लिली फैमिली। डन, सबको क्लियर है? एक बार मुझे यस या थम्स अप भेज दीजिएगा। चलो अब ब्रैक्ट में समझा चुकी हूं आपको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक लिखिए, सिमेट्री ऑफ द फ्लावर। अब यहां से एग्जाम्पल्स बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलो देखो, जानवरों में भी तीन तरह की सिमेट्री आपको एनिमल किंगडम में मैम ने पढ़ाई होगी। अगर मान लो कोई ऐसा है, कैसे भी कट करोगे टू इक्वल हाफ्स मिलेंगे, तो इसे हम जानवरों में रेडियल सिमेट्री कहते हैं। इसी को Botany में एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री कहते हैं। एक्टिनोमॉर्फिक मतलब two equal halves can be obtained by any plane passing through the center. Now, फिर आपको पढ़ाई होगी, अगर एक ही प्लेन में कट करने पे टू इक्वल हाफ्स मिले, जैसे हमारी बॉडी में भी ऐसे कट करोगे तो ही टू इक्वल हाफ्स मिलेंगे, ऐसे कट करोगे तो बराबर के दो हिस्से नहीं मिलेंगे। इसे हम Zoology में बायलेटरल कहते हैं, Botany में इसे जाइगोमॉर्फिक कहते हैं, पेड़ों के लिए जाइगोमॉर्फिक, ठीक है। तो एक्टिनोमॉर्फिक रेडियल के बराबर है, जाइगोमॉर्फिक बायलेटरल के बराबर है। और तीसरी वहां भी पड़ी होगी एसिमेट्रिक, कैसे भी कट करोगे टू इक्वल हाफ्स नहीं मिलेंगे, can't be divided, cannot be divided into two equal halves, कैसे भी कर लो नहीं मिलेंगे। पॉरीफेरा में पढ़ाया होगा, है ना। चल अब एग्जाम्पल्स याद कराती हूं। इसके एग्जाम्पल्स हैं मैकडी, मैकडी, मैकडोनल्ड्स, एम से है मस्टर्ड, सी से है चाइना रोज और चिली। उनके फूल में ऐसे ही होता है, आप कट करोगे, किसी भी कट करो टू इक्वल हाफ्स मिलेंगे। और डी से है दतूरा, याद रह जाएगा। McD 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 से कुछ भी मंगाओ, मैकडी से बर्गर मंगाओ, मैकडी से मैक पफ मंगाओ, मैकडी से उसकी वो सॉफ्टी मंगाओ, मैकडी से आ, आ, क्या मंगाते, पनीर रैप मंगाओ, कुछ भी मंगाओ, हर प्लेन में कट करने पे टू इक्वल हाफ्स मैकडी। ना जाइगोमॉर्फिक की एसिमेट्रिक की टिक बताती हूँ, कैनॉट बी कट, कैनॉट तो ये बन गया कन्ना, देखा कितना आसान है, कन्ना, कैनॉट कन्ना, कैनॉट कन्ना। अब जाइगोमॉर्फिक में दाल वाली फैमिली आएगी, दाल वाली, ठीक है। सो पी बीन्स, पी बीन्स, ठीक है। दाल वाली फैमिली में क्या होता है मैं पढ़ाऊंगी। एक पंखुड़ी ऐसे पीछे रहती है, दो पंखुड़ियां पेटल साइड में रहती हैं और दो पंखुड़ी आगे रहती है और ये ज्वाइन हो जाती है। इसे बोलते हैं स्टैंडर्ड। ये पोस्टीरियर है, पोस्टीरियर एक रहती है, ये ये साइड में है पंख की तरह विंग्स, और ये फ्रंट में है कील, ये फ्यूज रहते हैं। अगर ऐसा फूल है तो केवल ऐसे कट करने पे ही टू इक्वल हाफ्स इसके मिलते हैं। क्लियर हो गया? ठीक है। इसके अलावा गुलमोहर और केसिया, केसिया इसे देखो कैसे याद रखोगे। पी बीन तो याद रह ही जाता है, दाल वाली फैमिली है तो। गुलमोहर फ्रॉम कश्मीर, गुलमोहर फ्रॉम कश्मीर, कैसिया, कश्मीर, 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 कैसिया, और स्टाइल मार के कश्मीर, कैसिया, वहां पे हम मटर और बीन्स खा रहे हैं। तो मैगडी से कुछ भी मंगा लो, एक्टिनोमॉर्फिक, कैनॉट से कन्ना बन गया, और गुलमोहर कैसिया पी बीन्स खा रहे हैं। डन, आगे बढ़ जाओ फटाफट से, चल। So this is all about symmetry my dear students. ये आपके आइडिया के लिए देखो कैसे भी कट करोगे टू इक्वल हाफ्स मिल जाएंगे। ये चाइना रोज का गुड़हल का फूल लगाया है मैंने, ये देखिएगा, ये मटर, ये देखो, केवल ऐसे कट करने पे टू इक्वल हाफ्स मिलेंगे, साइगोमॉर्फिक। ये आपके आईडी के लिए दिखाने के लिए, कन्ना, कैनॉट कन्ना, कैनॉट कन्ना। चल डन। चलिए अब एक और चीज लिखते हैं स्टूडेंट्स, फ्लावर लिखो फिर से। तीन तरह के फूल हैं एक और अलग बेसिस पर। आधार ये है कि ओवरी एक तरफ यानी गाइनोइशियम, दूसरी तरफ कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोइशियम, इनकी आपस में पोजीशन क्या है, चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहले ध्यान से समझो, अगर मान लो कि ओवरी सबसे ऊपर है, सबसे ऊपर है, बाकी सब नीचे से निकल रहे हैं, नीचे से ऐसे, ओवरी सबसे ऊपर है तो क्या कहेंगे, ओवरी है सुपीरियर, सुपीरियर ओवरी। लेकिन फूल क्या कहलाएगा, ध्यान से समझना, बहुत क्वेश्चन आता है, हर साल आता ही ऐसा, समझ लो, समझो। फूल ये कहलाएगा कि गायनी पार्ट के नीचे सब हैं, गायनी के हाइपो सब हैं, यानी हाइपोगाइनस फ्लावर, हाइपोगाइनस फ्लावर। ठीक है, अब इसको उल्टा कर देते हैं। अगर मान लो ये सबसे नीचे है और बाकी सब ऊपर है, सब ऊपर है, इसके ऊपर है, तो ओवरी हो गई इंफीरियर, सबसे नीचे इंफीरियर ओवरी। और हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि फूल में ओवरी के ऊपर सब हैं, गायनी पार्ट के ऊपर सब हैं, यानी एपीगाइनस फ्लावर।
और तीसरी सिचुएशन जहां बराबर होगी, half inferior half superior ovary, यानी सेम लेवल पर है ऑलमोस्ट, पेरीगाइनस उसी लेवल पर, पेरी पेरीफेरी में पेरीगाइनस फ्लावर। तो ध्यान रखना, सुपीरियर ओवरी हाइपोगाइनस, इंफीरियर उल्टा चल रहा है एपीगाइनस, और हाफ इंफीरियर पेरी। अभी इंफीरियर कैसे हो गई होगी, देखो समझो ना, मान लो ये थैलेमस ऐसे ग्रो कर जाए, ये थैलेमस ग्रो कर गया ये, तो ओवरी थैलेमस से ही तो निकल रहे हैं ये सब, तो ये सब ऊपर हो गए और बेचारी ओवरी नीचे हो। तो जहां भी थैलेमस वाले फॉल्स फ्रूट होते हैं ना, वहां पे भी यही होता है। क्लियर हो गया सबको? चलो आओ इसकी Tricks बताते हैं। अभी तो कंफ्यूजन नहीं है पांचाल, क्लियर हो गया? चलो अब इसकी Tricks याद कराती हूं आपको, आ जाओ मेरे साथ। ये देखो, ये देखो, ओवरी सबसे ऊपर है, देखो डायग्राम पहचानने को भी आता है, बाकी सब नीचे से निकल रहे हैं। सुपीरियर ओवरी हाइपोगाइनस। यहां देखो ओवरी इधर थी, ये थैलेमस ग्रो कर गया, तो सेपल पेटल स्टेमन ऊपर चला गया, this is inferior ovary epigynous. और ये दोनों सिचुएशंस ऑलमोस्ट सेम सेम, आधा आधा ऐसे मान लेते हैं, तो ये पेरीगाइनस है। चलो आओ एग्जाम्पल्स फटाफट मेरे साथ लर्न करो। देखो या तो ट्रिक से याद कर लो, hey man China has मस्त ब्रिंजल। मैं कैसे याद करती हूँ बताती हूँ। इसमें सुपीरियर ओवरी है ना, सारे सुपीरियर लगा लो। फलों का राजा आम, चाइना रोज गुलाब फूलों का राजा, तेलों का राजा सरसों, सबके घर में सरसों सालों से चल रहा है, और बैंगन के तो सर पे ही ताज है, सब्जियों का राजा बैंगन, सब्जी का राजा, फल का राजा, तेल का राजा और फूलों का राजा। हो गया, स्क्रीनशॉट ले लेना भाई। चलिए अब पेरीगाइनस की ट्रिक, डायरेक्ट क्वेश्चन है, सब PYQs हैं जो पढ़ा रही हूं क्लास में। एक प्लम्बर है, उसे परी से प्यार हो गया, एक लड़की जिसका नाम परी है, वो उसको रोज आड़ू देता है, पीच, उसको पीच पसंद है भाई, जिसको पीच पसंद है उसको पीच देंगे। सो प्लम्बर यानी प्लम, परी को यानी पेरीगाइनस, रोज यानी रोज पीच देता है। सो प्लम्बर परी को रोज पीच देता है, ये हो गई पेरीगाइनस। ठीक है, आगे बढ़ जाए। चलिए अब एपीगाइनस का याद रखने का तरीका, राजेश खन्ना है, राजेश खन्ना मालूम है सुपरस्टार सेवेंटीज का, वो कैसे बोलता था, किसी का ईसीजी सही आ गया तो ईसीजी सही है रे, ईसीजी सही है रे, ईसीजी यानी खीरा अमरूद सही है रे, सही मतलब सनफ्लावर, सनफ्लावर में भी कुछ तो ऐसे वाले फूल होते हैं ये पीले पीले, वो नहीं, ये जो है ये पंखुड़ियां नहीं होती सनफ्लावर की, ये रेज की तरह रे फ्लॉरेट्स हैं। ये सारे के सारे एपीगाइनस यानी इंफीरियर ओवरीज है। डन, ठीक है, आगे बढ़ जाऊं। <laughs> चलो ऑल राइट, स्क्रीनशॉट्स वगैरह लेते रहना भाई। चलिए कैलिक्स की बात हम कर चुके हैं।
अब आ जाओ आगे, आ जाओ आ जाओ फटाफट फटाफट फटाफट। मजे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? चलिए बहुत मजेदार होने वाला है अभी ये चैप्टर में प्लासेंटेशन वगैरह इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ा रही हूँ। मान के चलो तीन से चार क्वेश्चंस आज की क्लास से आने ही आने हैं, सब यहीं से आएंगे। तो एपीगाइनस, पेरीगाइनस, हाइपोगाइनस सबको क्लियर है? एक बार मुझे यस भेज दो। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और सिमेट्री सबको याद हो गई, एक्टिनोमॉर्फिक, जाइगोमॉर्फिक और एसिमेट्रिकल। कैनॉट मतलब कन्ना, ठीक है, हाँ बिल्कुल। चलिए अब देखो, कैलिक्स जो है वो दो तरह का हो सकता है। अगर सारी सेपल, मान लो दस सेपल्स हैं और दसों फ्यूज्ड हैं, फ्यूज के लिए शादी मतलब गैमो यूज करते हैं तो गैमोसेपलस। और अगर सब अलग अलग है, अलग अलग बहुत सारी अलग अलग हैं तो पॉलीसेपेलस। सेम ऐसे ही कोरोला के लिए भी यूज करते हैं। मान लो पचास पंखुड़ियां हैं या दस पंखुड़ी है और सारी फ्यूज हैं तो गैमोपेटलस, और सारी अलग अलग हैं, फ्यूज नहीं हुई है तो पॉलीपेटेलस। पेटेलस मतलब पेटल, तो यहां तो अलग अलग हैं यानी free carpel, I mean free sepal free petal है, और यहाँ पे फ्यूज्ड सेपल फ्यूज्ड पेटल है। ठीक है, इतना क्लियर हो गया सबको? डन। पीडीएफ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आ जाएगा, बायोलॉजी नोट्स करके गूगल ड्राइव लिंक आ जाएगा, ठीक है ना। चलो अब डन। चलो तो ये सब पढ़ा दिया आपको। अब एस्टिवेशन समझो क्या होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझो। जब एक फूल कली के रूप में था तो सेपल थी और अंदर पेटल बंद थी। ये सेपल आपस में कैसे अरेंज्ड है, क्या एक दूसरे को टच कर रही हैं या ओवरलैप? देखो ये टच होता है, ये ओवरलैपिंग होती है, ये ओवरलैपिंग होती है, क्या कर रहे हैं, इसे एस्टिवेशन कहते हैं। या पेटल आपस में कैसे हैं, आपस में सेपल और पेटल का रिश्ता नहीं, सेपल का दूसरी सेपल से रिश्ता, पेटल का दूसरी पेटल से रिश्ता। ये बड स्टेज में दिखता है क्योंकि एक बार खुल जाता है फूल फिर अच्छे से दिखाई नहीं देता। सो अरेंजमेंट ऑफ सेपल या पेटल बड के अंदर विद रिस्पेक्ट टू सेम घेरे के दूसरे मेंबर, यानी सेपल का सेपल के साथ या पेटल का पेटल के साथ क्या रिश्ता होता है। ठीक है, इसे NCERT में मार्क करो परिभाषा को जल्दी से, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज पढ़ाने वाली हूं आपको। ठीक है आदित्य, पढ़ो तो सही, कंप्लेन नहीं करनी बेटा इतनी, आप पढ़ो उन चीजों को। जब एक बार लर्न करोगे, दो बार लर्न करोगे, Tricks इतना काम आती है। मैं आज तक कोई क्वेश्चन सॉल्व करती हूँ ना, ट्रिक से करती हूँ, पर फर्क क्या पड़ता है, मैं इतनी फास्ट ट्रिक मेरे दिमाग में प्रोसेस हो जाती है क्योंकि मैंने बार बार उससे लर्न और रिवाइज किया है कि जिससे पहले सामने वाला स्टूडेंट समझ पाए कि मैडम कुछ सोच रही है मैं आंसर निकाल, मैडम कुछ सोच रही है मैं आंसर निकाल देती हूँ। तो आप करो तो सही, अब हर चीज में अपन कंप्लेन करेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा। ठीक है <laughs> थैंक यू निशु, मजा आया आपको राजेश खन्ना की मिमिक्री में। चलो पढ़े एस्टिवेशन, आ जाओ। एस्टिवेशन चार तरह का एस्टिवेशन हम पढ़ने वाले हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये सब फेवरेट टॉपिक्स हैं, फेवरेट टॉपिक्स हैं। सिमेट्री फेवरेट टॉपिक है, एस्टिवेशन फेवरेट टॉपिक है, वेनेशन, फाइलोटैक्सी, अभी वो हाइपोगाइनस एपीगाइनस फेवरेट फेवरेट है। या तो कंसेप्ट पे क्वेश्चन आता है या एग्जाम्पल पे। देखो पहला तरीका, मान लो ये एक सेपल है, ये दूसरी सेपल है, ये तीसरी सेपल है, ये चौथी सेपल है, बस टच कर रही है, टच, ओवरलैप नहीं कर रही हैं। इसे बोलते हैं valvate aestivation. Valvate, just touch, just touch, no overlap, no overlap. इसकी ट्रिक बताती हूं। काला वेलवेट, काला वेलवेट यानी वेलवेट एस्टिवेशन देखने को मिलता है, काला यानी कैलोट्रॉपिस में। जिंदगी में नहीं भूलोगे काला वेलवेट, काला वेलवेट, काला वेलवेट। ना दूसरा, यहां पे ओवरलैपिंग हो जाएगी, ओवरलैपिंग जैसे ऐसे, एक, फिर दो, फिर तीन, फिर ये चार, ऐसे। सपोज, रुको ये करेक्ट करती हूं, ये ऐसे था, देखो अन, बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर, और ये बाहर है तो ये अंदर, ऐसे ऐसे हो गई, ऐसे ट्विस्ट हो रही है ये, इसे बोलते हैं ट्विस्टेड एस्टिवेशन, ट्विस्टेड, ठीक है। सो यहां पर ट्विस्टिंग हो रही है, ट्विस्टिंग। एक बार वापस बना देती हूं मैं, जैसे ये, ये, ये बाहर अंदर, अब ये बाहर आनी चाहिए ऐसे, ये अंदर, ये बाहर आनी चाहिए ऐसे, ठीक है, और ये बाहर है तो ये अंदर आनी चाहिए, ये ऐसे, ये देखो ये बन गया, अंदर बाहर मार्जिन, अंदर बाहर मार्जिन, अंदर बाहर मार्जिन, अंदर बाहर मार्जिन, मुड़ गई, ट्विस्टेड। ट्रिक बताऊं, मजे आ जाएंगे आपको। यानी यहां पे ओवरलैपिंग है इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन, एक अंदर एक बाहर, अंदर बाहर, अंदर बाहर, अंदर बाहर, अंदर बाहर। इसकी ट्रिक है, चाइना की जो लेडीज की फिंगर है ना, कॉटन जैसी सॉफ्ट है तो ट्विस्ट हो जाती हैं, तो चाइना मतलब चाइना रोज, चाइना की जो लेडी फिंगर है <laughs> यानी लेडीज की फिंगर यानी भिंडी, लेडीज फिंगर, उसके फूल में ऐसे ही होता है, और वो कॉटन जैसी सॉफ्ट है तो कॉटन में ऐसे ही होता है, ट्विस्ट हो जाती है। चाइना की लेडीज की फिंगर कॉटन जैसी ट्विस्ट हो जाती है, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल आ सकते हैं 600 प्लस। आपकी मेहनत है, आप कितनी ईमानदारी से इस पूरी सीरीज को लर्न कर लेते हो समझ के। चलिए अब तीसरा, जो अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया था दाल वाली फैमिली में, ऐसे था ना, एक पोस्टीरियर, दो लेटरल, दो साइड आगे और जुड़ी हुई। अभी हमने ये जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री में पढ़ा था, इसे बोलते हैं वैक्सिलरी एस्टिवेशन, वैक्सिलरी एस्टिवेशन। और ये दाल वाली फैमिली में मिलता है बीपी, यानी बीन्स एंड पी में बीपी। नाउ फोर्थ, यहां भी ओवरलैप होंगे क्योंकि कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं, एक पंखुड़ी पूरी अंदर होती है, एक पूरी बाहर होती है, और बाकी बाहर अंदर, बाहर अंदर। ठीक है, एक पूरी बाहर एक पूरी अंदर। यहां ऐसा नहीं था अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर, यानी यहां पे भी ओवरलैपिंग है, but not in particular direction, not in particular direction. इसे बोलते हैं इम्ब्रिकेट, इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन। इसकी ट्रिक बताऊं, I am Guka, I am Guka, I am Guka, गुलमोहर और केसिया, या I am Gulmohar from Kashmir, वो भी याद रख सकते हो, गुका। हमने जाइगोमॉर्फिक में ये सारे पढ़े थे, ये दोनों, ये चारों एग्जाम्पल जाइगोमॉर्फिक में एक साथ पढ़े थे, मैं लिख देती हूं जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री में। यहां इन दोनों में पेटल सेपल का अरेंजमेंट अलग अलग हो गया। ठीक है, ठीक है, हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको ट्रिक से नहीं याद रखना तो आप खुद से लर्न कर लो, कोई बात नहीं है, आपको लर्न करना है। जो हेल्प करे वो ट्रिक यूज कर लो, सारी हेल्प करे सारी यूज करो, कोई भी हेल्प नहीं करे आपको लगता है मैं डायरेक्ट लर्न कर सकता हूं तो डायरेक्ट लर्न करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है ममता, आप रामानुजन में कौन से बैच में पढ़ाते हैं? रामानुजन में मैं rapid revision course RRC offline Kota उसमें पढ़ाती हूँ। ठीक है, thank you Kumkum, thank you. कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई जरूरी थोड़ी है कि ट्रिक से ही याद करोगे तो ही नंबर आएंगे, अपने को तो याद करना है, जो हेल्प कर जाए जैसे करना है। ठीक है, चलिए आइए। So this is about aestivation, very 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 important topic. इसके कंसेप्ट पे भी क्वेश्चन आते हैं और एग्जाम्पल्स पे भी। ये देखो जस्ट टच, ये देखो in out in out in out in out in out, twisted, पूरी इन है दोनों मार्जिन, दोनों मार्जिन आउट है, और बाकी देखो out in out in in out, उल्टे सीधे डायरेक्शन में है। ये देखो एक पोस्टीरियर, दो लेटरल, दो एंटीरियर, वो वाली फ्यूज्ड। डन हो गया। ठीक है, एक पूरी अंदर एक पूरी बाहर, मतलब ओवरलैपिंग है पर कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं, in out in out in out in out, ऐसा कुछ नहीं है। चलिए, so this is about aestivation. अब आ जाओ स्टेमन पे।
स्टेमन में ये सब कुछ हम पढ़ चुके हैं। एक लाइन NCERT की है, लिखो, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कहीं नहीं लिखी। स्टेराइल स्टेमन, ऐसा स्टेमन जो पोलन ग्रेन नहीं बना सकता उसे स्टेमिनोड कहते हैं। नोट करो, नोट करो, sterile stamen is called staminode students, mark करिए एवरीबॉडी, ठीक है। आपस में मत चैटिंग करो, ये छोटे सिंह और प्रदीप, नहीं ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा, पढ़ाई करनी है, क्लास की तरह लाइव करो, फिर मैं मैडम डांटती भी है, है ना। चलो हाँ, गोलू कैसा भी कर सकते हो, बिल्कुल गोलू कैसा कर लो, गुलमोहर और केसिया, ठीक है। चलिए अब आइए स्टेमन की कहानी पढ़ते हैं। स्टेमन पहले देखते हैं अदर वर्ल से कैसे जुड़ा है, मतलब क्या स्टेमन, जैसे मान लो ये थैलेमस है, ये स्टेमन है, ये एंथर है, ये फिलामेंट है, क्या ये पंखुड़ी से जुड़ा हुआ है, या अगर टेपल है पेरियांथ तो क्या ये टेपल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। उस बेसिस पर एपीपेटेलस कंडीशन है और एपीफाइलस कंडीशन है। एपीफाइलस का मतलब है स्टेमन जुड़ा है विथ पेरियांथ, यानी टेपल से जुड़ा है। ऑफ कोर्स पेरियांथ होता ही लिली में, तो इसका एग्जाम्पल लिली हो जाएगा। और एपीपेटलस का मतलब ही समझ में आ रहा है कि स्टेमन पेटल से जुड़ा हुआ है, पेटल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। इसे कहते हैं स्टूडेंट्स, दो शब्द आते हैं, एडहेजन और कोहेजन। इसे कहते हैं एडहेजन, यानी स्टेमन दूसरे पेटल से, दूसरे घेरे के मेंबर से कैसे जुड़ा हुआ है, पर स्टेमन आपस में कैसे जुड़े हुए हैं उसे कहते हैं कोहेजन। देखो याद रखने की ट्रिक बताती हूं। अभी पढ़ा एस्टिवेशन, एस्टिवेशन मतलब सेपल्स आपस में कैसे जुड़ी हैं या पेटल्स आपस में कैसे जुड़ी हैं, और स्टेमन आपस में कैसे जुड़े हैं वो कोहेजन है। कोहेजन कलीग्स से याद रखो, कलीग्स, कलीग्स, कलीग्स मतलब जैसे मैं bio की फैकल्टी हूं तो हम सब आपस के कलीग्स हो गए, Chemistry वाले कलीग्स हो गए, मैनेजर सारे कलीग्स हो गए, जो समकालीन लोग हैं तो समकालीन सारे स्टेमन कैसे जुड़े हैं वो कोहेजन हो गया। और स्टेमन दूसरे घेरे से कैसे ऐड है, जुड़ा है, वो एडहेजन हो गया। समझ आ रहा है? चलो अब कोहेजन तीन तरह का होगा, ये भी बहुत क्वेश्चन आता है।
मान लीजिए कि एक, एक फूल है जिसमें दस स्टेमन है और दस स्टेमन के फिलामेंट्स सारे एक साथ फ्यूज हो गए, तो एक ट्यूब जैसा लगेगा, इसे बोलते हैं मोनो अडल्फस कंडीशन। मोनो अडल्फस, एक ट्यूब बना देंगे सारे के सारे फिलामेंट्स फ्यूज होकर। लेकिन मान लो नौ फिलामेंट तो फ्यूज हो गए, एक ट्यूब बन गया और एक अलग रहा, यानी दो ट्यूब्स बन गए, तो डाई अडल्फस कंडीशन। और मान लो कि चार एक साथ फ्यूज करे, चार एक साथ फ्यूज करे, दो एक साथ फ्यूज करे, तो तीन ट्यूब्स दिखेंगे, दो से ज्यादा, यानी पॉली अडल्फस कंडीशन, पॉली अडल्फस। ठीक है, यहां पे filaments fuse to form one tube, two tube and more than two tube. ठीक है, फंडा क्लियर हो गया। चलो मार्क्स, मार्क्स बढ़ेंगे। तुषार पहले ये देखो मार्क्स क्यों नहीं बढ़ रहे हैं, टेस्ट का एनालिसिस करो अपने, मार्क्स कहाँ कम हो रहे हैं, किस सब्जेक्ट में, किस टॉपिक में क्यों कम हो रहे हैं, उस पर वर्क अपॉन करिए। चलो अब इसके एग्जाम्पल्स देखो, इसे याद रखो पीसी, सी मतलब सिट्रस, पीसी। इसे याद रखो डस्ट पैन में डाला, यानी मटर, दाल वाली फैमिली, पैपिलिनेसी, दाल वाली फैमिली पूरी। किसने? मोना ने। क्या? चाइना का पीसी, चाइना यानी चाइना रोज। सो मोना ने चाइना का पीसी डस्ट पैन में डाल दिया। क्यों डाल दिया? क्योंकि चाइना का माल है, चले तो चांद तक वरना आज तक। तो मोना ने चाइना का पीसी डस्ट पैन में डाला। मटर में क्या होता है? मटर में दस स्टेमन्स होते हैं, नौ एक साथ फ्यूज हो जाते हैं, एक अलग रह जाता है। ठीक है, ऐसा ट्यूब दिखेंगे, नौ तो ऐसे फ्यूज हो गए सपोज ऐसे, और एक अलग रहता है, एक अलग रहता है ऐसे। ठीक है, डन, क्लियर हो गया। आगे बढ़ जाऊं। सो कोहेजन, एडहेजन, एस्टिवेशन सब समझ आ गया। स्टेमन आपस में कैसे जुड़े हैं, कोहेजन, स्टेमन पेटल टेपल से कैसे जुड़ा है, एडहेजन, सेपल आपस में कैसे जुड़ी है, पेटल आपस में कैसे जुड़ी है, एस्टिवेशन। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। देखो ये बोलने से कुछ नहीं होगा, एग्जाम्पल बहुत ज्यादा है, तो है याद करने हैं, स्टूडेंट्स कर रहे हैं याद, जिन्हें सिलेक्ट होना है वो करेंगे, तो अपन क्यों नहीं कर सकते, अभी टाइम है, घबराओ मत, करो तो सही आप उसको। ठीक है ना शिवा, ठीक है, चलिए, हाँ चले तो चांद तक वरना शाम तक। चलिए अब कोहेजन हो गया, एडेजन हो गया, सारी Tricks हो गई। अब एक चीज और करते हैं अपन, लिखिए स्टेमन।
स्टेमन में फिलामेंट की लंबाई अलग अलग है। भाई कोई स्टेमन लंबा ऐसा है क्योंकि ये लंबाई ज्यादा है, किसी स्टेमन की ऐसी है तो इतना ही है वो। तो स्टेमन में वेरिएशंस होते हैं in length of filament. Families पढ़ाऊंगी अभी, फैमिली के फॉर्मूले तो ऐसी मजेदार ट्रिक से याद कराऊंगी कि मेरा वादा है आपसे एक भी नहीं भूलोगे आप, एक भी ऐसी टिप्स पर हो जाएंगी। अब ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्या स्क्रीनशॉट नहीं लिया था क्या? लो ले लो। अरे अभी तक क्यों नहीं लिया? ये लो, मैं साइड हो जाती हूँ, ठीक है, ले लो स्क्रीनशॉट सब। हो गया, स्क्रीनशॉट ले लिया। चल अब आ जाओ, इस पे अपन बात कर रहे थे। देखो दो कंडीशंस देखने को मिलती है दो फैमिली के अंदर, आओ समझाती हूँ आपको। तुलसी में क्या देखने को मिलता है, बनाओ मेरे साथ। चार टोटल स्टेमन है जिसमें से दो तो अंदर है और दो बाहर है। जैसे ये दो बाहर हैं उनके लंबे फिलामेंट हैं, ये दो अंदर है, ऐसे दो और दो, इसे बोलते हैं डाई डाई, दो और दो, didynamous condition, di di, two plus two, total चार स्टेमन हो गए। इसका एग्जाम्पल है तुलसी वाली फैमिली यानी साल्विया, तुलसी भी इसी में आता है, तुलसी, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं अपन। मस्टर्ड में क्या होता है, सरसों में, इस पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं my dear students. इसमें टोटल छह स्टेमन्स होते हैं। कैसे होते हैं? चार जिनके लंबे लंबे फिलामेंट हैं वो अंदर की तरफ होते हैं और दो जिनके छोटे हैं वो बाहर की तरफ होते हैं। दो और चार, चार मतलब टेट्रा, दो मतलब डाई, चार और दो dynamous condition. Four plus two, four longer हैं, दो छोटे हैं, फिलामेंट छोटा है, छोटे वाले बाहर हैं, लंबे वाले अंदर हैं। हर शब्द पे क्वेश्चन आता है, अभी मजेदार तरह से आपको याद कराती हूँ। तो देखो डाई डाई मतलब दो और दो, टेट्रा डाई मतलब चार और दो, टोटल छह स्टेमन है। इसको ऐसे याद रखो, मम्मी पापा दादा दादी चार बड़े घर के अंदर, और शाम का टाइम है तो दो बच्चे पप्पू पिंकी बाहर खेलने गए हैं। मम्मी पापा दादा दादी चारों घर के अंदर, चार बड़े अंदर, चार लंबे अंदर, और दो बच्चे घर के बाहर खेलने गए हैं। आ गए मजे आपको? ठीक है, ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। सो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। स्क्रीनशॉट ले लिया क्या भाई? ले लो ले लो ले लो, ये लो, ठीक है, मैडम की फोटो के साथ ले लो स्क्रीनशॉट।
आगे बढ़े, अब लिखिए गाइनोइशियम पर आ गए हैं हम। Ovary, style and stigma, ovary, style and stigma. चलो अब गाइनोइशियम का मतलब है जितनी भी कार्पल्स हैं उन्हें टोटल मिला के गाइनोइशियम कहेंगे। हो सकता है एक फूल में एक ही कार्पल हो, जैसे मटर में भी एक कार्पल होती है, दाल वाली फैमिली में एक ही कार्पल होती है, तो उसे कहते हैं मोनोकार्पेलरी कंडीशन। एक कार्पल है तो मोनोकार्पेलरी या मोनोपिस्टिलरी भी बोल सकते हो। पर अगर बहुत सारी हैं तो उसे बोलते हैं पॉली या मल्टी कार्पेलरी या मल्टीपिस्टिलरी कंडीशन। इतना क्लियर है? अब अगर बहुत सारी है, मान लो चार कार्पल हैं, तो चारों फ्यूज भी हो सकती है, अलग-अलग भी हो सकती है। जैसे याद है सेपल पेटल फ्यूज्ड थी तो गैमो वर्ड यूज करा था, फ्री थी तो पॉली वर्ड यूज करा था। इसी तरह यहां अगर फ्यूज्ड हैं तो सिन बोलते हैं, सिन कार्पस, अगर कार्पल्स फ्यूज्ड हैं। और अगर फ्री हैं तो एपोकार्पस कहते हैं। यहां पर गैमो और पॉली वर्ड यूज नहीं करते हैं, एपो और सिन वर्ड यूज करते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नहीं पढ़ाऊंगी, यही पढ़ा रही हूं, इसकी ट्रिक से एग्जाम्पल्स याद करा रही हूं। इतना नोट करा सबने? चलो इसकी ट्रिक्स बताती हूं। सिन मतलब साइना, पापा यानी पैपेवर, मस्ट यानी मस्टर्ड, हैव यानी hibiscus, tomatoes. Saina papa must have tomatoes, ये हो गई हमारी trick. Saina papa must have tomatoes. और वहां बताती हूं, अपोलो गेव लॉट्स यानी लोटस, रोजेस टू मिशेल यानी मिशेलिया चंपा का, चंपा का फूल गुलाब और कमल में बहुत सारी कार्पल है और सब फ्री है, अलग अलग है, ठीक है। चलो आपको tricks यहां पे बता देती हूं, जिसको हेल्प करे वो स्क्रीनशॉट ले लेना। ये देखो, अपोलो हॉस्पिटल यानी apocarpous, lots of roses Michelle मतलब Michelia, lots roses Michelia apocarpous, and Saina मतलब सिन, पापा मस्ट हैव टोमेटोज, ठीक है, डन। आगे बढ़ जाऊं? हाँ, ये अलग अलग चैप्टर से लिंक्ड है। नहीं नहीं, सेल साइकिल सेल डिवीजन से कहां लिंक्ड है, उससे कोई लेना देना नहीं है। Sexual reproduction in flowering plant से लिंक्ड है। चल मैं यहाँ पे हिबिस्कस हटा देती हूँ, यहाँ NCERT में नहीं दिया है, कंफ्यूज हो गया आप लोग। ओके, टोमेटोज तो लिखा रहने देते। चलो अब ओवरी की बात करते हैं थोड़ी सी अपन।
हमें ये ऑलरेडी पता है कि फर्टिलाइजेशन के बाद ओव्यूल से बीज बनेगा और ओवरी से फ्रूट बनेगा, और ओवरी की दीवार से फ्रूट वॉल जिसे पेरिकार्प कहते हैं। इतना तो सबको मालूम है यार, है ना, ये तो सबको मालूम है। जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हो एक बार मुझे थम्स अप या येस कर दो। भाग तो नहीं गए हो? बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है स्टूडेंट्स, 4 से 5 क्वेश्चंस आते हैं पिछले कुछ सालों से। morphology एनाटॉमी बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है। घबराओ मत कि बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, कैसे याद करेंगे, बहुत सारे टर्म्स हैं, याद करना है, याद हो जाएगा। One step at a time हम लेंगे, जरूर याद होगा, ठीक है। क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाऊंगी ना अभी, ढेर सारे MCQs, इंपॉर्टेंट PYQs सब कुछ करवाऊंगी, ठीक है। एक्स्ट्रा फैमिलीज मत पढ़िए, बस वही फैमिली पढ़ेंगे जो NCERT में दी है, that is more than enough. All right, Priyanshi, Harshali, Shavni, Pritam, Aishwarya, doctor Gaurav, Jay, Sayali, Divya, Vikas, Panchal, Sheikh, Suhana, Moin, Chirag, Prashant, clear है सबको? सुकृति, अभिनव, वेरी गुड। परीशा, मुझे आपका क्वेश्चन दोबारा भेज देना बेटा। स्ट्रेंजर, अमर, आकृत, 142, गायत्री, कार्तिक, प्रियंका, मानसी, स्ट्रेंजर, पढ़ो, हिम्मत मत हारो, पढ़ो, कंप्लेन्स मत करो। हर चीज में एक धनिया नहीं, एक मिर्ची नहीं, वो नहीं करना। जीवन है, पढ़ना है तो पढ़ना है, याद करना है तो करना है। सब कर रहे हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकता भाई, मेरा आईक्यू कोई कम है क्या? ठीक है, डोंट वरी, एनाटमी में दिक्कत होती है, कल 2 बजे एनाटमी करेंगे अपन मस्त तरीके से, बिल्कुल मत फिक्र करो, ठीक है। मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एनाटमी टिप्स पे कराना, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लास अटेंड करना, क्लास में समझना और उसके बाद उसे लर्न करना, ठीक है। बहुत बढ़िया, Rishabh, Anna, Kartik, Kundan, Yashdeep, stranger, human brain, बहुत बढ़िया। चलो आओ आगे बढ़ जाते हैं अपन। अब लिखिएगा प्लासेंटेशन। देखो प्लेसेंटेशन लिख के पहले समझो मतलब क्या है। देखो ये ओवरी है, ठीक है, ये ओव्यूल है, ये ओव्यूल है, भले ही आप बनाना मत अभी, ये ओव्यूल है, यही बीज बनेगा, ये ओवरी है, ये सीड फ्रूट बनेगी, ठीक है। ये प्लेसेंटा है। तो प्लेसेंटा क्या होता है? जो ओवरी को ओव्यूल से कनेक्ट करे, या ये कह दो कि जो फ्रूट को सीड से कनेक्ट करे। यानी अगर मान लो कि ये प्लेसेंटा यहां होता तो मेरा ओव्यूल भी यहां से निकलता, अगर ये प्लेसेंटा यहां होता तो मेरा ओव्यूल भी यहां से निकलता। यानी जहां प्लेसेंटा होगा वहीं ओव्यूल अटैच होगा। मटर सबने देखी है, ऐसे मटर खोल के देखी होगी, मटर में ये बीज है, यहां देखा एक हल्का सा वाइट वाइट रहता है, मटर के दाने क्या है? बीज, सीड्स, ओव्यूल। मटर का पूरी फली क्या है? फ्रूट, ओवरी। और ये क्या है? ये प्लेसेंटा है मार्जिन्स पे। तो प्लेसेंटा क्या है? या तो कहो फ्रूट के अंदर बीज कहाँ लगे हैं, या कहो ओवरी के अंदर ओव्यूल कहाँ लगा है। PYQ है, अभी दो तीन साल पहले क्वेश्चन आया था, लिखिए arrangement of ovules within ovary is called placentation. लिखो, ऐसा पढ़ेंगे कि आपको कभी गलत नहीं होगा। लिख लिया? आदिति, आदित्य, शाजिया, प्रतिभा, हरे राम, स्नेहा, शालिनी। चलिए आइए अब पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ प्लेसेंटेशन। लिखो ये टर्म्स। वेनेशन क्लियर होना चाहिए with example, phyllotaxy, adhesion, cohesion, aestivation, epigynous, hypogynous, perigynous, symmetry, actinomorphic, zygomorphic, asymmetrical, with example. Tips पर हो गया। चलिए सो अब आइए हम देखते हैं प्लासेंटेशन। स्टूडेंट्स बायोटेक्नोलॉजी मैम करवाएंगे, Zoology में आएगा वो। चलो हमें पांच तरह का प्लासेंटेशन पढ़ना है। आओ पहला पढ़ते हैं। मैंने अभी आपको बताया मटर, मटर में ये फ्रूट है, ठीक है। मटर को खोलेंगे तो ओव्यूल्स यानी सीड लगे हैं, दो रोज में लगे होते हैं। देखो ऐसे नहीं लगते, वरना ज्यादा नहीं लग पाते, कंप्रेस होते, तो ऐसे लगते हैं ऑल्टरनेट टू रोज में, और यहां मार्जिन के साथ प्लेसेंटा जुड़ा रहता है। सो, ये है ovules in two rows, two alternate rows, alternate rows, ठीक है। और इधर है प्लेसेंटा, मार्जिन पर है तो मार्जिनल प्लेसेंटेशन, मार्जिनल। ये तो डायग्राम से ही याद रहता है। कौन सी मार्जिन है ये? वेंट्रल, वेंट्रल सूचर है ये, वेंट्रल मार्जिन है। इनकी ओवरी कितनी है? एक, एक फ्रूट है। इसमें बहुत सारे ओव्यूल्स हैं, पर इनमें कंपार्टमेंट्स नहीं बने हुए। जैसे टमाटर देखा है, टमाटर में ऐसे स्लाइस होती है ना, टमाटर में भी बहुत सारी कार्पल्स हैं पर अलग-अलग, पर इसमें एक ही कार्पल है, एक ही ओवरी है जिसके अंदर बहुत सारे ओव्यूल्स हैं। यानी इसमें मोनोकार्पेलरी ओवरी है, मोनोकार्पेलरी ओवरी, एक ही कार्पल है, एक ही कार्पल है तो एक ही ओवरी है, एक ही फ्रूट है, उसमें बहुत सारे बीज हैं। और इसका एग्जाम्पल हो गया मटर। और ये तो बड़ा आसान है, एमपी या पीएम किसी से भी याद रख लेना, prime minister, member of parliament, ये तो डायग्राम से ही याद हो जाता है यार, इसमें क्या पढ़ना है। चल अब दूसरा दूसरे में समझो क्या होता है। जैसे ये ओवरी है, ये बेस पे प्लेसेंटा है, बेस। अब यहाँ से ओव्यूल निकलेगा, बेस। टीएस कट करोगे ना दिखाई नहीं देगा, लंबे में कट करोगे तो दिखेगा। इसे बोलते हैं बेसल प्लेसेंटेशन, बेसल। इसमें हमेशा एक फ्रूट में एक ही सीड होता है, वन सीडेड, वन ओव्यूल होता है, वन सीडेड फ्रूट होता है। इसके एग्जाम्पल्स याद कराती हूँ, दो तरह से याद रख सकते हो। एक तो बेस, बेस मतलब बैठा हुआ है, कौन बैठा हुआ है? एक तरीका मासूम, मासूम मतलब माँ से मैरीगोल्ड, और दूसरा सनफ्लावर, मासूम सनफ्लावर, मासूम सुन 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 सनफ्लावर। या तो ऐसे याद कर लो, मासूम बैठा है, बैठा से, या मैं सुबह सुबह बैठा सनफ्लावर को देख के मैरीगोल्ड बिस्किट खा रहा हूँ। मैं सुबह सुबह बैठा और सनफ्लावर को देखता हुआ मैरीगोल्ड बिस्किट खा रहा हूँ। मैं तो ऐसे याद करती हूँ। हो गया क्लियर? आगे बढ़ जाएँ, चलो। नाउ तीसरा एक शब्द समझो स्टूडेंट्स। एक वर्ड होता है सेंटर और एक वर्ड होता है एक्सिल। एक्सिल, इनमें डिफरेंस समझो। गाड़ी में जो टायर है उसकी एक्सिल टूटती है, अपन ऐसे नहीं बोलते सेंटर टूट गया, क्यों? एक्सिल वर्ड तब, सेंटर वर्ड तब यूज करते हैं जब कोई चीज बीच में है और पार्टीशंस नहीं है, और ये वर्ड तब यूज करते हैं जब कोई चीज सेंटर पे है और पार्टीशंस हैं, पार्टीशंस है। तो अगर मान लो ये फ्रूट है और सेंटर में प्लेसेंटा है, पार्टीशंस नहीं है और ऐसे करके ये बीज लगे हुए हैं, ओव्यूल्स लगे हुए हैं, तो इसे कहते हैं फ्री सेंट्रल प्लेसेंटेशन। इसकी ट्रिक बताती हूं, पीडीएफ, एफ मतलब free central, primrose and dianthus. Direct questions आते हैं स्टूडेंट्स, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पीडीएफ, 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 आप बोलते हैं पीडीएफ का है मैम, पीडीएफ का है, पीडीएफ का है, पीडीएफ का है, ठीक है। चलो नाउ इसे बोलते हैं, अगर सेंटर में प्लेसेंटा है और ये ओव्यूल्स लग रहे हैं और पार्टीशंस भी हैं, एक्साइल प्लेसेंटेशन। पार्टीशंस क्यों होंगे भाई? बहुत सारी कार्पल्स होंगी तो बहुत सारी ओवरीज होंगी, ओवरी फ्यूज हुई होगी पर बीच के सेप्टा नहीं घुले होंगे तो पार्टीशंस होंगे। इसकी ट्रिक है चटनी। भाई पहिया है ये, पहिया, और पहिया किसी पे चढ़ गया तो उसकी बन जाएगी चटनी। चटनी, च मतलब चाइना रोज, ट से हो गया टमाटर, टोमेटो, और एन से हो गया नींबू यानी लेमन। तो पहिया किसी पे चढ़ गया तो बन जाएगी चटनी। रट लेना, कुछ कभी याद करना ही नहीं पड़ेगा यार। पहिया, पहिया मतलब एक्साइल, और एक्साइल में चटनी बन जाती है। पीडीएफ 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 मांगते रहते हैं, बैठे बैठे सुबह सन देखते हुए मैं बिस्किट खाती रहती हूँ। कितनी आसान है, इससे इजी और क्या याद करेंगे अपन। नाउ अब समझो, नेक्स्ट समझना। मान लो ये ओवरी है, ठीक है, ये ओवरी है, पूरी ओवरी की दीवार है। अभी तो सेंटर में था, देखो सेंटर में, सेंटर में या बेस पे नहीं, साइड में है, यहां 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 साइड में है, पेरीफेरी पे है, पेराइटल प्लेसेंटेशन, पेराइटल। अब इसे कैसे याद करेंगे, देखो समझो, या तो कहो ओवरी की इनर वॉल पर है, देखो समझो, जैसे ये कमरा है, ये अगर बीच में पड़ा होता प्लेसेंटा तो फ्री सेंट्रल, बीच में पड़ा है और पार्टीशंस है तो एक्साइल, पर अगर इन दीवारों पे लगा हुआ है, जैसे ये बोर्ड दीवार पे लगा है तो ये पेराइटल है, पर दीवार पे भी बाहर वाली दीवार पे नहीं, अंदर दीवार पर है, यानी inner wall of ovary, inner wall of ovary, या कह, या कहो इस कमरे में दीवारों पर है, या कहो अंदर वाली दीवार पर है, और पेरीफेरल। अब इसकी ट्रिक बताती हूं। ये तो हो गए पा और हो गई मां, मां मतलब मस्टर्ड, पापा और मम्मी साइड में ले गए, कोने में ले गए, और कोने में जो मार लगाई, मार, पापा और मम्मी साइड में ले गए और कोने में बिठा के जो मार लगाई। क्यों मार लगाई? मार का क्या मतलब है? आर का मस्टर्ड और मस्टर्ड और ए, माँ, माँ, ए, ए से है आर्जीमोन, आर्जीमोन। ये तो इसके एग्जाम्पल्स हो गए। और आर का मतलब समझो, इसमें ओवरी होती तो सिंगल चेंबर है, पर बीच में एक फॉल्स सेप्टम आ जाता है जिसे रेपलम कहते हैं। फॉल्स सेप्टम, इस पे भी PYQ आया हुआ है, झूठा सेप्टम आ जाता है, तो लगता है कि दो चेंबर्स हैं, होती एक चेंबर्ड है। इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। तो पा और माँ, मस्टर्ड, एर्जिमोन, पैराइटल, और पापा और मम्मी मार के र, मार के कोने में बिठा दिया तो पैराइटल कोने में हो गया। ठीक है, क्लियर हो गया सबको? ऋतु, शाजिया, पंचाल, ऑल डन। चलो, so this is all about placentation. हमारी टिप्स पर हो गया ये टॉपिक। स्क्रीनशॉट ले लो भाई फटाफट से, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए स्टूडेंट्स।
चलो आगे बढ़ते हैं अपन। So placentation very very important topic. ये देखो, अब आप लोग तुरंत पहचान लोगे एक झटके में। मार्जिन पे लगा है मार्जिनल, सेंटर में लगा है और पार्टीशन है एक्साइल, सेंटर में लगा है पार्टीशन नहीं है फ्री सेंट्रल, साइड में लगा है पेराइटल और यहाँ बेस पे लगा होगा तो बेसल। हो गया। चलिए अब यहाँ पर हमारा फ्लावर कंप्लीट होता है। क्या पढ़ लिया अभी तक बता देती हूँ। रूट हो गया, normal function, regions, root system, modification. Stem हो गया, underground, sub aerial, aerial, modifications खत्म। लीफ हो गया, लीफ उसका स्ट्रक्चर, उसमें स्टिप्यूल क्या होता है, पीटीओल क्या होता है, लीफ बेस के बारे में बात कर ली, लीफ के अंदर वेनेशन देख लिया, लीफ की फाइलोटैक्सी देख ली, simple leaf, compound leaf, palmate, pinnate, done. Flower, flower में रेसमोस और साइमोज इनफ्लोरेसेंस देख लिया। फ्लावर में गैमोसेपलस, पॉलीसेपलस, गैमोपेटलस, पॉलीपेटलस की बात कर ली। स्टेमन, स्टेमन में एडहेजन, कोहेजन, डायडाइनमस, टेट्राडायनमस खत्म। सेपल पेटल में एस्टिवेशन खत्म। सिमेट्री ऑफ द फ्लावर खत्म। हाइपोगाइनस, एपिगाइनस, पेरिगाइनस खत्म। गाइनोइशियम, गाइनोइशियम में मोनोकार्पेलरी, पॉलीकार्पेलरी, सिनकार्पस, एपोकार्पस और प्लेसेंटेशन। मजे आ गए? ठीक है, जेनेटिक्स मैं पढ़ाऊँगी, डोंट वरी। लोकेश आपका बर्थडे आज, God bless you, happy birthday, enjoy करना और साथ में पढ़ाई भी कर लेना, ठीक है। अब लिखिए फ्रूट। फ्रूट, फ्रूट कैसे बनता है आप सबको पता है। फ्रूट भी केवल एंजियोस्पर्म्स में बनेगा क्योंकि फूल्स की ओवरी से फ्रूट बनता है। सो लिख लो, ये मैच्योर या राइपन ओवरी है, फर्टिलाइजेशन के बाद ओव्यूल से बनता है बीज और ओवरी से बनता है फ्रूट। ठीक है, इतना क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर? आगे बढ़ जाऊँ? चलो, thank you, thank you Reena, thank you. पहले क्यों नहीं मिली, हमारा मिलना भी लिखा होगा। अब पढ़ लो, लेकिन अब पूरा पढ़ लो और neet में सिलेक्ट हो जाओ और बढ़िया मेडिकल कॉलेज में जाओ और फिर मुझसे मिलने कोटा आओ, ठीक है। हाँ, बेस अच्छा बन गया ट्वेल्थ के लिए। अच्छा, आप इलेवेंथ में हैं माय डियर? हम्म, पल्स विज्ञान। चल आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आओ फ्रूट की बात करते हैं। लिखो मेरे साथ फ्रूट। फ्रूट में दो तरह की दीवार हो सकती है, या तो ड्राई पेरिकार्प हो, फ्रूट की दीवार पेरिकार्प, या फ्लेशी हो, फ्लेशी गब्दुल गब्दुल, जैसे अमरूद खाते हैं, आम खाते हैं, कितनी बढ़िया बढ़िया पल्पी पल्पी होती है। इसकी ट्रिक बताती हूँ। मिस्टर गुप्ता यानी मस्टर्ड और ग्राउंडनट, मूंगफली में देखना कैसी सूखी सी दीवार होती है, सरसों मूंगफली, तो मिस्टर गुप्ता लिख लेना, मिस्टर गुप्ता।
Oh my God, oh my God, यानी ऑरेंज, मैंगो एंड गुआवा, इन सब की गब्दुल गब्दुल होती है, मोटू मोटू, फ्लैशी फ्लैशी। ओ माय गॉड, ठीक है। ओ my God mister Gupta, oh my God कैसे बोलेंगे? ओ माय गॉड नहीं, ऐसे ऐसे नहीं बोलना है, हँसते हुए नहीं। ओ माय गॉड मिस्टर गुप्ता, क्या खबर है, आओ पता करते हैं। क्यों बोल रहे हैं ओ my God, oh my God mister Gupta? Fruits दो तरह के होंगे। पहले ट्रू फ्रूट, ट्रू फ्रूट मतलब सच्चा फ्रूट, सच्चा फ्रूट मतलब ओवरी से जो बनेगा, ठीक है ना, डेवलप फ्रॉम कोई नॉर्मल फर्टिलाइज्ड ओवरी। सब फ्रूट्स ट्रू ही होते हैं, कुछ को छोड़ के। अब दूसरा हो गया, अगर ट्रू है तो एक फॉल्स फ्रूट भी बनेगा। फॉल्स फ्रूट का मतलब समझो, जैसे एप्पल में क्या होता है, ये स्टॉक है डंडी, थैलेमस पूरा ग्रो कर गया, ये ओवरी थी, ये ओवरी थी, स्टाइल स्टिग्मा तो गया, ये ओवरी थी, ओवरी में सीड्स थे, ओव्यूल्स थे, लेकिन थैलेमस ग्रो कर गया, ये थैलेमस ग्रो कर गया। हम जो खाते हैं वो थैलेमस खाते हैं। अभी 2022 neet में भी ये क्वेश्चन आया है, थैलेमस को खाया जाता है, यानी ये फ्रूट किससे बना है? फूल के ही पार्ट से बना है, but other than ovary. So develop from floral part other than ovary. Ovary से बनेगा तो सच्चा फ्रूट, ओवरी के अलावा किसी से बनेगा तो झूठा फ्रूट। जैसे एप्पल में जो हम खाते हैं वो थैलेमस है, फिर एप्पल में देखना ऐसी एक हल्की सी लाइन होती है, ये ओवरी और काले काले बीज होते हैं वो सीड्स हैं। इसकी एग्जाम्पल है सैक या सैप। एक्चुअली दोनों चैप्टर में अलग अलग एग्जाम्पल दिए हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और इसमें एस से तो स्ट्रॉबेरी और ए से एप्पल, ये तो दोनों चैप्टर्स में दिए हैं, दोनों में एप्पल। पर एक चैप्टर में इनके साथ नाशपाती यानी पियर दिया है और एक चैप्टर में इन दोनों के साथ कैश्यू यानी काजू दिया है। हम एक साथ याद करेंगे। So oh my God mister Gupta is sacked. Sack मतलब फायर कर दिया, नौकरी से निकाल दिया, ठीक है। Thank you, thank you Priyanshi, आपको मजे आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। सैक और सैप दोनों आएँगे। हाँ, डायग्राम पर बेस्ड क्वेश्चन आया था इसमें neet 2022। तो ट्रू फ्रूट हो गया, फॉल्स फ्रूट हो गया। अब एक और फ्रूट है बिना फर्टिलाइजेशन के बनेगा, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट। पार्थिनो का मतलब ही होता है वर्जिन, यानी फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, और कार्पोज का मतलब होता है फ्रूट। फ्रूट।
पार्थिनोजेनेसिस अलग है, वहाँ एम्ब्रियो बनता है बिना फर्टिलाइजेशन के एग से, यहाँ फ्रूट बनता है without fertilisation, without fertilisation fruit बनेगा। और फर्टिलाइजेशन होता है तभी ओव्यूल से बीज बनता है, पर यहाँ फर्टिलाइजेशन हो नहीं रहा तो बीज बनेगा नहीं, यानी ये सीडलेस फ्रूट्स होते हैं, सीडलेस। और नेचुरली तो एक ही है ऐसा केला, बनाना, केला, it is a parthenocarpic fruit. पर हम आर्टिफिशियली भी, मैं आपको दिखाऊँगी कई सारे डायग्राम्स, आर्टिफिशियली भी स्टूडेंट्स आपने देखा होगा आजकल ऐसे तरबूज खरबूजे फाइव स्टार होटल्स में मिलते हैं, पपीते जिनमें एक भी बीज ही नहीं होता, चीकू सीताफल एक भी बीज ही नहीं होता, क्या मजे आएँगे, स्कूप की तरह आइसक्रीम से खाओ, ये सब पार्थिनोकार्पी से बनाते हैं artificially, auxin, cytokinin, gibberellin spray करके, यानी आर्टिफिशियली भी बना सकते हैं इन्हें by plant growth hormones. Plant physiology में भी पढ़ाऊँगी ये, ठीक है। हंड्रेड परसेंट मंथन फाइव फिफ्टी प्लस क्या आप सिक्स फिफ्टी प्लस ला सकते हो। सारे टीचर्स बहुत शानदार हैं, सब पूरी मेहनत कर रहे हैं, अब आपको मेहनत करनी है। इन सेशंस को हंड्रेड परसेंट लर्न कर लो, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस कर लो, हो ही नहीं सकता आपके सिक्स फिफ्टी से कम आ जाए। चलो डन हो गया, क्लियर। चलो आओ अब एक और चीज सीखते हैं अपन, ड्रूप फ्रूट क्या होता है। ये सच्चे फ्रूट्स ही हैं, लिखो drupe fruits. What is drupe fruit, हमारी NCERT में दिया है। सिंपल सा बताऊँ, देखो इनमें पेरिकार्प फ्लेशी है, यानी ये फ्लेशी फ्रूट है, अच्छी मोटी, और जब भी पेरिकार्प फ्लेशी होगी यानी मोटी होगी, और जब भी मोटी होगी तो उसके तीन हिस्से हो, हो जाते हैं। देखो अगर पतली है पापड़ जैसी सरसों में मूंगफली में तब तो तीन हिस्से करोगे नहीं, पर मोटी है तो तीन हिस्से। तो बाहर वाला हो जाएगा एपी कार्प, कार्प का मतलब ही फ्रूट होता है, फ्रूट, फ्रूट वॉल, कार्प, बीच वाला मीजोकार्प और अंदर वाला एंडोकार्प। हर फ्लेशी फ्रूट में ये तीन हिस्से हो जाते हैं। कुछ नहीं करना, आपको उस फ्रूट का एंडोकार्प लेना है, उसे किसी के सर पे मारना है। अगर सर फूट गया तो बोल देना ड्रूप फ्रूट है। कहना आकांक्षा मैम ने समझाया है कि अगर ये सर फूट गया आपका तो ये ड्रूप फ्रूट है। अब ऐसा करना मत, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पे पत्थर जैसा स्टोनी हार्ड एंडोकार्प हो जाए, उसे कहते हैं drupe fruit. Is it clear? Syed, plant physiology sequence follow करेंगे NCERT का। तो कल एनाटमी है, फिर इस हफ्ते सेल भी हो जाएगा और सेल साइकिल सेल डिवीजन भी हो जाएगा, फिर अगले हफ्ते से प्लांट फिजियोलॉजी शुरू हो जाएगी, ठीक है। हाँ, नेचुरल तो नेचुरल होता है, बिल्कुल। थैंक यू सिद्धार्थ, आपको टीचिंग में मजे आ रहे हैं, थैंक यू, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं अपन। इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़ा रही हूं आपको भाई, दो आधे आधा आधा घंटा और चलेगा क्लास, ठीक है, आधे से पौन घंटा, इतना तो बनता है यार, तीन घंटे वन शॉट पढ़ रही हूँ और एक भी लाइन NCERT की नहीं छोड़ रही हूँ, एक भी पॉइंट नहीं छोड़ रही हूँ, एक भी डायग्राम नहीं छोड़ रही हूँ, ठीक है। चलो अब ड्रूप फ्रूट जो है हमारी NCERT में दो दिए हुए हैं, एक आम मैंगो। देखो मैंगो में क्या होता है, मैंगो में जो छिलका है ना, छिलका जिसे हम फेंक देते हैं, वो एपीकार्प है, एपीकार्प, ये इसका छिलका है, छिलका। और जो हम खाते हैं मेन, वो पूरा मीजोकार्प है। तो मीजोकार्प हम खाते हैं, हम मीजोकार्प खाते हैं एडिबल, एडिबल मीजोकार्प। और जो आम की गुठली है वो बीज नहीं है। कितने लोग मुझे लिख के भेजो, कितने लोग सोचते थे कि आम की गुठली बीज होती है। आम की गुठली एंडोकार्प है, गुठली, इसे फोड़ोगे मारोगे तो सर फूट जाएगा। और ये तो रूट हो गया पूरा, फ्रूट की दीवार, इसके अंदर बीज होता है। गुठली को बजाओगे तो अंदर आवाज आएगी, सीड में अंदर हूं मैं, अंदर हूं मैं, अंदर हूं, ठीक है, डन। चलो, सो ये हो गया आम। अब आते हैं नारियल, कोकोनट, ये भी ड्रूप फ्रूट है। नारियल भी किसी के सर पे मारोगे सर फूट जाएगा। कोकोनट, कोकोनट की कहानी थोड़ी अलग होती है, मैं डिटेल में अभी नहीं जाऊंगी। एक हरा नारियल होता है यंग, जिसमें वो हरा हरा छिलका एपिकार्प होता है, फिर मोटा सा गुट्ठा मीजोकार्प है, हम वो भी नहीं खाते हैं। हम खाते हैं अंदर की मलाई और अंदर का पानी, वो इन तीनों में से कुछ भी नहीं है। वो एंडोस्पर्म होता है जो मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ाऊंगी। पर वही नारियल जब मैच्योर हो जाता है, सूख जाता है, तो उसके बाल बाल रह जाते हैं, ऐसे बाल वाला नारियल, ये मीजोकार्प होता है, जो रस्सी वस्सी बनाने के काम लेते हैं, कॉयर कमर्शियल मार्केट में बेचा जाता है, रस्सी वस्सी बनती है। फिर ऐसा रहता है ये, ऐसा। फिर इसका ये एंडोकार्प है, एंडोकार्प, और फिर इसके अंदर बीज होता है। पर हम खाते क्या हैं इसमें? हम खाते हैं इसमें नारियल का पानी पीते हैं, कोकोनट वाटर या कोकोनट मिल्क, और वाइट कर्नल जो, जो गिरी, वो जो हल्का सा ब्राउन ब्राउन होता है ना स्टूडेंट खोपरे में, वो एंडोकार्प होता है। और फिर जो मम्मी घिसके डालती है ना व्हाइट कर्नल, वो एक्चुअली यंग नारियल में मलाई थी जो अब सूख गई है, यानी ये दोनों एंडोस्पर्म हैं जो हम खाते हैं। वो थ्री एन होता है ना ट्रिप्लॉइड, वो खाते हैं हम, ठीक है। और यहां मीजोकार्प खाते हैं, दोनों ही ड्रूप फ्रूट है, ठीक है। हाँ, साउथ इंडियन मूवीज में कोकोनट सर पे गिरता है ना, वो एक इंसान ऐसे बैठा होता है, टपक दे, कॉमेडी सीन दिखाते हैं, वो ही है ये, ठीक है। इन सब में, इन सब के अंदर स्टूडेंट्स जो ओवरी होती है, ओवरी वो सिंगल मोनोकार्पेलरी होती है, मतलब एक ही कार्पल होती है इनके फूल में, एक कार्पल तो एक ओवरी, और उसके अंदर एक ही बीज होता है, एक ही ओव्यूल होता है।
One seed, one carpel, one ovary, one ovule, और सब में सुपीरियर ओवरी होती है। ये लाइन NCERT में दी है, इंपॉर्टेंट है। हमने पढ़ा भी तो था, फलों का राजा, आ, मैंगो, हाइपोगाइनस फ्लावर, गाइनी पार्ट सबसे ऊपर। ठीक है, क्लियर हो गया Tushar? Is it very very clear? Saif, thank you. Nishu, Aditi, Arzoo, Pawan, Kumkum, Daksh. चलिए, so this is about drupe fruit. ये रहे NCERT में डायग्राम। अब स्टूडेंट्स, बीज मैं इस क्लास में नहीं पढ़ा रही हूं क्योंकि सीड में फुल डिटेल में sexual reproduction in flowering plants के अंदर पढ़ाऊंगी, ठीक है। सो सीड मैं यहां पे छोड़ रही हूं आज, डाइकॉट सीड, मोनोकॉट सीड, क्योंकि क्या मजे ही नहीं आएंगे यार आधा अधूरा पढ़ा के। उसके लिए मुझे एंडोस्पर्म पढ़ाना है आपको, उसके लिए मुझे आपको एम्ब्रियोनल एक्सिस, कॉटिलिडन, फिर एंडोस्पर्मिक, नॉन एंडोस्पर्मिक, तो यहाँ पे आधा अधूरे में मजे नहीं आएंगे मुझे, ठीक है। तो ये सारा पार्ट मैं छोड़ रही हूँ। अब आइए फैमिलीज पढ़ते हैं, एक बार NCERT निकालो। सो यहां पर हमारा फ्रूट कंप्लीट हुआ, root, stem, leaf, flower, fruit completed. चलिए अब फैमिलीज तो अपन यूं पढ़ेंगे यूं। चलिए लिपुन, आप फोर बाय फोर टेक्निक कर रहे हो, बहुत बढ़िया students. Four by four technique, meditation सब लोग शुरू करो, कम से कम सुबह दस मिनट और शाम को दस मिनट, रात को दस मिनट। मिरेकल करेगा, आपका कंसंट्रेशन बढ़ा देगा, आपका जो है मेमोराइजिंग पावर बढ़ा देगा और सबसे इंपॉर्टेंट आपकी पॉजिटिविटी जनरेट कर देगा। एक मिनट में जो धड़ाधड़ धड़ाधड़ थॉट्स आते हैं, Physics पढ़ रहे हैं, Chemistry, Chemistry पढ़ रहे हो, bio, ये सब विचारों को कम कर देगा। चलिए, थैंक यू, थैंक यू। चलो अब जब हम फैमिलीज को डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स, तो उनके कुछ सिंबल्स यूज करते हैं। आइए समझते हैं। वैसे तो आपको ये सब पता ही है। अगर ब्रैक्ट है तो बी आर, ब्रैक्ट नहीं है तो ई बी आर, ई ब्रैक्टिएट। अगर एक्टिनोमॉर्फिक है, कैसे भी काटो, ऐसे काटो टू इक्वल हाफ, ऐसे काटो टू इक्वल हाफ, तो प्लस का साइन मार्क कर लेना NCERT में, इस पे भी क्वेश्चन आते हैं। जाइगोमॉर्फिक को ऐसे दिखाते हैं। बाइसेक्सुअल फूल है यानी उसमें स्टेमन भी है और कार्पल भी है, पर अगर सिर्फ स्टेमन है तो ऐसा, सिर्फ कार्पल या पिस्टल है तो ऐसा। नाउ कैलिक्स के लिए के लिखते हैं, कोरोला के लिए सी लिखते हैं। अगर दोनों नहीं है, पेरियांथ है तो पी लिखते हैं। एंड्रोइशियम के लिए ए लिखते हैं। जितनी सेपल हैं वो आगे लिख देते हैं, और अगर वो फ्यूज्ड हैं तो ब्रैकेट लगा देते हैं। जैसे अगर तीन टेपल है और फ्यूज्ड हैं तो ब्रैकेट लगा देंगे, ठीक है। अब गाइनोइशियम के लिए जी लिखते हैं, अगर चार कार्पल है तो चार लिख देंगे, फ्यूज्ड है तो ब्रैकेट लगाएंगे, नहीं फ्यूज्ड है तो ब्रैकेट नहीं लगाएंगे। अब सुपीरियर ओवरी, ओवरी सबसे ऊपर है तो लाइन नीचे खींचेंगे, सबसे ऊपर ओवरी, ओवरी नीचे है तो लाइन ऊपर खींचेंगे यानी सबसे नीचे ओवरी, और हाफ इंफीरियर है तो बीच में खींचेंगे। अब एडेजन का मतलब है कि एंड्रोइशियम या तो पेरियांथ से जुड़ा है तो ऐसा हो जाएगा एपीफाइलस, और अगर पेटल से जुड़ा है, पेटल से तो कोरो, कैले, कोरोला से जुड़ा है तो ऐसा हो जाएगा। ऐसे ऊपर ब्रैकेट बना के दिखा देते हैं।
ठीक है, इतना क्लियर हो गया। चलो ये सब NCERT में दिया है। अब आइए हम पढ़ते हैं सारी फैमिलीज। देखो मैं फैमिलीज में फ्लोरल फॉर्मूला, फ्लोरल डायग्राम और एग्जाम्पल्स लर्न कराने वाली हूं। बाकी डिटेल्स आप खुद पढ़ लेना और कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो देखते ही पहचान जाओगे। फुल कंसंट्रेशन चाहिए, आ जाओ बनाओ मेरे साथ। तीन फैमिलीज हैं, फर्स्ट, सेकंड और लास्ट। एक्चुअली लास्ट नहीं, एक और फैमिली, इन तीन की तो फुल डिटेल दी है और फोर्थ फैमिली का सिर्फ डायग्राम और फॉर्मूला बना हुआ है। चलिए आइए, एफ से फर्स्ट यानी फैबेसी, दाल वाली फैमिली फैबेसी। एस से सेकंड यानी आलू वाली फैमिली सोलेनेसी, और एल से लास्ट यानी लिली वाली family Liliaceae. First second last Fabaceae, Solanaceae, Liliaceae, हम इसी सीरियल ऑर्डर में याद करेंगे। अब इनमें से ये दोनों डाइकॉट फैमिलीज हैं और ये मोनोकॉट फैमिली है। डाइकॉट मतलब इनमें रेटिकुलेट वेनेशन होगा, इसमें पैरेलल वेनेशन होगा, ठीक है ना, डाइकॉट मोनोकॉट। इनमें टैप रूट्स होंगी, इसमें फाइब्रस रूट्स होंगी, वही जो पढ़ते आए हैं अपन। चल अब ये तो फर्स्ट आते हैं, इनका परसेंटेज बहुत बढ़िया है। ये सेकंड आते हैं, इन्हें और नंबर ऐड करने पड़ेंगे और इन्हें तो बहुत नंबर ऐड करने पड़ेंगे, ये तो लास्ट आते हैं, इनका तो बहुत बुरा परफॉर्मेंस है, बुरा ब्रैक्ट भी मिलता है, ठीक है। So first second last Fabaceae, Solanaceae, Liliaceae, percentage first class, और ऐड करने पड़ेंगे, बहुत ऐड करने पड़ेंगे, बुरा परफॉर्मेंस है। अब ये सारे बाइसेक्सुअल हैं, तो सब में मैं ऐसा बना दूंगी, सब बाइसेक्सुअल है। इनमें कैलिक्स है, कोरोला है, एंड्रोइशियम है, गाइनोइशियम है, क्योंकि ये डाइकॉट्स हैं। पर ये मोनोकॉट है और लिली फैमिली में कोरोला कैलिक्स अलग अलग नहीं था, पेरियांथ, एंड्रोइशियम, गाइनोइशियम, बहुत आसान है। अब ये टॉपर्स हैं, दो टॉपर्स हैं, ये five plus five ten star हैं। क्या है? Five plus five ten star. ये देखो फाइव, ये फाइव लिखने का तरीका फाइव और five plus five ten, ten लिखने का ये तरीका, ठीक है। ये डॉक्टर के पास गए, इन्होंने कहा सर हम भी फर्स्ट आना चाहते हैं, तो डॉक्टर ने बोला 555 घुट्टी पियो, तुम पियो 555 घुट्टी, 555 घुट्टी, ये लो भाई 555 घुट्टी। ये गए तो डॉक्टर ने कहा तुम तो पूरे पागल हो यार, इनको तो जाने ही जाता है, थ्री पागल, थ्री इडियट्स के नाम से जाने जाते हैं ये, थ्री पागल के नाम से, थ्री इडियट्स।
Three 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 three, तीन पागल, तीन पागल बोलते हैं इनको, ठीक है। अब इतना क्लियर हुआ, सब में सुपीरियर ओवरी है, ये लो जी। अब देखो one carpel, two carpel, three carpel, कितना इजी है, आ रहा है समझ? फिर से बोलती हूँ, बहुत बढ़िया नंबर आते हैं, परसेंटेज और ऐड करने पड़ेंगे, एक्टिनोमॉर्फिक और ऐड करने पड़ेंगे, बड़ा बुरा परफॉर्मेंस है ब्रैक्टिएट, सारे बाइसेक्सुअल हैं, dicot KCAG KCAG, monocot lily family PAG perianth मिलेगा। One two three, one carpel two carpel three carpel, सब में सुपीरियर ओवरी है। नाउ यहां पर ये जुड़ा है एपीपेटलस कंडीशन, या ये जुड़ा है एपीफाइलस कंडीशन। अब ये जो दोस्त हैं five plus five ten star, इसका मतलब समझो, ये ऐसे पढ़ते हैं ना कोरोला, एक पेटल फिर दो पेटल और फिर दो पेटल जो फ्यूज्ड है, ये one plus two plus two का ये मतलब है। और इसका मतलब मालूम है क्या है? नौ स्टेमन फ्यूज कर गए थे, एक अलग था, यानी ये दर्शा रहा है डायअडल्फस कंडीशन, डायअडल्फस देखते ही पहचान जाओगे। और ये क्या बता रहा है? One plus two plus two, vexillary aestivation, vexillary aestivation. चलो एनीवेज, अब ये फ्लोरल फॉर्मूले में ऐसे लिखते नहीं है। अब इनमें ब्रैकेट लगाने हैं, ये दोनों मिलते हैं तो एक दूसरे से पूछते हैं और कैसी है, क्या पूछते हैं? कैसी है, कैसी है, कैसी है, कैसी है, कैसी है। यानी पांच सेपल है फ्यूज्ड गैमोसेपलस, पांच पेटल है पर एक पीछे है, दो साइड में ये फ्यूज नहीं है, दो आगे वाली फ्यूज्ड है और नौ स्टेमन फ्यूज्ड है और एक अलग है। इन्हें डॉक्टर ने बोला 555 गुट्टी पियो और पियो करेले का ग्लास, रोज एक करेले का ग्लास पियो, यानी करेले का ग्लास। पांच सेपल फ्यूज्ड, पांच पेटल फ्यूज्ड, दो carpel fused, gamosepalous, gamopetalous, syncarpous, stamen पांचों अलग अलग है। डन। नाउ इन्हें बोला तुम तो तीन पागल हो, तुम्हारी पीजी बड़ी बुरी है, तुम्हारी कंपनी बड़ी बुरी है, तो अपना पीजी छोड़ो भाई, तुम जहां पेइंग गेस्ट रहते हो छोड़ो, बहुत बर्बाद कंपनी है तुम्हारी। पीजी तो पी और जी में ब्रैकेट लगेगा, यानी छह टेपल है, दो दो तीन तीन, यानी दो घेरों में फ्यूज्ड हैं और तीन कार्पल हैं फ्यूज्ड हैं, छह स्टेमन है टोटल, तीन तीन थोड़े अंदर बाहर, पर फ्यूज्ड नहीं है। हो गया, मजे आ गए, शानदार। जितनों को मजे आ गए एक बार मुझे थम्स अप या यस कर दो, देखते ही पहचानोगे। 555 गुट्टी सोलेनेसी, अरे ये दिख रहा है यार वैक्सिलरी डायडल्फस फैबेसी, ये तो बड़ा बुरा परफॉर्मेंस है, पी देखते ही पहचान जाओगे लिलीएसी। डन।
चलो अब इनके फ्लोरल डायग्राम से पहचानना सिखाती हूं आपको। आइए फ्लोरल डायग्राम देखो, पहला फ्लोरल डायग्राम देखो मेरे साथ सब लोग, देखते ही पहचानवाती हूं मैं आपको। जहां डॉट लगा होता है ना उसे पोस्टीरियर मानते हैं, ठीक है, ठीक है। चलो बनाते हैं अपन। ये देखो ये नौ स्टेमन फ्यूज्ड हैं, ये देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और एक अलग है, ये रहा एक अलग। देखते ही पहचान जाओगे दाल वाली फैमिली है। चलो आप नहीं पहचान रहे और देख लो, एक पीछे है पेटल, दो साइड में है पेटल और दो आगे हैं और आगे वाली फ्यूज्ड है। वैक्सिलरी एस्टिवेशन देखते ही पहचान जाओगे, कितना इजी है। एक कार्पल है, एक ओव्यूल है, एक कार्पल है, तो दाल में पढ़ा तो है अपन ने एक कार्पल मोनोकार्पेलरी जब मार्जिनल प्लेसेंटेशन पढ़ाया था, तो ये देखते ही पहचान जाओगे। ये नाइन प्लस टू है, डायडल्फस, ये वैक्सिलरी एस्टिवेशन है, देखते ही पहचान जाओगे। चलो अब आपको आलू वाली फैमिली दिखाती हूँ, फ्लोरल। 555 घुट्टी, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, और जी टू है, ये देखो ये दो, जी टू पढ़ा था ना, one two three, gynoecium one two three, तो ये टू हो गया। और देखो स्टेमन जो है ये इस पेटल से जुड़ा भी है, ये देखो ये ये एपीपेटलस कंडीशन दिखा रहा है, ये वाली कंडीशन शो हो रही है ये, ठीक है। चलो अब लिली फैमिली दिखाती हूँ। लिली तो बड़ी इजी है, ये देखो देखते ही ये देखो ट्राई कार्पेलरी, तीन कार्पल दिख गई, ठीक है। और देखना है कैलिक्स कोरोला अलग से नहीं दिख रहा, ये देखो एक टेपल, एक टेपल, एक टेपल, पर छह है टोटल, थ्री प्लस थ्री, छह नहीं लिखा क्योंकि एक साथ नहीं है, तीन थोड़ी सी बाहर है, तीन थोड़ी सी अंदर है, और ब्रैकेट लगाया था ना पीजी छोड़ो, तो देखो फ्यूज्ड है आपस में। लिली छाते जैसा लग रहा है, लिली लड़की छाता लेके जा रही है, कैसे भी पहचान लोगे। ऐसे ही देखो एक दो तीन चार पांच छह, तीन हल्के से बाहर, तीन हल्के से अंदर, छह स्टेमन है, और स्टेमन देखो पेरियांथ से जुड़े हैं, एपीफाइलस कंडीशन बता रही है ये चीज कि पेरियांथ और ये जुड़े हैं। ओवरी देख के ही पहचान लोगे आप, एक दो और तीन, तुरंत यूं पहचान में आ जाता है, ठीक है। शांतनु मैं बायोलॉजी पढ़ाती हूँ ना, मैं पूरी bio पढ़ाती हूँ, मैं Zoology पढ़ाती हूँ, लेकिन इस सीरीज में मैं Zoology नहीं ले रही हूँ, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ जाते हैं अपन। अब आ जाओ लास्ट फैमिली पे, फिर इनके एग्जाम्पल्स लर्न करवाऊंगी। ये देखो ये फैमिली है ब्रासिकेसी, इसे क्रूसीफेरी फैमिली भी बोलते हैं, जिसमें खीरा, कद्दू, पत्ता गोभी, फूल गोभी, सरसों है ना, अपने को तो सरसों बड़ा इंपॉर्टेंट है, मस्टर्ड। अब देखो मस्टर्ड में अपन ने कुछ पढ़ा है क्या? अपन ने टेट्राडायनामस कंडीशन पढ़ी थी ना, तुलसी में डायडायनामस और टेट्रा मतलब चार प्लस दो, याद है? चार बड़े घर के अंदर दो बच्चे घर के बाहर पड़ा था, यानी छह स्टेमन थे। आओ आपको दिखाती हूँ, चलो इसको याद कराती हूँ पहले। इसको कैसे याद करेंगे, इसके फॉर्मूले को, बहुत आसान है। ये भी डाइकॉट है, डाइकॉट, इसके भी अभी और नंबर लाने हैं। केवल फर्स्ट फैमिली में परसेंटेज है, बाकी सब में नंबर ला रहे हैं। और लास्ट लिली वालों का तो बुरा परफॉर्मेंस है, सब बाइसेक्सुअल है। ये भी डाइकॉट है तो के सी ए जी है, ठीक है। अब यहां पे ऐसा याद रखो, दो भैया दो भाभी हो गए चार, दो भैया दो भाभी हो गए चार, या दो भैया दो भाभी हो गए चार। थोड़ा सा लिखने का तरीका है, दो भैया दो भाभी हो गए चार, या दो भैया दो भाभी हो गए चार, ठीक है, के सी ए जी। अब ब्रैकेट कहां लगाएं? लोग सोचते हैं कि फीमेल्स घर में लड़ाई कराती हैं, बिल्कुल नहीं। यहां की फीमेल्स, भाभियां, गाइनोइशियम फ्यूज्ड होके प्रेम से रहती हैं, केवल वही प्रेम से रहती हैं। ये भी सुपीरियर ओवरी है, तो चारों में सुपीरियर ओवरी है, यहां पे भी दो कार्पल हैं जो फ्यूज्ड है, ठीक है, तो भाभियां मिलजुल के रहती है। डन। इसको देखते ही पहचान जाओगे। ये देखो टू प्लस फोर टेट्राडायनेमस कंडीशन। आओ डायग्राम दिखाती हूं। ये देखो एक दो तीन चार, चार सेपल है, फ्यूज्ड नहीं है, देखो इनको ज्वाइन नहीं किया। चार पेटल हैं एक ही घेरे में, पर देखो फ्यूज नहीं किया। ये देखो दो बच्चे घर के बाहर और चार बड़े वाले थोड़े से अंदर। और ये रहा हमारा ओवरी गाइनोइशियम, जिसमें पार्टीशन है, दो हैं। ये फॉल्स सेप्टम है, मस्टर्ड और आर्जीमोन। पेराइटल प्लासेंटेशन पढ़ा था, याद आया? पा और मां और मार के ये ये, ठीक है, हो गया। कुणाल कह रहे हैं मैम फैमिली इतनी इजी और मजेदार होगी, कभी सोचा ही नहीं था। चलिए I am very happy आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। ओनली uh, यही मिलके रहती हैं मैम इटसेल्फ से। <laughs> नहीं, ओनली यही मतलब देखो भैया मिलके नहीं रह रहे, भाभी मिलके रह रही है, ठीक है ना। चलो बस बस हो ही गई है क्लास खत्म। अब इनके एग्जाम्पल्स लर्न कराती हूँ, बस फिर क्वेश्चंस करेंगे। एग्जाम्पल लर्न कराने की Tricks, एग्जाम्पल बड़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत पूछते हैं, इनमें से कितनी लिलिएसी की हैं, कितनों में ये कंडीशन मिलेगी, आपको पता ही नहीं है फैमिली क्या है तो कैसे करोगे। देखो इसको याद करने की ट्रिक लिखो सब लोग मेरे साथ। लिली, लिली और ट्यूलिप नाम की दो लड़कियाँ हैं, कॉलेज में पढ़ती हैं, कॉलेज गर्ल्स हैं, कॉलेज में लिली और ट्यूलिप होती है ना। My name is Lily, my name is Tulip, Lily Tulip, Lily Tulip. So Lily और ट्यूलिप कॉलेज में, अब कॉलेज में पढ़ती हैं, अभी यंग है, बड़ा शौक है, बढ़िया प्रोडक्ट्स यूज करती हैं, ग्लोइंग स्किन रहती है, एकदम ग्लोइंग स्किन, एकदम ग्लो मारती है। क्या लगाती है रोज? एलोवेरा घिसती होंगी, एलोवेरा, एलोवेरा घिस घिस के एकदम चमचमाती स्किन, और चमचमाती स्किन के ऊपर चमचमाते हुए बाल, यानी ग्लोइंग हेयर, ग्लोइंग हेयर है किस पर? चमचमाती स्किन के ऊपर, उस पर है, उस पर है ग्लोइंग स्किन, उस पर है चमचमाते हुए बाल। चलो आओ आपको याद कराती हूँ। लिली इसमें आता है, ट्यूलिप इसमें आता है, तो लिली और ट्यूलिप। कॉलेज मतलब कॉल्चिसिन, माइटोसिस में डालते हैं ना रोकने के लिए कॉल्चिसिन, कॉलेज मतलब कॉल्चिसिन। ग्लोइंग स्किन, ग्लोइंग मतलब ग्लोरियोसा, ग्लोरियोसा सजावटी पेड़ है, ग्लो, ग्लो मतलब ग्लोरियोसा। एलोवेरा इसमें आता है, एलोवेरा जो हम घरों में एलोवेरा तो सबको ही पता है ना, सारी क्रीम्स फेशियल सब में डालते हैं। उस पर, उस पर, उस पर मतलब एस्पेरेगस, एस्पेरेगस अपन ने पढ़ा है, आज ही पढ़ा है। रूट जिसमें खाना स्टोर होता है, एडवेंटिशियस रूट जिसमें खाना स्टोर होता है, ये सब्जी है, खाई जाती है अंडरग्राउंड, जैसे मूली गाजर खाई जाती है, ऐसे एस्पेरेगस खाया जाता है। और ग्लोइंग हेयर, मालूम है बालों को ग्लो करने के लिए कई लोगों को बदबू भी आती है, कई लोग अंडा लगाते हैं, कई लोग प्याज लगाते हैं, तो इसमें अनियन भी आती है, अनियन। तो ये देखो tulip, gloriosa, asparagus, colchicum, aloe and onion. So tulip और लिली कॉलेज गर्ल्स यानी कॉल्चिसिन, ग्लोइंग स्किन यानी ग्लोरियोसा, स्किन चमचमा रही है एलोवेरा से, उस पर यानी एस्पेरेगस, अनियन, ग्लोइंग हेयर। हो गया डन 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 डन। बड़ा बहुत बहुत काम आता है, ये बहुत काम आता है, ठीक है। लड़कियाँ क्या लड़के भी घिसते हैं, सबको आके भाई अच्छा तो दिखना चाहिए, इसमें कौन सी बुरी बात है, ठीक है। You should take care of yourself. कौन चाहेगा गंदा दिखना? आप जैसे हो उसको तो आप अच्छे से साफ सुथरा क्लीन रखोगे ना, ठीक है। चलिए अब आइए याद करते हैं मजेदार तरीके से सोलेनेसी के मेंबर्स। चलो समझो, हस्बैंड और वाइफ हैं। वाइफ का नाम है बेला और हस्बैंड का नाम है अश्विन, ठीक है। बेला और अश्विन की कहानी है ये। एक दिन बेला ने आलू बैंगन की सब्जी बनाई। किसकी? आलू बैंगन, पोटैटो बैंगन की सब्जी बनाई, आलू बैंगन की। उसमें मिर्ची थोड़ी ज्यादा हो गई, मिर्ची ज्यादा हो गई, मिर्ची ज्यादा हो गई तो अश्विन को गुस्सा आ गया। अश्विन को इतना गुस्सा आया, वो घर से बाहर निकला और सिगरेट पीने लग गया। He started smoking tobacco.
बेला ने बोला भाई देखो माना मिर्ची ज्यादा हो गई आलू बैंगन में, तुम लड़ लो, गुस्सा कर लो, सिगरेट क्यों पी रहे हो तुम, ये नहीं चलेगा। बेला ने अश्विन की पिटाई लगा दी, बोला ये नहीं चलेगा। बेला ने अश्विन की लगा दी पिटाई, पीट दिया उसको, बस खत्म कहानी। देख लो, आलू इसमें आता है, ब्रिंजल इसमें आता है, चिली इसमें आता है, और बेला मतलब बेलेडोना, बेलेडोना दवाई है ये, होम्योपैथी में बहुत काम आती है बेलेडोना। अश्विन मतलब अश्वगंधा, अश्वगंधा ये भी दवाई है अश्वगंधा। टोबैको इसमें आता है, और पिटाई लगा दी मतलब पेट्यूनिया, सजावटी पेड़ है। तो क्या ट्रिक हो गई, बेला, बेला ने बनाई आलू बैंगन की सब्जी, उसमें हो गई मिर्ची ज्यादा, तो अश्विन यानी अश्वगंधा, वो सिगरेट पीने चला गया यानी टोबैको, और बेला ने लगाई उसकी पिटाई, बोला सिगरेट नहीं चलेगी यानी कि पेट्यूनिया। हो गया क्लियर? ठीक है, मजे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? हम्म, पांचाल, लर्न पॉइंट, भाग्यश्री, शांतनु, कार्तिक, जिसको भी मजे आ रहे हैं एक बार फटाफट से यस कर दो। ये बड़े इंपॉर्टेंट है, ये आपको भी बड़ा आसान लग रहा है, ये याद नहीं होते हैं, याद करने बैठते हैं तो, और इन पे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, चलिए अब आइए फैबेसी फैमिली के एग्जाम्पल्स लर्न करते हैं, दाल वाली फैमिली के। देखो कैसे याद करें। एक बेचारा किसान दाल वाल उगाता था, वो दाल ज्यादा महँगी बिकती नहीं थी। उसने सोचा यार चलो मैं अपनी दालों को कलर कर देता हूं, ब्लू कलर का कर देता हूं। देखो मैडम ने स्लाइड भी ब्लू कलर की लगाई है, तो उसने दालों को डाई कर दिया ब्लू कलर यानी इंडिगो फेरा। वो बाजार में दाल और तेल लेकर गया। दाल मतलब ग्राम, अरहर, सेम, मूंग, सोयाबीन ये सब, और तेल इसमें सोयाबीन आ गया, मूंगफली का तेल आ गया, सरसों का तेल नहीं है। तो दाल और तेल लेकर उसने कलर कर दिया दालों को, और वो इन्हें बोरी में भर के ले गया। बोरी, बोरी बनी थी फाइबर्स की, सन हेम्प बोरी में। अब नीले रंग की दाल कौन खाएगा यार, तो लोगों ने दाल खाई नहीं, वो बेकार हो गई। बेकार हो गई तो उसने जानवरों को डाल दी चारे के रूप में, बोला कुछ नहीं तो पुण्य मिलेगा, यानी फॉडर इसमें आते हैं, फॉडर, सिसबेनिया ट्राइफोलियम जैसे। और चारे में उस दालों को बेचकर उसे जो पैसा मिला उससे उसने अपनी बीवी के लिए गहने और भविष्य के लिए दवाइयां खरीद ली, कभी जरूरत पड़े तो ऑर्नामेंट्स खरीद लिए और दवाई। उसकी वाइफ को खांसी हो रही थी तो मुलेठी दवाई खरीद ली और कुछ ऑर्नामेंट्स खरीद लिए। कितना इजी है देखो। तो दालें इसमें आ जाएंगी, मूंगफली, सोयाबीन जैसे तेल आ जाएंगे, डाई नीले रंग की इंडिगो फेरा आ जाएगा, बोरियों में भर के ले गया था फाइबर, सन हेम्प आ गया, फॉडर चारे के कीमत में उसने बेचा, उसे ऑर्नामेंट सजावट और मेडिसिन मुलेठी ले ली। इतना भी आ जाएगा ना स्टूडेंट्स तो आंसर लगा दोगे आप। डन, मजे आ गए कुणाल, बहुत बढ़िया। यस, चना, राजमा, छोले सब इसमें आ जाएंगे। So with this we complete the chapter of morphology of flowering plant. Hardly हमने इसे कितने घंटे में? पौने तीन घंटे में कर लिया, अभी तो तीन घंटे भी पूरे नहीं हुए हैं। और कंप्लीट वन शॉट NCERT की एक एक लाइन पढ़ ली, एक एक डायग्राम देख लिया, एक एक ट्रिक देख ली, एक एक फॉर्मूला देख लिया। अब आइए हम आते हैं इसके क्वेश्चंस पर my dear students. चलिए, ये रहे हमारे क्वेश्चंस। पहले मैं कराऊंगी बहुत सारे MCQs और फिर कराऊंगी PYQs। 2022 तक के एक एक इंपॉर्टेंट PYQ मैं आपको क्लास में करा दूंगी। फुल अटेंशन। रेडिकल से क्या निकलेगी? प्राइमरी रूट। सबको क्लियर है? फुल कंसंट्रेशन से यहां पे देखो, पीडीएफ सबको मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आ जाएगा। फाइब्रस रूट कहां से निकलती है? Stem, base of the stem से। पूरा चैप्टर रिवाइज करा दूंगी एक बार अभी फिर से। अदर देन रेडिकल से जो निकले एडवेंटिशियस रूट। छूटा तो नहीं है? हम्म। चल नेक्स्ट, रूट हेयर कहां मिलते हैं? जब कुशाग्र मैच्योर हो गया था, यानी मैचुरेशन जोन में। कितना इजी है देखो ट्रिक। कैरेट, टर्निप, ये सब क्या है? खाना स्टोर करते हैं, food storage. Now prop roots, prop roots बरगद में थी, काय के लिए? सपोर्ट के लिए। Done. Now nematophores respiratory roots हैं राइजोफोरा में। आ, दक्ष, आप मुझसे पर्सनली etoos के ऐप पर पूछ सकते हो या etoos में टाइम सेवर का ग्रुप बना हुआ है वहां, या डीएम कर देना मुझे, ठीक है। चलो, स्टेम असेंडिंग पार्ट है और प्लिम्यूल से बनता है, थर्ड बिल्कुल correct, ascending part and plumule, NCERT की लाइन है। एक्सिलरी बड जब हार्ड पॉइंटेड स्ट्रक्चर बनाएगी उसे कांटे बोलते हैं, thorn, thorn in big cinema, bougainvillea and citrus. Banana pineapple, ये देखो बेस से ब्रांच निकलेगी फिर ऊपर जाएगी, जैसे कोल्ड ड्रिंक पी रहे हो, NCERT की लाइन है, suckers. Chemistry, physics, biology. Now lateral branches, नीचे टफ्ट ऑफ रूट, ऊपर रोजेट ऑफ लीफ, ये जा रही है ब्रांच, ऑफसेट की बात कर रहे हैं, Pistia Eichhornia. Now underground stem, इनमें से पोटैटो की है, सो ये आंसर्स नहीं हो सकते हैं। नाउ टेंड्रिल, टेंड्रिल, टेंड्रिल मतलब टाइगर जैसा गुलाटी खाने वाला, तो टाइगर, टाइगर तो आता है गार्ड फैमिली में, और गार्ड फैमिली के अलावा ग्रेप वाइन अंगूर की बेल में। थॉर्न बोगनविलिया सिट्रस में, चपटी हुई स्टेम हो जाएगी ओपेंशिया की, और सिलेंड्रिकल यूफोर्बिया। NCERT की लाइंस को मैच द कॉलम में कन्वर्ट कर दिया। चलो now leaf base sheathing type का बनता है मोनोकॉट में, और पल्विनस टाइप का डाइकॉट दाल वाली फैमिली में। पांचाल बिल्कुल सही है, आपकी ट्रिक भी सही है। नाउ डाइकॉट्स में मिलता है रेटिकुलेट वेनेशन, ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। चलो नाउ नेक्स्ट, लीफ हैविंग सिंगल और अनडिवाइडेड लैमिना, उसे तो सिंपल लीफ कहेंगे। नाउ मॉडिफिकेशन, पीटियोल बन गया पत्ती जैसा, इसे बोलते हैं फाइलोड। ऑस्ट्रेलिया में पीटा था, अकेली बैठी थी ऑस्ट्रेलियन अकेसिया। नाउ ऑल्टरनेट किसमें मिलता है? ऑपोजिट कागा, ऑपोजिट बैठे हैं कागा, कागा तो ऑपोजिट कागा। वर्ल्ड उठा के पत्थर मारो, एल्स्टोनिया। और इसमें था MSc, mustard, China rose and datura. तो वन टू थ्री ये हो गया। नाउ टेंड्रल, टेंड्रल का काम है क्लाइंबिंग करवाना, ये लो ये खत्म। स्पाइन का काम है रक्षा करना, और फ्लेशी लीव्स अनियन और गार्लिक में मिलेंगी। देखा आपने पैटर्न, देख रहे हो मैं कैसे सॉल्व कर रही हूं, एक झटके में आंसर आ रहा है। नाउ इंसेक्टिवोरस plants में पत्तियां मॉडिफाई हो जाती है इंसेक्ट्स को पकड़ने के लिए। नाउ इनफ्लोरेसेंस का मतलब है फूलों का अरेंजमेंट, गुलदस्ता। Now main axis continues to grow, बढ़ती जा रही है रेस की तरह, रेसमोस। नाउ ये रेसमोस है, ये साइमोस है, NCERT का डायग्राम है सीधा सीधा। चलो करो इसको, सॉल्व करो फटाफट से स्टूडेंट्स। चलो आ जाओ। पेरियांथ क्या है? जब कैलिक्स कोरोला अलग अलग नहीं है, अलग अलग नहीं है, नॉट डिस्टिंक्ट या इनडिस्टिंक्ट लिली फैमिली में। क्लियर है? चलिए now match the columns. Actinomorphic, actino हमने कैसे सीखा था? मैकडी में कहीं से कुछ भी मंगा लो यार, ये मैकडी में ऐसे सीखा था अपन ने। तो मैकडी मतलब ये ये ये, ठीक है, वन टू थ्री, ये हो गया आंसर। और जाइगोमॉर्फिक में क्या पढ़ा था अपन ने? जाइगो में अपन ने पढ़ा था गुलमोहर फ्रॉम कश्मीर, पी और बी। आ रहा है समझ? सबको क्लियर है? चलो नेक्स्ट, सुपीरियर ओवरी कैसे पढ़ाया था? ओवरी ऊपर है, बाकी सब नीचे हैं, यानी हाइपोगाइनस फ्लावर। ये लो, ये आंसर हो गया, ये सब हो ही नहीं सकते। और इंफीरियर ओवरी मतलब एपीगाइनस, पेरीगाइनस तो हाफ इंफीरियर ओवरी है। क्लियर है सबको? क्वेश्चन सॉल्व करो तभी तो कॉन्फिडेंस आएगा थ्योरी पर, ठीक है। चलिए नाउ कैलिक्स के मेंबर्स को सेपल कहते हैं, अगर जुड़े हुए हैं तो गैमो, अलग अलग हैं तो पॉली। PYQs करेंगे अभी, बड़े इंपॉर्टेंट। सेपल पेटल आपस में कैसे अरेंज्ड है? एस्टिवेशन।
नाउ वेलवेट, काला वेलवेट, देखो मैं कैसे याद करती हूँ, काला वेलवेट ए का वन है, ये लो एक झटके में खत्म हो गया। ट्विस्टेड किसमें पड़ा है? चाइना की लेडीज फिंगर कॉटन जैसी सॉफ्ट है। क्या पढ़ा है? चाइना की लेडीज फिंगर कॉटन जैसी सॉफ्ट है, तो चाइना की लेडीज की फिंगर कॉटन जैसी। ये देखो इम्ब्रिकेट कैसे पढ़ा था? I am, ये रहा केसिया एंड गुलमोहर, और वैक्सिलरी ये दोनों थे, पर अपना तो एक झटके में आंसर आ गया। नाउ मोनो अडल्फस, मोना ने चाइना का, मोना ने चाइना का क्या? पीसी, पॉलीअडल्फस सिट्रस में मिलता है, पीसी। ये लो क्वेश्चन सॉल्व्ड। डस्ट पैन में डाला, डस्ट पैन, ये था dust pan. Now perigynous, plumber परी को रोज पीच देता था, याद आ रहा है? ठीक है, thank you Khalid. Now apocarpous, Apollo gave lots of roses to Michelle, one and three, ये लो क्वेश्चन सॉल्व्ड। और साइना, पापा मस्ट हैव टोमेटोज। देखो कैसे tricks कैसे काम आती हैं, क्योंकि मैंने इसे लर्न करा है और बार बार रिवाइज करा है। बाय लोब्ड है, हर लोब के अंदर दो चेंबर्स हैं, टोटल चार चेंबर्स हैं। किसकी बात कर रहे हैं? एंथर की, स्टेमन की नहीं। स्टेमन में तो फिलामेंट एंड एंथर दोनों आएगा। चलो आइडेंटिफाई, ये क्या है? वेलवेट। ये देखो in out in out in out in out in out in out, twisted, vexillary और इम्ब्रिकेट। सो वेलवेट, ये लो, ये आंसर आ गया। NCERT का डायग्राम है। नाउ प्लासेंटेशन का मतलब है ओव्यूल्स का arrangement in the ovary. Now marginal मिलता है मटर में, तो वन, ये लो क्वेश्चन सॉल्व, एक झटके में सॉल्व हो गया। एक्साइल कैसे पढ़ा था? पहिया निकल जाएगा तो चटनी बन जाएगी, च ट और नी नहीं दिया हुआ है, नींबू। पेराइटल कैसे पढ़ा था? पापा और माँ, ये और आर्जीमोन। फ्री सेंट्रल पढ़ा था पी डी एफ, और बेस बैठ के सुबह सुबह सनफ्लावर देख के मारीगोल्ड बिस्किट खा रहे हैं, याद आ रहा है? ठीक है, चलिए नाउ ये है marginal, axile, parietal, free central, basal. कर दोगे सब लोग? ये तो बहुत आसान है भाई। मार्जिनल, एक्साइल, ये लो सॉल्व हो गया। आ रहे हैं सबको? कितनों को क्वेश्चंस बन रहे हैं? एक बार मुझे यस या थम्स अप लिखकर भेजो फटाफट से, जिनको क्वेश्चंस बन रहे हैं। ये क्या है भाई? ये तो छिलका है, एपीकार्प। ये खाते हैं मीजोकार्प। ये गुठली, ये गुठली है देखो अंदर, बाहर एंडो है, अंदर गुठली है, तो सी सीड है और डी एंडोकार्प है। गलत मत कर देना, उल्टा मत कर देना। PYQs अभी करवाऊंगी, अभी अब भी करवाऊंगी PYQs, डोंट वरी, ठीक है। चलिए आ रहे हैं ना, सबको आ रहे हैं? Priyanshi, stranger, Anuradha, Bani, Kunal, very good. Drupe fruit है और एंडोस्पर्म खाते हैं, ये तो कोकोनट की बात कर रहे हैं। चलिए now fruit form without fertilization, parthenocarpic fruit, banana. Monocot इसमें से क्या है? गेहूं, मक्का मोनोकॉट होता है, तो वन एंड थ्री ये लो सॉल्ट, बाकी ये सब डाइकॉट है। ठीक है, ये पढ़ाऊंगी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। हवा में बन रहे हैं, क्या बात है। Love from Karnataka, thank you, my love to you also, God bless you all. चल ये अभी नहीं पढ़ाया स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं अपन, ये सीड वाले क्वेश्चंस अपन छोड़ देते हैं, ठीक है, इनको मस्त तरह से अपन पढ़ेंगे, सब रट जाएगा, मेरा वादा है आपसे। ये सब हटा देती हूं मैं अभी एक बार, ये डायग्राम भी पढ़ेंगे, समझेंगे, फिर Tricks बनाएंगे। चलो हम्म, आ जाओ। ये क्या बताता है? सुपीरियर ओवरी है, दो कार्पल है और दोनों फ्यूज्ड है, तो बाय कार्पेलरी है, गाइनोइशियम है और फ्यूज्ड है और सुपीरियर ओवरी है, इसीलिए लाइन नीचे खींची हुई है। कर दोगे सब लोग? Thank you, love from Hamgarh, Hamagarh, okay. यार तुम लोग, कोई बोलता है ग्रीन बोर्ड, कोई बोलता है ब्लैक बोर्ड, अब मैम क्या करे बताओ, आधा आधा बोर्ड करूं क्या मैं? <laughs> चलो ब्लैक बोर्ड पे पढ़ लो। अब प्लस का मतलब अभी और नंबर लाने हैं, कैसे भी काटो, एक्टिन एक्टिनोमॉर्फिक, ये लो कहानी खत्म। परसेंटेज हो जाएगा जाइगोमॉर्फिक और के का मतलब हो जाएगा कैलिक्स यानी सब सेपल्स। के से कोरोला मत कंफ्यूज होना, के पहले आता है सी बाद में, काली चरण से याद रख लेना, काली चरण यानी पहले कैलिक्स फिर कोरोला, सेपल फिर पेटल, ठीक है। चलो ये किस फैमिली का है, देखते पहचान जाऊंगी मैं तो। ये देखो, ये देखो, कहीं से भी देख लो, क्या है ये, ये देख लो भैया, सबसे अच्छे नंबर आ रहे हैं, कैसे ही देख लो, फर्स्ट फैमिली है फैबेसी, देखा कैसे याद होता है, खट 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 खट। चलो match the column, edible oil, oil कौन सा है इसमें? सोयाबीन तेल है, सोयाबीन दाल में भी लिखा है, सोयाबीन तेल में भी लिखा है, और मूंगफली का भी तेल है। ये लो, ये आंसर हो गया। डाई इंडिगोफेरा है और फाइबर सनहेम्प है। चलो नेक्स्ट, ये क्या है? 555 गुट्टी, ये लिखा नहीं है, यहां भी पांच आएगा, 555, तो 555 है, परसेंटेज है, ये तो सेकंड वाली फैमिली है, आलू की फैमिली। करेले का ग्लास, यहां पर ब्रैकेट्स लगे हैं। नाउ लिलिएसी को लिली फैमिली कहते हैं और ये मोनोकॉट है, सो बोथ वन एंड टू। अभी PYQs बस आने वाले हैं। ये तो देखो तीन पागल, और पी जी छोड़ो, पी और जी छोड़ो, ये लास्ट फैमिली है लिली फैमिली, बड़ी बुरी परफॉर्मेंस है, ब्रैक्ट भी मिलता है। नाउ ऑर्नामेंटल, ऑर्नामेंटल क्या है? खूबसूरती के लिए, चलो अपन देख लेते हैं। कॉल्चिसिन तो कॉल्चिकम ऑटमनेल से मिलता है, ये नहीं हो सकता। सब्जी है एस्पेरेगस, ये नहीं हो सकते। मेडिसिन है एलोवेरा, और ये दोनों है ऑर्नामेंटल। डायरेक्ट NCERT की लाइंस है। नाउ नेक्स्ट, चलो एक मिनट स्टूडेंट्स, मैं फोन ऑफ कर लूं अपना। चलो आगे देखते हैं ये क्या है। देखो देखते ही पहचान जाएंगे, पांच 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 और दो, पांच सौ पचपन गुट्टी, दो कार्पल्स। क्या है ये? सोलेनेसी फैमिली। चलिए ये क्या है, देखते ही पहचान जाओगे, ये दस और ये एक, एक दो दो, कैसी पहचान लो? लेग्यूमिनोसी, फैबेसी फैमिली, दाल वाली। नाउ इन, अरे ये तो नहीं नहीं, ये एनाटॉमी का क्वेश्चन है स्टूडेंट जी, कल सॉल्व करेंगे, कल दो बजे मिलेंगे अपन, ठीक है। एनाटॉमी ऑफ FLOWERING PLANTS को टिप्स पर करेंगे, ठीक है। नाउ रूट्स, देखो दो हज़ार बीस में क्वेश्चन आया है, स्टेम की बेस से जो निकलती है उसे बोलते हैं फाइब्रस रूट। डायरेक्ट क्वेश्चन है, एग्जाम्पल क्या पढ़ा है इसमें? फिर वहां एजी मेरे बेटे ने, फिर वहां, यानी वीट। नाउ न्यूमैटोफोर, देखो दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है, न्यूमैटोफोर किसमें मिलते हैं? अभी थोड़ा घुमा के पूछ लिया। न्यूमैटोफोर मैंने आपको कहा बोला दलदल वाले इलाके में, राइजोफोरा, दलदल मतलब वहां मिट्टी में नमक की नमक है, हेलोफाइट्स में नमक की नमक भरा हुआ है, पानी पानी भरा हुआ है। Now plants, न्यूमैटोफोर्स, न्यूमैटोफोर्स अगेन हेलोफाइट्स, तो जहां भी न्यूमैटोफोर लिखा है वहां हेलोफाइट अभी के अभी ऐड कर लो। neet दो हज़ार सत्रह में क्वेश्चन आ गया, neet दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन आ गया, ठीक है। चलिए now roots play important role in absorption of water in absorption, अच्छा इनसिग्निफिकेंट रोल, पिस्तिया, पिस्तिया तो पानी वाला पेड़ है ना, एक्वाटिक है, तो इसमें क्यों रूट्स को एब्जॉर्ब करवाना है? लॉजिकल क्वेश्चन पूछा है दो हज़ार पंद्रह में, तो आपको पता होना चाहिए पानी वाला पेड़ है, ठीक है। पहली बार हवा में उड़ने लगे हैं questions. Thank you ma'am, thank you Saif, I am very very happy कि आपको हेल्प हो रही है। दो हज़ार सत्रह बोगनविलिया के थॉर्न्स किसका मॉडिफिकेशन है? बोगनविलिया और सिट्रस, थॉर इन बिग सिनेमा, ये स्टेम एक्सिलरी बड से बने थे। देखो एडवेंट रूट नहीं, लीफ नहीं, स्टिप्यूल नहीं, एक्सिलरी बड, स्टेम का मॉडिफिकेशन पढ़ाया था। मैम एक बार पूछो प्रैक्टिस शीट, ये प्रैक्टिस शीट है ना, ये पूरी पीडीएफ इसकी अपलोड हो जाएगी, ठीक है। थैंक यू, थैंक यू आप सबको जिसको भी मजे आ रहे हैं। Stem modified into flat green organs, और पत्तियों का काम कर रहा है, यानी फोटोसिंथेसिस कर रहा है, फाइलोक्लैड, दो हज़ार सोलह neet का question. Now not a stem modification, ये तो स्टेम का मॉडिफिकेशन है। कुकुम्बर, खीरा, गार्ड फैमिली, टेंड्रिल भी है, ये भी है, ये नहीं है। ये घड़ा किससे बनता है? पत्ती से, ये लीफ का मॉडिफिकेशन पड़ा है। ये देखो दो हज़ार सोलह का एक और क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चंस आते ही आते हैं students. Now edible underground stem, edible खाते हैं और स्टेम है, स्टेम पोटैटो, स्वीट पोटैटो भी खाते हैं, कैरेट भी खाते हैं, पर ये सब रूट्स हैं, रूट्स पोटैटो।
चौदह का क्वेश्चन, ठीक है। बायोमोलिक्यूल्स के नोट्स ऐड नहीं हुए, मैं टीम में बोल दूंगी, ठीक है, I will communicate your message to the team, they will do it. Thank you, thank you Rajendra, आपको मजे आ रहे हैं, I am very very happy, thank you. अब, अ, अ, अबिलिप्सा, कल दो बजे मिलेंगे एनाटमी के लिए, अभी PYQs करके जाओ, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो, आईज ऑफ पोटैटो क्या है? देखो आई ऑफ पोटैटो बड़ा बढ़िया क्वेश्चन बनता है। आईज क्या है? पोटैटो स्टेम है ना, स्टेम पे या तो टर्मिनल बड होती है, अपाइकल या एक्सिलरी बड होती है, वो एक्सिलरी बड है। एडवेंटिशियस बड नहीं है, ध्यान रखना। अगर एडवेंटिशियस बड कह दें तो मतलब रूट और स्टेम पे जो बड है, स्वीट पोटैटो, ब्रायोफिलम, उसकी बड को एडिशनल एडवेंटिशियस कहते हैं। पोटैटो तो खुद ही स्टेम है, उसकी एक्सिलरी है, इसको जरूर ध्यान रख लेना। दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन है पर इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। चुटकी में सॉल्व हो रहे क्वेश्चन, शिवानी लिख रही है, बहुत बढ़िया शिवानी। इतने क्वेश्चंस कर लो और थ्योरी बार बार पढ़ लो, botany में मोर देन इनफ है, और क्वेश्चंस करने की कोई जरूरत नहीं है आपको। चलो मिंट में कैसे होता है, अब देखो फर्स्ट चॉइस सकर, सकर नहीं दिया है तो स्टोलॉन, एक ना एक देंगे। दो हज़ार नौ का क्वेश्चन है। नाउ फाइलोड किसमें मिलता है? फाइलोड मतलब पीटीओल, किसको पीटा था? ऑस्ट्रेलिया में बैठी हुई लड़की थी अकेली, ऑस्ट्रेलियन अकेसिया। हो रहे हैं ना मजे आ रहे हैं, मजे आ रहे हैं। गुरुमा बहुत डिप्रेशन आ गया, आ, मैं नहीं हो पा रहा है गुरुमा। देखिए स्टूडेंट्स, नेगेटिविटी तो इस समय आएगी, डर भी आएगा, घबराहट भी होगी, समझ भी नहीं आएगा क्या करे क्या नहीं करे, सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, ये सब नेचुरल है, इससे घबराओ मत आप। अपने को एक प्लानर बनाना है, प्लान्ड वे में स्टडी करना है, अपने को पता होना चाहिए कल मुझे क्या पढ़ना है, कितने बजे कैसे पढ़ना है, और उसे पढ़ने बैठ जाओ। मेरे कहने पे four by four technique meditation शुरू करो, दस मिनट सुबह दस मिनट शाम। ये आपके थॉट्स पर सेकंड को कम करेगा और आपकी नेगेटिविटी को कम करेगा। बाकी फिर भी नेगेटिव विचार आते हैं, वो नेचुरल है। तो अपने आप पे भरोसा रखो, अपनी प्रिपरेशन पे भरोसा रखो, अपनी स्ट्रैटेजी पे भरोसा रखो और ईश्वर पे भरोसा रखो। उन्होंने जो सोचा है अच्छा ही सोचा होगा। ये दो पंख की तरह हैं, आप अपनी फुल हार्टेड मेहनत दो और उसके बाद रिजल्ट ईश्वर के हाथ में रखो, ठीक है। चलिए नाउ करेक्ट पोजीशन दो हज़ार बीस का ही क्वेश्चन है, मस्टर्ड। अब देखो मस्टर्ड का फॉर्मूला हमारे में दिया हुआ है, क्या दिया हुआ था? प्लस सब में लगा था, परसेंटेज के अलावा, पहली फैमिली के अलावा सारे बाइसेक्सुअल हैं, ये डाइकॉट फैमिली है, ठीक है। दो भैया दो भाभी हो गए चार, या दो भैया दो भाभी हो गए चार, भाभियां मिलके रहती थी, सब में सुपीरियर ओवरी है। गाइनोइशियम हाईएस्ट पोजीशन है, बिल्कुल ट्रू है, सुपीरियर ओवरी की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये सब गलत लिखा हुआ है, पेरी पेरीगाइनस वो सब गलत लिखा है, एपीगाइनस पेरीगाइनस, डन, ठीक है। कॉलेज का एग्जाम भी आ गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैनेज करना है, घबराओ मत, सब ईश्वर साथ देंगे। जो बेस्ट कर सकते हो, एक बात ध्यान रखिए students, you can only guarantee your efforts, you can not guarantee the results. Results आने में बहुत सारी चीजों, बहुत सारे फैक्टर्स का रोल होता है। आप अपने एफर्ट्स 100% गारंटी करिए, उसके बाद जो भी होगा वो अच्छा ही होगा, पर एफर्ट्स पूरे करो। ज्यादातर डर घबराहट तब होती है जब हमें पता है कि हम जो कर सकते थे वो भी हम कहीं ना कहीं नहीं कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हमारी तरफ से कमी हो रही है। तो आप अपने एफर्ट्स पूरे दीजिए and then leave the rest to God and he will give you what is best for you. Alright, चलिए, yes you have to try your best. चलो देखो 2020 का क्वेश्चन, रे फ्लोरेट्स, ईसीजी सही है रे, ईसीजी एपीगाइनस, और एपीगाइनस मतलब इंफीरियर ओवरी। देखा कैसे ट्रिक से क्वेश्चन सॉल्व होता है, ईसीजी सही है रे। नाउ 2020 में देखो सेम टॉपिक से दो क्वेश्चन आ गए, हाफ इंफीरियर मतलब पेरीगाइनस, और पेरीगाइनस क्या था, परी को प्लम्बर रोज पीच देता था। डन, एक ही टॉपिक पे दो आ गए, वो टॉपिक नहीं पढ़ा तो दोनों गए अपने। चलो 2019 में प्लेसेंटा जहां पे इनर वॉल ऑफ ओवरी या पेरीफेरल पार्ट पे, वही पेरीफेरल पे तो पेराइटल, इसमें कौन सी बड़ी बात है, मस्टर्ड और आर्जिमोन हो रहे कि नहीं हो रहे हैं? श्रवण, हम्म, स्टडी, अ, संतोष, प्रियंका, शिवानी, सुरेश, अनुराधा। चलो bicarpellary ovary with obliquely placed septum 2019 में पूछा गया है। अब देखो बाइकार्पेलरी ओवरी दो जगह पड़ी है, एक सेकंड वाली फैमिली यानी सोलेनेसी में जी टू पड़ा था ऐसा, ठीक है, करेले का ग्लास ये था, और एक मस्टर्ड फैमिली यानी ब्रासिकेसी फैमिली में पड़ा था, ठीक है, वहां भी दोनों भाभियां मिलके रहती थी, ऐसे था। एलो तो लिलिएसी फैमिली है, इसमें तो थ्री पड़ा था, थ्री, ठीक है। सेसबेनिया फैबेसी फैमिली है, इसमें तो एक ही पड़ी है। ब्रासिका में भी पड़ा है, इसमें भी पड़ा है, पर आंसर क्या आएगा, स्लाइटली ऑब्लिक, ये थ्योरी में लिखा हुआ है, सोलेनम में होता है, सोलेनेसी। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। चलिए नाउ 2019, बस कुछ क्वेश्चंस और बचे हैं। बेसल, बेसल में सनफ्लावर और मारीगोल्ड बिस्किट, ये लो खटाक आ गया आंसर। एक्साइल पहिया निकलेगा तो बन जाएगी चटनी, पेराइटल पा और मा, और फ्री सेंट्रल पीडीएफ। बार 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 याद करो, जरूर याद होगा, ऐसा कैसे नहीं होगा कि याद नहीं होगा, ठीक है। चलो आइए आगे बढ़ते हैं अपन। अब standard petal of a papilionaceous corolla is also called, वो जो पीछे वाली पेटल थी ना एक पोस्टीरियर वाली, इसे बोलते हैं वेक्सिलम। तभी तो इसका नाम वेक्सिलरी एस्टिवेशन है। आपको नहीं भी पता तो वेक्सिलरी से वेक्सिलम फिर भी आप आंसर लगा ही दोगे। 2016 Now tricarpellary syncarpous, तीन कार्पल हमने कहां पढ़ा है? लिलिएसी फैमिली में। वन टू थ्री, लास्ट वाली फैमिली। डायरेक्ट क्वेश्चन है, 2016 में आया हुआ है। देखो कितने क्वेश्चंस आते हैं। फ्री सेंट्रल 2016 का क्वेश्चन है। पीडीएफ, प्राइम रोज और डायंथस, डायरेक्ट क्वेश्चंस हवा में सॉल्व हो रहे हैं। रेडियल सिमेट्री कहां मिलेगी? रेडियल मतलब एक्टिनोमॉर्फिक, एक्टिनोमॉर्फिक मतलब कहीं से भी मंगाओ, क्या मंगाओ? मैकडी, मैकडी। अभी तो दिया ही नहीं है भाई, ये तो दिया ही नहीं, अब क्या करें? केसिया तो मुझे पता है जाइगोमॉर्फिक है, I am Gulmohar from Kashmir. Trifolium भी फैबेसी फैमिली है, ट्राइफोलियम इसमें भी जाइगोमॉर्फिक होगा, और पाइसम भी फैबेसी फैमिली है तो इसमें भी जाइगोमॉर्फिक होगा। तो यहां पर आंसर हो गया ब्रासिका। तो ऐसे रूल आउट करके भी क्वेश्चंस निकालने पड़ते हैं, ठीक है, ठीक है, क्लियर हो जो हो रहा है प्रशांत? केवल कल ही ऐसा हो रहा है कि आज morphology और कल एनाटॉमी है, अदरवाइज डेली मैं गैप में पढ़ा रही हूं आपको, ठीक है, ताकि आप लर्न भी कर सकें। अब ये देखो इनमें से कितने हैं जिसमें डिफरेंट लेंथ है स्टेमन की in their flower, different length. एक तो ब्रासिकेसी फैमिली पड़ी है जिसमें मस्टर्ड आता है, और एक साल्विया वाली फैमिली पड़ी है, तुलसी वाली फैमिली, ठीक है। इंडिगोफेरा तो फैबेसी है, इसमें ऐसा कुछ नहीं पड़ा। सेस्बेनिया भी फैबेसी है, इसमें ऐसा कुछ नहीं पड़ा। हाँ ये हो गया। ये लिली फैमिली है, लिली फैमिली है, इनमें ऐसा कुछ नहीं पड़ा अपन ने। मस्टर्ड में पड़ा है। ग्राउंड नट में ये भी फैबेसी फैमिली है। रेडिश मस्टर्ड वाली में ही आती है, ब्रासिकेसी में आती है, तो इसमें भी होता है, ठीक है। अब ग्राम नहीं, ये भी फैबेसी है। टर्निप भी इसी में आता है, ब्रासिकेसी में, तो चार हो जाएंगे। अब इस फैमिली की डिटेल नहीं दी हुई है, पर 2016 में क्वेश्चन आया हुआ है, तो जितना आया है उतना तो अपने को आना ही चाहिए। अमित नोट्स मिलेंगे, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ जाएगा। 2016 पॉलीएडल्फस कितने क्वेश्चन आए हैं? पीसी पॉलीएडल्फस, सी पॉलीएडल्फस किससे रिलेटेड है वो नहीं पूछा, पीसी सिट्रस नहीं पूछ रहे, किससे रिलेटेड है? स्टेमन कितने बंडल्स बना रहा है। नाउ यूनिसेक्सुअल फूल किसमें मिलते हैं? देखो 2015 में हमने मटर पढ़ा है, उसमें तो ये पढ़े हैं, अनियन पढ़ा है उसमें ये पढ़ा है, खीरे में मिलेंगे। अब ये आपसे वैसे नहीं पूछेंगे, आने की उम्मीद नहीं है, पर हाँ अभी के लिए तो याद कर लेते हैं अपन, ठीक है। खीरे में आ रहे हैं, हाँ खीरे में मिलते हैं ना, क्यों नहीं याद होगा? रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म चैप्टर पढ़ चुके हैं अपन, उसमें अपन ने कुकुम्बर को किसमें पढ़ा है? आ, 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 जो है, चलो इसको भी आप कंफ्यूज हो जाओगे, आपने पढ़ा नहीं होगा, छोड़ो, चलो आगे बढ़ जाते हैं अपन। एक्साइल प्लासेंटेशन, चटनी, चटनी नींबू 2015 का डायरेक्ट क्वेश्चन है, चटनी। चलो इनमें से कितनों में सुपीरियर ओवरी है? चाइना रोज मस्टर्ड, ब्रिंजल, देखो हमने आलू पढ़ा है, ब्रिंजल पढ़ा है सोलेनेसी में, ये दो तो हमने पढ़ा है, एक्चुअली पहले आती थी ये सब। अनियन भी हमने पढ़ा है लिलिएसी में, ट्यूलिप भी हमने पढ़ा है, वो लड़की है, तो चार तो हमने पढ़े हैं, ठीक है। मस्टर्ड भी हमने पढ़ा है, इसमें भी सुपीरियर ओवरी थी, ठीक है। और किसमें मिलेगी? कुकुम्बर में नहीं, आ, हाँ ये ये तो वो है ना inferior ovary, E C G C G epigynous, ये तो इंफीरियर ओवरी है। और ये भी तो पढ़ा है हमने, ये पढ़ी थी ना मैकडी, सॉरी ये अपना China rose, China rose, mango, brinjal और मस्टर्ड, याद है ये चारों पढ़े थे, फूलों का राजा, सब्जी का राजा, ये तो एक दो तीन चार पांच छह, छह हो। तो बाकी तो मैंने फैमिली से निकाल लिए और ये मैंने वहां की ट्रिक से निकाल लिया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नाउ आगे बढ़ जाएं। हम्म प्लेसेंटा और पेरिकार्प दोनों किसमें? अब देखो ऐसे क्वेश्चंस ना अब नहीं पूछते हैं। टमाटर के अंदर हम जो खा रहे हैं, हम फ्रूट वॉल भी खाते हैं, फ्लैशी फ्रूट है, और हम उसका प्लेसेंटा भी खाते हैं। भाई हम टमाटर पूरा खा जाते हैं ना, ऐसे रहती है ना टमाटर में स्लाइसेस, हम तो पूरा खा जाते हैं, ये बीज होते हैं इसके, यहाँ पे प्लेसेंटा भी खा जाते हैं अपन, और बीज भी खा जाते हैं, और पेरिकार्प भी खा जाते हैं। पर अपन इस अब ये सब नहीं पूछते इतना डिटेल में, ठीक है। सेपल पेटल ओवरलैप करते हैं विदाउट एनी डायरेक्शन, ये तो इम्ब्रिकेट है, एक डायरेक्शन में ट्विस्टेड है। चलो नाउ इनमें से हाइपोगाइनस कितने हैं? अरे बाप रे, हाइपोगाइनस, हाइपोगाइनस मतलब सुपीरियर ओवरी। सुपीरियर ओवरी अपन ने फूल में पढ़ लिया था चाइना रोज, ठीक है। मैंगो पढ़ा था, वो तो दिया नहीं है इसमें, कोई बात नहीं है। फिर हमने इसमें फलों का फूल, सब्जी का राजा ब्रिंजल पढ़ा था, वो भी नहीं दिया हुआ है। और क्या पढ़ा था इसमें अपन ने? मस्टर्ड पढ़ा था, वो भी, ये वो दिया हुआ है। चलो ये दो हो गए, और ब्रिंजल भी दिया हुआ है, तीन हो गए, ठीक है। अब बीन्स में पढ़ी है अपन ने, चिली हमने जितनी फैमिलीज पढ़ी है सब में पढ़ा है हमने, टोमेटो में हमने पढ़ा है, पेट्यूनिया पेटू वो पिटाई करी थी ना बेला ने, वो भी पढ़ा है हमने, ठीक है। पोटैटो में पढ़ा है, अनियन है, एलो है, ट्यूलिप है, ग्राम है, सन हेम्प है, ये सब तो हमने पढ़ी है ये सारी की सारी, ठीक है। और इवन पंपकिन, कद्दू, खीरा, ये सब ब्रासिकेसी फैमिली में है, करेला, खीरा, नहीं, खीरा नहीं, खीरा नहीं, खीरे में तो एपिगाइनस है ना, इंफीरियर है, ठीक है। तो कितनी हो गई है देखो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, ये निकाल दी पंद्रह।
क्लियर हो गया? ठीक है, चलो नाउ उसको छोड़ देना, उतना डिटेल नहीं पूछेंगे कुकुम्बर का। चाइना रोज का फूल कैसा है? देखो चाइना रोज हमने मैकडी ट्रिक में भी पढ़ा था, मैकडी कैसे भी कट करो यानी एक्टिनोमॉर्फिक, तो ये नहीं होगा। और चाइना रोज में चाइना रोज सुपीरियर ओवरी पड़ी है यानी हाइपोगाइनस, और चाइना की लेडीज की फिंगर ट्विस्टेड है उसमें भी पढ़ा है। देखो 2013 में तीन अलग-अलग जगह से मिलाकर एक क्वेश्चन दे दिया। चाइना रोज अलग-अलग जगह आ रहा है। टमाटर और लेमन चटनी बन गई कब? जब पहिया निकला, 2012 का question. Direct you question solve होते हैं, वरना होंगे ही, होंगे ही नहीं। 2012 साइमोज किसमें मिलता है? अब स्टूडेंट ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, साइमोज ये आपको थ्योरी में से आ जाएगा। चलो नाउ गाइनोइशियम में बहुत सारे फ्री पिस्टल्स है, फ्री, फ्री मतलब एपोकार्पस कंडीशन, और एपोकार्पस किसमें मिलती है? Apollo gave lots of roses to Michelle, Michelia. Done. Now correct बताना है हमें। ऑर्किड्स, ये अभी आपको पढ़ाया नहीं है मैंने, हाँ ये तो गलत है ही, बेसल मारीगोल्ड और सनफ्लावर में मिलता है, ये भी नहीं पढ़ाया है आपको, अ, इसको छोड़ दीजिए स्टूडेंट्स, इतना डिटेल अब नहीं पूछेंगे। चलो जाइगोमॉर्फिक किसमें होगा? I am gulmohar from Kashmir, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, 2011 का क्वेश्चन है, देख लीजिए। नाउ ओवरी हाफ इंफीरियर किसमें मिलती है? Inferior, inferior, peach, plum, peach और रोज। प्लम्बर परी को रोज पीच देता है। कील किसमें मिलता है? कील मिलेगा बीन्स में। कील मतलब वो जो दो आगे वाली पेटल्स हैं वैक्सिलरी एक्टिवेशन में। नाउ 2010 सिंगल ओव्यूल, एक ही चेंबर ओवरी, ये सब तो किसमें है? बेसल वाले में। एक चेंबर और एक ओव्यूल बताया था आपको बेसल। ये सब लिख लेना स्टूडेंट्स जो भी अलग से हैं। Is it very clear everybody? ये आप भागो मत, ये PYQs तो बड़े इंपॉर्टेंट है, पीवाईक्यू में गड़बड़ कर देंगे तो कैसे काम चलेगा। चलो एंड्रोइशियम चाइना रोज में कैसा है? मोना ने चाइना का पीसी फेंका था, मोना ने चाइना का, 2010 का क्वेश्चन। ये इस करने के बाद ना आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, कोई पीवाईक्यू उठाने की जरूरत नहीं है। 2009 एग्जाइल में तो चटनी बन जाती है, देखो कितनी बार क्वेश्चन आया है एग्जाइल पे, प्लासेंटेशन पे। कोकोनट और मैंगो के बारे में 2020 में क्वेश्चन आया है, दोनों ड्रूप हैं, दोनों ड्रूप हैं। एंडोकार्प दोनों में नहीं खाते हैं, मैंगो में मीजोकार्प खाते हैं, उसमें एंडोस्पर्म खाते हैं, तो टू गलत है, टू गलत है तो ये आंसर्स नहीं हो सकते हैं। सीधे थ्री देखो आंसर आ जाएगा। मीजोकार्प कोकोनट का फाइब्रस है और मैंगो का फ्लेशी है जिसे खाते हैं, बिल्कुल सही है, और दोनों ही मोनोकार्पेलरी ओवरी से बनते हैं। One, three and four statements are correct. Yes, anatomy में मचाएँगे धूम, अब morphology में मचाने के बाद पक्का मचाएँगे, कल धूम मचाएँगे दो बजे अपन।
ये नहीं पूछेंगे, इतना डिटेल नहीं आता है स्टूडेंट्स। चलो, how many plants of composite, ये भी, ये सब आप नहीं पूछते हैं स्टूडेंट्स, इसलिए मैं इस डिटेल में वन शॉट में नहीं जा रही हूं अभी, ठीक है। कोकोनट वाटर और इन सब का एडिबल पार्ट एंडोस्पर्म है, ये रहा 2012 का question. Now fruit develop from, ये भी सब अब इतना डिटेल नहीं पूछते हैं, मैं हटा रही हूँ क्योंकि ये पढ़ोगे ना तो जो आता है वो भी नहीं आएगा, जो पिछले पांच छह साल से पूछ रहे हैं वो भी भूल जाएंगे, ठीक है। तो ये सब मैं हटा रही हूँ, ये सब क्वेश्चंस मैं हटाती हूँ, ये सब ये आपको जान करके लगाए हैं मैंने ताकि आपको पता रहे इन्हें नहीं करना है। ये टाइप्स ऑफ फ्रूट्स की डिटेल अब पांच छह साल से बिल्कुल टू द पॉइंट NCERT कर दी है। 2020 ये क्वेश्चन अभी सॉल्व नहीं होगा स्टूडेंट्स, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब ओव्यूल का स्ट्रक्चर पढ़ाऊंगी तो वहां का डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है, डायरेक्ट समझ आ जाएगा। ये भी वहां पे डायरेक्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट 2019 डायरेक्ट डायरेक्ट सिखा दूंगी, अभी नहीं आएगा। चलो, कोकोनट का एडिबल पार्ट क्या है? एंडोस्पर्म, देखो अभी 2017 में आया हुआ है। नाउ करेक्ट पूछा है 2014, घास में ये अभी नहीं पढ़ाया आपको, ये अभी पढ़ाया नहीं है। चलो, स्टेमिनोड तो स्टेमन को बोलते हैं स्टेराइल, बनाना पार्थिनोकार्पिक है ना कि मैंगो, और घास में बीज जो है वो एंडोस्पर्मिक होता है, आपको पढ़ाऊंगी। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपसे सॉल्व हो जाएगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद में। चलिए नाउ ये भी आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा स्टूडेंट्स, ये अभी नहीं पढ़ाया है मैंने आपको। चलो, ये भी अभी आपको नहीं पढ़ाया है, ये भी आपका सॉल्व हो जाएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन है। ये भी अभी नहीं पढ़ाया है, ये सीड के क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट्स, ये भी सीड के क्वेश्चंस हैं, हो जाएंगे सॉल्व। चलो आओ 2021 का क्वेश्चन देखो, देखो फ्लोरल फॉर्मूले पे आते नहीं थे तो बच्चों ने पढ़ने बंद कर दिए थे। ये देखो 2021 में क्वेश्चन आ गया। ये देखो पांच, पांच और दस देखते ही पहचान गए अपन तो, अपन तो चैंपियंस हैं। और ये लो एक झटके में अपना आंसर आ गया। कितनी खुशी होगी अपने को एग्जामिनेशन हॉल में। 555 गुट्टी अपन तो देखते ही पहचान गए, तीन पागल अपन तो देखते ही पहचान गए, भैया भाभी की कहानी अपन तो देखते ही पहचान गए, भैया भाभी ब्रैसिकेसी। चलो नाउ 2020 लिलिएसी का करेक्ट फॉर्मूला, लिलिएसी तो पागल वाली थी, ये लो देखते ही हूं बुरा परफॉर्मेंस लास्ट तक। चलिए नाउ वेक्सिलरी एस्टिवेशन तो काल, वैक्सिलरी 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 ये तो दाल वाली फैमिली में देखने को मिलता है। ये देखो 2012 का क्वेश्चन। चलो चिली 2011, चिली चिली किसमें आता है? बेला ने सब्जी बनाई थी, बैंगन आलू की सब्जी जिसमें मिर्ची तेज हो गई थी, कुछ नहीं सोलेनेसी ढूंढना है, उनने आपसे एग्जाम्पल भी पूछ लिया और फ्लोरल फॉर्मूला भी पूछ लिया। 555 घुट्टी, अब 555 तो सब में है, अब क्या करें? करेले का ग्लास, इनमें ब्रैकेट लगेंगे, करेले का ग्लास ये होगा, ये उल्टे सीधे ब्रैकेट है, दोनों इंपॉर्टेंट है। चलिए नाउ 2022 के बस लास्ट दो तीन क्वेश्चंस और बचे, फिर आज की क्लास को वाइंड अप करेंगे। हो you are feeling like a genius in morphology, बहुत बढ़िया, गॉड ब्लेस यू। करेक्ट बताना है हमें। चलो पहले ए देखते हैं, ए सब में नहीं है। Leaflets are modified into pointed hard thorns, बिल्कुल सही।
नहीं, गलत। लीफलेट थोड़ी होती है, थॉर्न स्टेम का मॉडिफिकेशन है, थॉर्न बोगन वो लीफलेट्स थॉर्न बनाती है कैक्टस में। ये तो गलत है, this is wrong, A is wrong, ये रॉन्ग है। बी चेक मत करो, सी चेक मत करो, दोनों में है, खाली डी चेक करो सीधे। राइजोफोरा में वर्टिकली अपवर्ड आ रही है ताकि ऑक्सीजन मिल सके, डी बिल्कुल करेक्ट है। ये आंसर आ गया, फोर्थ इसका आंसर हो गया। अब चेक करते हैं अपन, जरूर बी करेक्ट होगा। एक्सिलरी बड, कुकुम्बर और पंपकिन, गार्ड फैमिली बिल्कुल सही है। जरूर सी करेक्ट होगा, flattened and fleshy photosynthesis leaves का काम कर रहा है। जरूर ई भी करेक्ट होगा, सब एरियल घास और स्ट्रॉबेरी में रनर और स्टोलॉन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। मैंने दो स्टेटमेंट पढ़ के आंसर निकाल लिया, आ रहा है समझ की नहीं आ रहा है? ठीक है, अभी मोहम्मद मोयाज सिर्फ NCERT पे फोकस करना है, अब सिर्फ NCERT पढ़ेंगे, ठीक है, इज इट क्लियर? चलिए नाउ अगेन 2022 का क्वेश्चन, जाइगोमॉर्फिक पूछा है। आई एम क्या था? गुलमोहर, कश्मीर और दाल वाली फैमिली, तो केसिया है, गुलमोहर है। बाकी ये था मैकडी, ये तीनों थे एक्टिनोमॉर्फिक, तो B and C only, B and C, third answer हो जाएगा। देखा कैसे कितना बढ़िया बढ़िया पढ़ रहे हैं अपन, बहुत मजे आ रहे हैं, बहुत पॉजिटिव फील हो रहा है। फोर बाय फोर टेक्निक भी फॉलो कर रहा हूं, थैंक यू मैम, बहुत बढ़िया कुणाल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आ, नहीं Zoology मैं इसमें नहीं ले रही हूं स्टूडेंट, Zoology छवि मैम पढ़ाएंगे आपको। चलिए नाउ वेक्सिलरी एस्टिवेशन 2022 और डाई एडल्फस, ये तो हमारी टिप्स पर है, पाइसम सटाइवम, क्योंकि फैबेसी फैमिली पूछा है। ये आलू वाली फैमिली है, ये लिली फैमिली है, ये भी प्याज लहसुन लिली वाली फैमिली है, ठीक है, क्लियर। हाँ बायोलॉजी Zoology स्टार्ट हो चुका है ना, मैम ने काफी सारे चैप्टर्स ले भी लिए हैं, आप उसमें देख सकते हो, किसमें, प्लेलिस्ट में, ठीक है। ऑल राइट, बहुत खुशी हो रही है सैफ, चैप्टर पढ़ के मजे आ गए। चलिए स्टूडेंट्स, मुझे भी बहुत मजे आ गए। थ्योरी कर ली हमने पौने तीन घंटे में और ढेर सारे क्वेश्चंस और ढेर सारे PYQs कर लिए। कल मिलते हैं टुमारो इसी चैनल पर दो बजे मिलेंगे अपन एनाटॉमी ऑफ flowering plants के लिए। पढ़ते रहो, हिम्मत मत हारो, इतनी जल्दी अभी टाइम है, आपको सिर्फ इतना करना है, इस क्लास को अच्छे से कर लेना। मैं आपको लिख कर दे रही हूं, आपके 300 प्लस 340 प्लस आ जाएंगे bio में, बस इन क्लासेस को अच्छे से कर लेना। ओके, ब्रैक्ट और ई ब्रैक्टिएट, जिसमें ब्रैक्ट है वो ब्रैक्टिएट और जिसमें नहीं है वो ई ब्रैक्टिएट। ऑल राइट स्टूडेंट्स, कल मिलते हैं दो बजे। Thank you and God bless you, love you all.